हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook डॉट कॉम पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि आज हम एक टॉपिक पे वार करने जा रहे हैं। जैसे कि आपको पता है दोस्तों, आप लोग डिमांड भी कर रहे थे सर ज्योग्राफी की जो आप मैप वाली क्लासेस कर रहे थे वो ज़्यादा अच्छी हैं, तो उसके बेसिस पे दोस्तों आज हम लोग यहाँ पर जो एक बहुत बड़ा टॉपिक है physical geography का, उसमें दोस्तों हम लोग कंप्लीट करेंगे एक टॉपिक को, फिजियोग्राफिकल divisions of India. और दोस्तों ये क्लास सिर्फ एम सी क्यू बेस्ड नहीं रहेगी, इसमें हम थ्योरी भी करेंगे और एम सी क्यूज भी करेंगे। मजा आने वाला है क्योंकि हम पूरी क्लास को मैप के थ्रू करेंगे, जिससे सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, आपको पता है सी जी एल आपका दिसंबर में है, तो क्यों ना उससे पहले हम लोग टॉपिक वाइज जो है उसको भी एक तगड़ा करते हुए चले, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन तो कहीं से भी बन सकता है। और स्टार्ट करने से पहले सभी को यहाँ पर गुड इवनिंग, प्रसन्ना, सुमेश, सम्राट, लोबसेंग, प्रीति, रोहित, सबको भाई भर भर के यहाँ पर गुड इवनिंग। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इसको स्टार्ट करते हैं और बढ़ेंगे। सभी लोग एक बार फटाफट से शेयर कर दीजिए दोस्तों, जिससे सभी लोग यहाँ पर जुड़ सके। और आज जो हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक करने जा रहे हैं फिजियोग्राफिकल डिवीजन ऑफ इंडिया, ये दोस्तों हम लोग फिजिकल जो इंडिया है उसकी दोस्तों यहाँ पर स्टडी करेंगे। पार्ट वन है, इसको हम लोग धीरे धीरे करके सारा पूरा करेंगे। तो आज स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट की तरफ। और आज का मोटिवेशनल कोट है दोस्तों, सीढ़ियों की जरूरत उन्हें है जिन्हें छत तक जाना है। सीढ़ियों की जरूरत उन्हें है जिन्हें छत तक जाना है। मेरी मंजिल तो आसमां है, रास्ता भी खुद ही बनाना है। मेरी मंजिल तो आसमां है, रास्ता भी खुद ही बनाना है। सीधी सी बात है दोस्तों, सीढ़ियों की जरूरत, छोटी छोटी सीढ़ियों की जरूरत किसे पड़ेगी? जिनके छोटे मंजिल होंगे, जिनका आसमान ही मंजिल हो, जिसके बड़े ड्रीम्स हो, तो उनके लिए दोस्तों उनको रास्ता खुद बनाना पड़ेगा, चाहे वो रास्ता कैसा भी हो, तय करना पड़ेगा। और दोस्तों वहां पर मुश्किलें आएंगी, मुसीबतें आएंगी, हर्डल्स आएंगे, अप्स एंड डाउन्स आएंगे, but you have to make yourself strong. खुद को आपको यहाँ पे मजबूत बनाना होगा और लड़ना होगा। इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे दोस्तों। और आज दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है। क्यों दोस्तों? क्योंकि आज है सेकेंड ऑफ अक्टूबर। यहाँ पे दोस्तों बापूजी का दिवस। लेकिन दोस्तों बापूजी के साथ साथ एक और पर्सन का दोस्तों ये दिवस है, उनको हम कहीं ना कहीं ओझल कर जाते हैं, कहीं ना कहीं भूल जाते हैं, लेकिन हम यहाँ पे याद करते हुए चलेंगे। और आज है दोस्तों किसका दिवस? आज है लाल बहादुर शास्त्री जी का दिवस, राइट। देश की तरक्की के लिए हम आपसे दोस्तों आपस में लड़ने के बजाय गरीबी, बीमारी और अज्ञानता से लड़ना होगा। ये दोस्तों यहां पर कहा था लाल बहादुर शास्त्री जी ने, बहुत ही बड़ी बात कही है। और दोस्तों अगर हमें सच में फाइट करना है लाइफ में, तो यहां पर हमें दोस्तों गरीबी से करना होगा, अज्ञानता से करना होगा और आपस में थोड़ा सा कूल रहना होगा। ठीक है, चलिए, तो सेकंड ऑफ अक्टूबर बिल्कुल सम्राट जी ने यहाँ पे लिख दिया है। तो दोस्तों बापूजी के साथ साथ कभी कभी ये ओझल हो जाते हैं लोग, बापूजी को याद कर लेते हैं, महात्मा गांधी जी को, लेकिन इनको भूल जाते हैं, तो हम इनको भी याद करते हुए चलेंगे। और बापूजी का दिवस है तो सभी को भी यहाँ पे गांधी जी को विश भी करना चाहिए, है ना। चलिए तो बढ़ेंगे दोस्तों पहले पार्ट के लिए, और पहला पार्ट दोस्तों आपके स्क्रीन पर जो आज आ चुका है physiographic डिवीजन ऑफ इंडिया। ठीक है, मैप के थ्रू करेंगे दोस्तों, सारी चीज समझते हुए चलेंगे, एक भी चीज को छोड़ेंगे नहीं। ठीक है, अब मुझे आप लोग बताएंगे दोस्तों हमारा जो ये physiographic डिवीजन ऑफ इंडिया है कितने पार्ट में है, फटाफट से बताइए, जितने लोग को पता है फटाफट से बताएंगे। यस शिवम गुड इवनिंग, फटाफट से सभी लोग बताइए फिजियोग्राफिक जो है हमारे भारत का वो कितने भाग में बटा हुआ है। वेरी गुड सम्राट, रोहित, सामर्थ पांच नहीं है, ठीक है ओके। यहाँ पे रोहित ने सही बताया है, प्रसन्ना चार नहीं है, सम्राट सही बता रहे हैं, रितिका सही बता रहे हैं, बिल्कुल। तो दोस्तों यहाँ पे छह पार्ट, जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों छह होगा उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। मैं पेन बदल लेता हूं, यहाँ पे शायद दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें तो ये छह भाग में, कितने दोस्तों, छह भाग में। अब वो छह भाग कौन कौन से हैं उसको हम देखते हैं। तो सबसे पहले आता है दोस्तों the northern mountain. Map के थ्रू करेंगे दोस्तों, टेंशन मत लीजिएगा, सारी चीज क्लियर होगी। पहला दोस्तों क्या है, the northern mountain, ठीक है। दूसरा क्या है दोस्तों, नॉर्दर्न प्लेन। क्या है दोस्तों, नॉर्दर्न प्लेन। तीसरा क्या है दोस्तों, यहां पर है पेनिनसुलर प्लेट्यू। क्या दोस्तों, पेनिनसुलर प्लेट्यू जिसको हम पठार कहते हैं, ठीक है, दक्षिणी भारत के जो पठार होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करें दोस्तों यहाँ पे इंडियन डेजर्ट, मरुस्थल, क्या दोस्तों, मरुस्थल। फिर उसके बाद आता है दोस्तों यहाँ पे कोस्टल प्लेन, और लास्ट में आता है दोस्तों आपका यहाँ पर आइलैंड। क्या आता है दोस्तों यहाँ पर, the island, ठीक है। तो दोस्तों ये छह भाग हैं जो हमें आज इस क्लास में कवर करना है, और एक एक पॉइंट दोस्तों कवर करते हुए चलेंगे, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कुछ भी यहां पर पूछ लेते हैं, ठीक है। तो अगर मैं दोस्तों आपको बात करूं यहां पर याद करने का तरीका दोस्तों, सबसे पहले हम मैप देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है। मैप कैसे देखेंगे दोस्तों, हमने कितने भाग में बांटा दोस्तों, छह भाग में बांटा, राइट। तो दोस्तों यहां पे भारत जो है चार पॉइंट पे आप दोस्तों पेन रख दीजिए, फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट दक्षिण भारत पे, और चौथा यहां पे, ठीक है। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ सब जगह आप रख दीजिए, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, पेन रख दीजिए। पेन रखने के बाद अब आप क्वेश्चन करिए ईस्ट में क्या मिला था, नॉर्दर्न माउंटेन मिले थे, यहां पर नॉर्दर्न माउंटेन है दोस्तों, ये देखिए जो आपको ये यहां पे ब्राउन कलर दिख रहा है ये माउंटेन है, नॉर्दर्न माउंटेन, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमने यहां पे क्या देखा था, नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है। ये दोस्तों हो गया नॉर्थ, ये हो गया ईस्ट, तो नॉर्दर्न प्लेन और नॉर्दर्न माउंटेन, ठीक है, ये याद हो गया। अब उसके बाद आते हैं दोस्तों दक्षिण भारत में। दक्षिण भारत में क्या मिला था दोस्तों, पेनिनसुलर प्लेट्यू। क्या मिला था दोस्तों, ये दोस्तों मैप जो है ये एन सी ई आर टी का मैप है, ठीक है। यहां पे दोस्तों आपको मिलेगा डेक्कन प्लेट्यू, ये देखने को भी मिल रहा है डेक्कन प्लेट्यू, ये लिखा हुआ है आपका, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों यहां पर मिलता है इंडियन डेजर्ट, ये ग्रीन कलर में आपको यहां पर देखिए इंडियन डेजर्ट लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये चार आपने याद कर लिए थे, कितने, छह थे, ठीक है। कैसे याद करेंगे और बाकी दोस्तों, अब ये हमने डिवीजन तो कर दिया, आपने देख लिया।
अब लेकिन कोस्टल प्लेन, कोस्टल प्लेन कौन देखेगा? हमने जो पांचवा देखा था वो कोस्टल प्लेन थे। तो देखिए दोस्तों वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट के दोस्तों इस तरफ, वेस्टर्न घाट के वेस्ट की तरफ, ईस्टर्न घाट के ईस्ट की तरफ, ठीक है, आपको क्या मिल रहा है? Coastal plain. पांचवा हो गया। और छठवें कौन हो गए? आइलैंड। आइलैंड कौन से दोस्तों? एक तो आपको ये देखिए लक्षद्वीप दिख रहा है, और यहां पे दोस्तों जूम अगर मैं करूंगा तो ये अंडमान, क्या दोस्तों यहां पर अंडमान दिख रहा है। छह हो गए। याद करने का तरीका, चार पॉइंट रख दीजिए, पांचवा ये हो गया, छठा आइलैंड हो गया, याद रहेगा। अब ना हमें चार बोलना है ना हमें आठ बोलना है, हमें आंसर करना है छह। नहीं भी याद आ रहा है फिर से याद करिए, चार पॉइंट और दो यहां पर, ठीक है। चलें आगे, ये I guess आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखिए दोस्तों, ये तो हमने बात की सिर्फ अभी physiographic डिवीजन ऑफ इंडिया की कितने भाग में। पहला आता है दोस्तों नॉर्दर्न माउंटेन। नॉर्दर्न माउंटेन के अंदर क्या क्या आता है वो अब हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों हमें भारत का थोड़ा सा यहाँ पे अध्ययन करना होगा कि भारत की दोस्तों यहाँ पे लंबाई, चौड़ाई, कोस्टल प्लेन और यहाँ पे मेनलैंड कितना है वो पहले हम देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले सवाल आता है कि एरिया कितना है भारत का। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, मैं आपके लिए जूम करता हूं इसको। तो दोस्तों सबसे पहले एरिया, एरिया कितना दोस्तों? तीन दशमलव दो आठ मिलियन किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है ऑलरेडी एस एस सी में दोस्तों। और इसके अलावा ये भी पूछा गया था जो भारत है वो कितना क्षेत्रफल दोस्तों कवर करता है पूरे वर्ल्ड का एरिया का, मतलब पूरे विश्व के क्षेत्रफल का कितना हिस्सा दोस्तों इसके पास है, तो दो दशमलव चार प्रतिशत। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। फिर अगला आता है दोस्तों यहां पर कि इसकी लेंथ कितनी है। लेंथ मतलब यहां पे दोस्तों नॉर्थ से साउथ का है, मतलब उत्तर से दक्षिण भारत की बात कर रहा है। चलिए आइए उत्तर से दक्षिण भारत की तरफ शेयर करते हैं। चलिए उत्तर भारत पे खड़े हो गए, नॉर्थ पे, अब दक्षिण भारत की तरफ आएंगे और आपको दोस्तों यहां पर बीच में लिखा हुआ है three two one four kilometre, three two one four kilometre जो आपको दोस्तों यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है। हमने शेयर की कहां से दोस्तों? उत्तर भारत से दक्षिण भारत पे, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आगे बढ़ेंगे दोस्तों यहां पे कहां पे? ईस्ट से वेस्ट की तरफ, मतलब पूरब से पश्चिम की तरफ। तो अभी हम बढ़े थे उत्तर से दक्षिण की तरफ, अब बढ़ेंगे पूरब से पश्चिम की तरफ। Two nine three three kilometre, कितना दोस्तों? दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। आइए भाग यहां पे चलते हैं, ईस्ट वो रहा, वेस्ट ये रहा, देख लीजिए दोस्तों, ईस्ट वो वेस्ट ये, देख लेंगे number two nine three three kilometre, कितना दोस्तों? Two nine three three kilometre. ये तो दोस्तों इजी सवाल में पूछे जाते हैं, एस एस सी एम टी एस में पूछ लेगा या जी डी में पूछ लेगा। अब थोड़े से हाई लेवल पे क्या पूछेगा वो देखते हैं, ठीक है। अब बांधता है दोस्तों यहाँ पे, सॉरी यहां पे अगर हम बात करें, अब आपको पूछेगा दोस्तों यहाँ पे मेनलैंड। मेनलैंड कितना दोस्तों? जो लैंड से पूरा घिरा हुआ है, कोस्टल की बात नहीं कर रहे हम लोग, हम लोग बात कर रहे हैं मेनलैंड की, तो वो है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। कितना दोस्तों? पंद्रह हजार दो सौ। अभी मैप में वो भी दिखा दूंगा, ठीक है। फिर length of coast line, coast line दोस्तों आपकी जो आप देखेंगे गुजरात से लेके आपका दोस्तों पश्चिम बंगाल की तरफ है, जो नीचे वाला एरिया है, ठीक है, पेनिनसुलर वाला जो साइड के एरिया है उसको हम कहते हैं दोस्तों यहाँ पे कोस्ट लाइन, ठीक है। कोस्ट लाइन कितना है? Seven point one six point six kilometre, seven five one six point six kilometre, सात हजार पांच सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर।
ये दोस्तों पूछा जाता है, ठीक है, ऑलरेडी पूछा जा चुका है, पूछा जाता नहीं, पूछा जा चुका है। अब यहां पर आता है दोस्तों कि लैटिट्यूड, हमारे हमने देखो दोस्तों ये इजी इजी तो कर लिया, अब सी जी एल में जानते हो क्या पूछेगा आपसे, वो एक लैटिट्यूड दे देंगे, दूसरा लैटिट्यूड पूछेंगे। अब लैटिट्यूड क्या होता है वो भी हम समझेंगे। आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेके सैंतीस डिग्री छह डिग्री छह मिनट नॉर्थ, ठीक है। अब हम यहां पे देखेंगे दोस्तों लैटिट्यूड। लैटिट्यूड मैंने आपको क्या बताया था दोस्तों, जो लेटी हुई लाइन होती है, राइट, लेटी हुई लाइन होती है। अब हम आप एक बात बताइए, यहां पे दोस्तों लेटी हुई लाइन कौन सी है? एक ये लाइन है लेटी हुई, एक ये लाइन है। तो ये तो हमने देखा दोस्तों कि इसकी भाई लेंथ बात कर रहे थे वो हमने देखा, लेकिन डिग्री की कहां बात हो रही है? तो दोस्तों डिग्री आपको यहां पर मिलेगा। कहां पे दोस्तों मिलेगा? आपको यहां पर मिल जाएगा। जैसे यहां लिखा एट डिग्री, तो एट डिग्री आपको नॉर्थ कहां दिख रहा है दोस्तों, फटाफट बताइए। ये देखिए eight degree six minute north, sorry four four minute north यहां पर दिख रहा है, ठीक है। कहां तक गया है? सैंतीस डिग्री छह मिनट। कहां तक गया दोस्तों? सैंतीस डिग्री छह मिनट, देख लीजिए दोस्तों, ठीक है। तो ये दोस्तों आपकी क्या हो गई यहां पर, लैटिट्यूडनल हो गई, ठीक है। अब दोस्तों आती है लॉन्गिट्यूडनल। क्या आती है दोस्तों? लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल कितना है दोस्तों? अड़सठ डिग्री सेवन मिनट, सत्तानवे डिग्री यहां पे पच्चीस मिनट, ठीक है। तो आपको यहां पर दिखेगा अड़सठ डिग्री सेवन मिनट ईस्ट से लेके, अब ईस्ट की तरफ भागो भाई, यहां पे सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ये हो गया दोस्तों। मैप समझ में आ गया भारत का, लॉन्गिट्यूड समझ में आ गया, लैटिट्यूड समझ में आ गया। हाँ जी बिल्कुल मत छोड़ना शर्मिष्ठा, प्रिंस, सम्राट, एक भी क्वेश्चन यहाँ पे नहीं छोड़ेंगे। बाकी जितने भी लोग हैं दोस्तों एक भी क्वेश्चन यहाँ पे हम नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। चलिए तो दोस्तों मुझे लगता है कि भारत का अब आपने अध्ययन तो कर लिया कि भैया इसकी मेनलैंड कितनी है, इसकी यहाँ पे दोस्तों लॉन्गिट्यूडनल क्या है, लैटिट्यूडनल क्या है, ठीक है, इसकी दोस्तों एरिया कितना है, विश्व में कितना क्षेत्रफल ये कवर करता है, सब कुछ हमने देख लिया। अब हमने बात की थी फिजियोग्राफिकल में, पहला था नॉर्दर्न माउंटेन। अब नॉर्दर्न माउंटेन में चलते हैं दोस्तों। नॉर्दर्न माउंटेन में जैसे ही जाएंगे हम तो सबसे पहले आएगा दोस्तों आपके सामने हिमालय, ठीक है। अब ठीक है, मैं बताने से पहले आपसे बस प्रश्न पूछना चाहता हूं, नॉर्दर्न माउंटेन कितने पार्ट में बटा है, जल्दी से बताइए दोस्तों। कितने लोगों को पता है कि नॉर्दर्न माउंटेन जो है वो कितने भाग में है, फटाफट से बताइए, जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे। नॉर्दर्न माउंटेन जो है वो कितने भाग में बटा है? तीन भाग में बटा है, ठीक है। लेकिन देखिए बहुत से लोग को कंफ्यूज होता है, जब मैं पढ़ाता भी था ना, जब मैं ग्रेटर हिमालय, ट्रांस हिमालय और ये सब कहता था, तो वहां पे लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते थे, सर ट्रांस हिमालय कहां पर है, ऊपर की तरफ है ग्रेटर के या फिर नीचे की तरफ है, वो सारा क्लियर होगा। सबसे पहले याद रखिए the Himalaya, Himalaya पहला है, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें दोस्तों, दूसरा है ट्रांस हिमालय। क्या दोस्तों? दूसरा है ट्रांस हिमालय, ठीक है। हिमालयन है, फिर ट्रांस हिमालयन है, फिर उसके बाद कौन सा दोस्तों यहाँ पे पूर्वांचल। क्या दोस्तों? पूर्वांचल है। मैंने आपके लिए फिगर भी थोड़ा सा रखा है जिससे आप समझ पाओ। देखिए हिमालयन में अभी इसको भी पार्ट में बांटेंगे, ठीक है। यहाँ पे दूसरा है ट्रांस हिमालय, तीसरा है यहाँ पे पूर्वांचल। पूर्वांचल मतलब जो पूरब का साइड है ना दोस्तों, खारो, गासी, जैंतिया, मणिपुरी हिल, त्रिपुरी हिल, वो सब किसके अंदर आते हैं? यहाँ पे पूर्वांचल के अंदर आते हैं, वो सब कुछ समझेंगे।
अब दोस्तों यहां पर आपने तीन देख लिए कि भैया तीन है। अब इन तीनों को एक एक करके पकड़ते हैं। सबसे पहले पकड़ेंगे हिमालयन को। किसको पकड़ेंगे दोस्तों? हिमालयन को पकड़ते हैं। चलिए अब हम गए हिमालयन माउंटेन के पास। कहां गए? हिमालयन माउंटेन के पास। हिमालयन माउंटेन के पास क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम में वो देखते हैं पहले। सबसे पहले दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन बनता है कि हिमालय का मतलब क्या होता है। पहला क्वेश्चन दोस्तों, पहले ही दोस्तों लाइन से आपको पहला क्वेश्चन मिल रहा है, हिमालय का मतलब क्या होता है? Abode of snow. क्या दोस्तों? Abode of snow. Abode of snow का मतलब क्या है? बर्फ का घर। जैसे मेघालय को, मेघालय को क्या कहते हैं दोस्तों? अबोर्ड ऑफ क्लाउड, मतलब बादलों का घर, है ना। उसी तरीके से दोस्तों हिमालय को कहते हैं अबोर्ड ऑफ स्नो। एक क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आता है दोस्तों कि जो है इसकी लेंथ कितनी बड़ी है। तो दोस्तों अगर हम बात करें this extend to twenty five hundred kilometre, कई जगह दोस्तों आपको चौबीस सौ किलोमीटर भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको जो भी इनमें से मिलेगा आपको वो टिक लगा देना है आपके ऑप्शन में, ठीक है। आपको कई जगह पच्चीस सौ दिखेगा, कई जगह चौबीस सौ दिखेगा, तो आपको जो दिखेगा इसमें से आपको लगा देना है। अब दोस्तों ये किसके किसके बीच में है? तो इंडस से दोस्तों ये निकलती, इंडस से फैली हुई है, कहां तक गई दोस्तों? एंड ब्रह्मपुत्र गॉर्जेस। अगर बात की जाए ये जो पच्चीस किलोमीटर बता रहे हैं ना दोस्तों, ये दोस्तों किसके किसके बीच में है? इंडस से ब्रह्मपुत्र के बीच में है, ठीक है, ये याद रखिएगा। वैसे तो दोस्तों कितने दोस्तों देशों से होकर निकलती है हिमालयन, फटाफट से बताएंगे सभी लोग कितने देशों से होकर निकलती है। देखते हैं कितने लोगों को याद है, जल्दी से बताइए कितने देश से होकर निकलती है। अभी तक किसी का? यस, प्रीति का करेक्ट आंसर आया, वेरी गुड प्रीति। रोहित का सही आंसर है, सम्राट बहुत बढ़िया, छह देशों से। कितने दोस्तों? मैं यहाँ पे छह देश लिख देता हूं। अब वो कौन कौन से, ये क्वेश्चन किया जाता है ना। तो दोस्तों शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के नीचे थोड़ा सा आ जाइए पाकिस्तान, फिर उसके थोड़ा और नीचे आ जाइए इंडिया, फिर दोस्तों नेपाल में चले जाइए नेपाल, फिर दोस्तों चाइना, फिर भूटान। ये दोस्तों आपके छह देश है जहां पर ये होके निकलती है, ठीक है। तो कितने दोस्तों? छह देश, ठीक है, ये याद रखिएगा। कितने क्वेश्चन बन गए दोस्तों? एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, ठीक है। पांचवा दोस्तों इसकी चौड़ाई पूछी जाती है, ठीक है। तो अगर आप दोस्तों कहां पे पश्चिम की तरफ देखोगे, कहां पे पश्चिम की तरफ, तब दोस्तों आपको चार सौ किलोमीटर दिखाता है। कितना दोस्तों? चार सौ किलोमीटर। और यही दोस्तों अगर आप देखोगे दोस्तों किस तरफ, पूरब की तरफ देखोगे तो दोस्तों डेढ़ सौ किलोमीटर। कितना दोस्तों? डेढ़ सौ किलोमीटर। इसलिए दोस्तों जब भी मैं क्लास में आपको पढ़ाता था तो मैं क्या कहता था, इसकी चौड़ाई जो है वो डेढ़ सौ से चार सौ किलोमीटर है। मैं ऐसे रेंज लिख देता था आपके लिए, राइट, क्योंकि कई बार आपसे रेंज पूछ लेते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों एक सवाल बनता है। अब दोस्तों सवाल आता है कि हिमालयन कितने पार्ट में है। अभी आपने बोला तीन पार्ट में, अब वो कौन से तीन पार्ट हैं वो हम देखेंगे। ये ग्रेटर हिमालय, क्या दोस्तों, एक होता है ग्रेटर हिमालय, ठीक है, एक होता है लेसर हिमालय, एक होता है दोस्तों आउटर हिमालय। देखिए दोस्तों हिमालयन माउंटेन का दोस्तों ये पार्ट होते हैं। नॉर्दर्न माउंटेन में दोस्तों ट्रांस हिमालय आता है, लेकिन हिमालयन के में पार्ट में नहीं आएगा ट्रांस, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों ग्रेटर हिमालय क्या कहते हैं दोस्तों? हिमाद्री, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। लेसर हिमालय क्या कहते हैं दोस्तों? हिमाचल, क्या कहते हैं दोस्तों? हिमाचल कहते हैं। और दोस्तों आउटर हिमालय को शिवालिक कई बार पूछा गया एग्जाम में, तीनों इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये तीनों आपने नोट डाउन कर लिए।
यस, तो ग्रेट या क्या याद रखना है, ग्रेटर, लेसर और आउटर, ये तीनों आपने कर लिए। अब इसको हम मैप में देख लें सर, समझ में आ जाएगा। हाँ जी देख लेते हैं, कोई बात नहीं, हमारे पास फिगर है तो इस फिगर में बिल्कुल क्लियर करेंगे अपन, ठीक है, एक एक चीज क्लियर करते हुए जाएंगे। अब देखिए दोस्तों, समझना बहुत आराम से समझना, कोई जल्दबाजी नहीं है। यहां पे है तिब्बतन प्लेट्यू, तिब्बत सबसे ऊंचा पठार, ठीक है, आपसे पूछा जाता है सबसे ऊंचा पठार तिब्बतन प्लेट्यू, ठीक है। यहां पे है दोस्तों हाई हिमालय, जहां पर आपको माउंट एवरेस्ट नेपाल वाला पार्ट है, नेपाल वाला पार्ट है, ठीक है। अब भारत वाले पार्ट में दोस्तों आप दोस्तों हमने कितने पार्ट में पढ़ा, तीन पार्ट में पढ़ा, राइट। हमने क्या क्या पढ़ा था, ग्रेटर, लेसर और आउटर। तो दोस्तों ग्रेटर को इन्होंने कहा है हाई माउंटेन, देख लीजिए दोस्तों हाई माउंटेन है, ठीक है, ये हाई माउंटेन है ऊपर की तरफ। उससे नीचे आए मिडिल, मिडिल मिडिल माउंटेन क्या कहा था, लेसर माउंटेन। उसके बाद दोस्तों आउटर, क्यों दोस्तों आउटर हम कह रहे हैं, यहां से हम बढ़ रहे हैं ना दोस्तों, तो ये इसका क्या हो गया, आउटर हो गया। कई लोग पता है क्या सोचते हैं, वो सोचते हैं आउटर मतलब ये पीछे की तरफ होगा, नहीं, आउटर का मतलब भाई यहां तरफ, क्योंकि हम यहां से आ रहे हैं ना दोस्तों, तो ये आउटर हो गया, तो आउटर हो गया शिवालिक। अब उसके नीचे आता तर्राई, फिर उसका खद्दर, भंगर, वो सब पढ़ेंगे हम दोस्तों, एलुवियल, ठीक है। तो दोस्तों ये आप समझ लीजिए कि सबसे ऊपर है यहाँ पे ग्रेटर, then middle जिसको हम लेसर कहते हैं, फिर उसके बाद शिवालिक। ग्रेटर को कहा जाता है हिमाद्री, क्या कहते हैं दोस्तों, हिमाद्री। दूसरा क्या है दोस्तों, इसको हम क्या कहेंगे, इसको कहेंगे हिमाचल, हिमाचल प्रदेश दोस्तों, आपको ऐसे याद कर लो, हिमाचल प्रदेश है ना। फिर उसके बाद दोस्तों आउटर में शिवालिक, ठीक है, ये याद हो गया। ये तो हो गए दोस्तों हमारे क्या, ये तो हो गए हिमालयन के पार्ट, ठीक है, इसके इसके पार्ट हो गए, ये हिमालयन माउंटेन के पार्ट हो गए, ठीक है। तो याद रखोगे दोस्तों ट्रांस नहीं आता हिमालयन पे, ठीक है, उसके लिए दोस्तों वो किसमें आता है, नॉर्दर्न माउंटेन में आता है, मैं अभी आपको बताऊंगा। ये हो गया हिमालयन। अब लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप testbook पे दोस्तों सुपर कोचिंग पे जुड़ सकते हैं अगर आप एस एस सी की तैयारी कर रहे हैं। और उससे पहले ये बता दूं दोस्तों कि आज जो ये क्लास है ये तीन घंटे की क्लास है, जहां पे दोस्तों हम लोग थ्योरी भी करेंगे, कौन बनेगा करोड़पति फॉर्मेट में दोस्तों क्वेश्चन भी करेंगे, मैंने आपको बताया था, देखेंगे दोस्तों कौन सब कम समय में आंसर करता है, ठीक है। और ये तीन घंटे क्लास चलने वाली सात से दस। तो अभी मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप एस एस सी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप testbook पे जुड़ सकते हो, सुपर कोचिंग पे, जहां पर आपको दोस्तों क्लासेस के साथ साथ डाउट क्लियरेंस क्लासेस और तीन हज़ार मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, दो सौ से भी ज्यादा स्टडी नोट्स और टॉप इंस्टीट्यूट के फैकल्टी जो है दोस्तों आपको पढ़ा रहे हैं यहाँ पे। उसके अलावा दोस्तों आपको डाउट क्लियर करने के लिए और गाइडलाइन के लिए दोस्तों आपके साथ जो आपके एग्जाम के ड्रीम्स हैं उनको फुलफिल करने के लिए यहाँ पर आपके सुपर टीचर्स ऑलवेज अवेलेबल रहेंगे। और दोस्तों अभी ऑफर चल रहा है डबल धमाल, जहां पे दोस्तों तीस प्रतिशत तो सबको मिल रहा है ऑफर, पैंतीस प्रतिशत एक्स्ट्रा डिस्काउंट लेने के लिए आपको सिर्फ कूपन कोड यूज करना है गौरव एम। क्या करना है दोस्तों, G A U R A V M, G A U R A V M, Gaurav M use करते ही दोस्तों आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। मतलब जो चार हजार तीन सौ निन्यानवे का बारह महीने का कोर्स है वो आपको दो हजार एक में मिल जाएगा। तो दोस्तों इसको आज ही यूज कर ले अगर आप यहां पर तैयारी करना चाह रहे हैं, ठीक है। अगर आपसे मॉक भी लगाना चाह रहे हैं तो मॉक भी अवेलेबल है, स्टडी नोट्स भी अवेलेबल है। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ।
हमने पढ़ा दोस्तों अभी यहां पर हिमालय तीन पार्ट में है, ठीक है। तो हम लोग क्या पढ़ेंगे, इनर हिमालय। इनर हिमालय क्यों बोला बोल दोस्तों, ये अंदर की तरफ है, ऊपर की तरफ है, राइट। फिर क्या था यहाँ पे मिडिल हिमालय जिसको हम कहते हैं लेसर, फिर ये आउटर था, हम ऊपर से आ रहे थे इसलिए इनर है ये, ये फिर उसके बाद मिडिल, फिर उसके बाद लोअर मतलब आउटर। चलें तो दोस्तों इनर हिमालय की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो आपको यहां पर सबसे पहला जो प्रश्न बनता है, the greater Himalaya comprise of northern most ranges. दोस्तों ये सबसे दोस्तों उत्तरी वाले जो भाग होते हैं, क्या होते हैं दोस्तों, उत्तरी वाले भाग होते हैं, उसको ये कवर करता है। किसको कवर करता है, उत्तरी वाले भाग को कवर करता है, ठीक है। वैदिक में लिखा है, हमारे वेदों में लिखा है यहां पर दोस्तों, हिमालयन जो इनर हिमालयन है उनको दोस्तों एज अ हिमाद्री कहा गया है या फिर बहीगिरी। क्या दोस्तों, हिमाद्री कहा गया है या फिर बहीगिरी कहा गया है, ठीक है, बहीगिरी, ये याद रखिएगा। क्या दोस्तों, हिमाद्री और बहीगिरी, इंपॉर्टेंट क्या है, बहीगिरी, हिमाद्री तो आपको याद है, है ना। फिर उसके बाद आता है दोस्तों कि इसकी हाइट कितनी है। ऑन एन एवरेज दोस्तों इसकी हाइट जो है वो है छह हज़ार मीटर। क्या दोस्तों, छह हज़ार मीटर। ये दोस्तों याद रखिएगा, ये इनर हिमालय की बात कर रहे हैं। इससे ऊपर भी दोस्तों मैंने एक हाई हिमालय बताया था जो आपको नेपाल में मिलता है, और उसी हिमालय पे दोस्तों आपको माउंट एवरेस्ट मिलेगा। उसकी हाइट दोस्तों आपको पता है माउंट एवरेस्ट की, वो अभी अपन देखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये आपको मिल गया। अब दोस्तों यहां पर आता है कि important peaks in the inner Himalaya, जो आपको दोस्तों नेपाल वाले पार्ट में मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों नेपाल वाले पार्ट में आप अगर देख पाओगे, कुछ भारत में है, कुछ यहाँ पे दोस्तों आपके नेपाल में है। तो सबसे पहले आता है दोस्तों माउंट एवरेस्ट, विश्व का सबसे ऊंची चोटी दोस्तों है माउंट एवरेस्ट, जिसकी हाइट दोस्तों आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छह metre. Very important question, very important बनता है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जाता है। ये दोस्तों आपका एक क्वेश्चन बन गया। एक क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि इसको नेपाल में ना सागर माथा कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, सागर माथा। इसको याद रख लीजिए, क्या कहते हैं, सागर माथा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक सवाल बनता है कि इसको चाइना में क्या कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। चाइना में आपने नेपाल में तो याद कर लिया कि भैया सागर माथा कहते हैं, चाइना में क्या कहते हैं दोस्तों इसको, इसको कहा जाता है चोमोलांगमा। क्या दोस्तों, चोमोलांगमा कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, चोमोलांगमा, याद रख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। सागर माथा तो आपने याद कर लिया, हो सकता है कल आपसे बोल ले कि भैया जो ये माउंट एवरेस्ट है वो मतलब जो पार्ट फैला हुआ चाइना वाले पार्ट में, उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं दोस्तों चोमोलांगमा, ठीक है। चलें, ठीक है। It is the highest peak in the world, मैंने आपको पहले बता दिया दोस्तों, ये विश्व की सबसे ऊंची चोटी है जो कि दोस्तों नेपाल में है। अब दोस्तों दूसरी सवाल उठती है यहाँ पे कि भैया ये तो पहली चोटी है, दूसरी चोटी कौन सी, दूसरे नंबर की, तो वो दोस्तों है माउंट केटू। क्या दोस्तों, माउंट केटू। लेकिन दोस्तों इससे पहले बढ़ने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा कि माउंट एवरेस्ट का नाम दोस्तों पहले कुछ और था, ठीक है, उसको बाद में बदल दिया गया, ठीक है। उसका दोस्तों आपको यहां पर आंसर मिलेगा, लेकिन अभी आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं जूम करूंगा तो जरूर दिखेगा, ठीक है। लेकिन आपको बताना है इसको पहले किस नाम से जानते थे, जल्दी से बताइए। अगर आपको पता है तो आप सभी लोग बताओगे कमेंट करके, यहां पर कमेंट करके कि भाई इसको पहले क्या बोलते थे। पहले दोस्तों ना तो इसको माउंट एवरेस्ट बोला जाता था, ना किसी और नाम से, इसको दोस्तों एक नंबर से जाना जाता था, वो नंबर क्या है, ठीक है, वो आप बताएंगे। एक नंबर से इसको जानते थे, लेकिन उसके बाद दोस्तों एक पर्सन आए, उन, उन्होंने ये दोस्तों नामकरण कर दिया इसका, ठीक है।
यस, दीप ने करेक्ट आंसर दिया, क्या बात है। वैष्णवी ने करेक्ट आंसर दिया है, राजदीप, ये होते खिलाड़ी, ठीक है, ये होते वॉरियर, बहुत बढ़िया। कहा इसको दोस्तों माउंट पीक फिफ्टीन कहते थे। क्या कहते हैं दोस्तों? माउंट पीक फिफ्टीन। आपको ऐसे रोमन नंबर में लिखते थे, ठीक है, mount peak fifteen Roman number में लिख देते थे। अब दोस्तों ये तो हमने पढ़ लिया। अब ये दूसरी चोटी कौन सी है? माउंट के टू, ठीक है, जिसको गॉडविन ऑस्टिन कहा जाता है, और ये भारत की, नॉट विश्व की, भारत की सबसे ऊंची चोटी है जो दोस्तों पी ओ के के अंडर में आती है। और पी ओ के दोस्तों हम हमारा ऐसा मानना है कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड एरिया है जो कि दोस्तों भारत का है, राइट। तो दोस्तों इस ये हमारी चोटी हुई, ठीक है, हाईएस्ट पीक जो हुई इंडिया की हुई, लेकिन सेकंड नंबर दोस्तों वर्ल्ड में। कितनी है दोस्तों इसकी हाइट? Eight six double one metre, आठ हजार छह सौ ग्यारह मीटर, ठीक है। एक प्रश्न ये बनता है, ठीक है, एक प्रश्न ये बनता है। तीसरा दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि इनर हिमालय में तीसरी ऊंची चोटी कौन सी है, तो दोस्तों है माउंट कंचनजंगा। क्या दोस्तों? माउंट कंचनजंगा जो हमारे भारत की सेकंड हाईएस्ट पीक है और इसकी हाइट दोस्तों आठ हजार पांच सौ अंठानवे। कई जगह दोस्तों आपको ये कुछ और भी मिलती है, आपको आठ हजार चार सौ अड़तालीस भी मिलती है, लेकिन दोस्तों याद रखिए करेक्ट आंसर आठ हजार पांच सौ अंठानवे है, अड़तालीस नहीं है, ठीक है। कई लोग यहां पर फाइट करते हैं कि सर यहां पर देखने को मिलते हैं, लेकिन दोस्तों आपको ये करेक्ट आंसर है आठ हजार पांच सौ अंठानवे मीटर, ठीक है। तो ये दोस्तों ये पीक कौन सी है? थर्ड हाईएस्ट पीक है इन the world, लेकिन सेकंड हाईएस्ट, दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो है वो भारत की है, ठीक है, ये याद हो गया। चलिए तो ये दोस्तों I guess आपको याद हो गया। अब दोस्तों जो मैंने सवाल पूछा था भाई नामकरण किसने कर दिया यहां पर दोस्तों, तो दोस्तों यहां पर अब देखते हैं नामकरण किसने किया था, जूम करेंगे थोड़ा सा पता चल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जो सबसे ऊंची पॉइंट है ना दोस्तों, जो माउंट एवरेस्ट की सबसे ऊंची चोटी है, उसको दोस्तों क्या कहा जाता है? Sir George Everest. क्या कहते हैं दोस्तों इसको? सर जॉर्ज एवरेस्ट, जो आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पे दोस्तों आपको पीक पॉइंट मिलती है दोस्तों, उसको कहा जाता है सर जॉर्ज एवरेस्ट, ठीक है। इन्हीं सर जॉर्ज के नाम पर ये सर जॉर्ज एवरेस्ट, याद रखेंगे। हाँ जी, बहुत बढ़िया। चलिए सभी ने, हाँ जी आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये तो दोस्तों अपन ने कर लिया कि भाई इसको क्या बोला जाता है, जो आठ हजार आठ सौ अड़तालीस जो पीक पॉइंट है उसको सर जॉर्ज क्या बोलते हैं दोस्तों? एवरेस्ट बोलते हैं। ये हो गया इनर हिमालय का बात। अब कहां पे चलेंगे दोस्तों? देखिए दोस्तों कि जितने सर्कल बना रहा हूं उतने क्वेश्चंस बन रहे हैं, ठीक है, चाहे आप पिछले स्लाइड में देखो चाहे इस स्लाइड में। बाकी इसकी पीडीएफ आपको दोस्तों टेलीग्राम पे मिल जाएगी, अगर आप नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाइए। फिर से मैं बता दे रहा हूं यहाँ पे टेलीग्राम, जस्ट अ मिनट, मैं यहाँ पे टेलीग्राम बता रहा हूं, जितने मेरे मित्र नहीं जुड़े हैं उसमें जुड़ जाएंगे और वहां से पीडीएफ कलेक्ट कर लेंगे दोस्तों, आपको पूरा मिल जाएगा। At the rate Gaurav sir testbook, क्या दोस्तों? At the rate Gaurav sir testbook, ठीक है, यहां पर आप जुड़ के पीडीएफ कलेक्ट कर सकते हैं।
अब बढ़ते दोस्तों अगले पार्ट पे, जो कि है ट्रांस हिमालय या सॉरी मिडिल हिमालय, या इसको हम कहते हैं लेसर हिमालय, या इसको हम कहते हैं हिमाचल। दोस्तों तीन क्वेश्चन तो यहीं से बन गए, मिडिल हिमालय को लेसर हिमालय भी कहते हैं और हिमाचल भी कहते हैं, ठीक है। अब इस पे दोस्तों क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं, तो दोस्तों ये जो एल्टीट्यूड है इसकी दोस्तों ये जो फैला हुआ है दोस्तों हजार से चार हजार पांच सौ मीटर तक ये फैला हुआ है, बिटवीन हजार से चार हजार पांच सौ metre and the average width is fifty kilometre. इसकी दोस्तों लंबाई जो है दोस्तों वो आपको कितनी मिलेगी, एक हजार से लेके चार हजार पांच सौ मीटर तक। और दोस्तों इसकी एवरेज जो विड्थ है, सॉरी हाइट जो है दोस्तों आपको ये मिलेगी, एल्टीट्यूड है, ठीक है, एक हजार से चार हजार पांच सौ। और दोस्तों इसकी जो चौड़ाई है वो पचास किलोमीटर है। कितनी दोस्तों, पचास किलोमीटर है, ठीक है। अब इसमें दोस्तों कुछ यहाँ पे बहुत फेमस हिल स्टेशन आते हैं, वो कौन से हिल स्टेशन है दोस्तों, तो वो दोस्तों मनाली, कुल्लू मनाली जिसको हम कहते हैं, दूसरा है शिमला, ठीक है, तीसरा है नैनीताल, चौथा है मसूरी, रानीखेत और दार्जिलिंग, ठीक है। ये दोस्तों कुछ हिल स्टेशन है जो फेमस है, आपसे पूछा भी जाता है, कई बार ऐसे पूछते हैं कि रानीखेत जो है वो कौन से हिमालयन के पार्ट में आता है, आपको ऑप्शन देंगे ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय, या फिर देंगे आउटर हिमालय या ट्रांस हिमालय। तब आपको वहां पर आंसर लगाना है कि लेसर हिमालय या मिडिल हिमालय ऑप्शन देगा तो मिडिल हिमालय, या फिर हिमाचल देगा तो हिमाचल, क्योंकि तीनों एक ही है, ठीक है। चले आगे, ये तो एक क्वेश्चन बनता है। इसके अलावा दोस्तों क्या बनता है, मिडिल हिमालय को दोस्तों यहां पर भी भाग किया गया है, ठीक है दोस्तों। The middle Himalaya are divided into following ranges. यहां पे दोस्तों कुछ यहां पे बहुत फेमस रेंजेस हैं, उनको दोस्तों यहां पे बांटा गया है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे पीर पंजाल बहुत ज्यादा important, Pir Panjal it is the longest range of the middle Himalaya. ये सबसे दोस्तों लंबी जो है दोस्तों यहां पर क्या है, रेंज है किसकी दोस्तों, मिडिल हिमालय की, जिसको हम हिमाचल कह रहे हैं, ठीक है। दूसरी कौन सी दोस्तों, धौलाधर रेंज, ठीक है, धौलाधर रेंज कहते हैं, ठीक है। अच्छा दोस्तों मुझे एक बात बताइए, मैंने आपसे कुछ दिन पहले सवाल किया था कि व्हाइट माउंटेन किसे कहा जाता है, देखते हैं कितने लोगों को याद है, फटाफट से बताइए दोस्तों व्हाइट माउंटेन किसे कहा जाता है, फटाफट से सभी लोग बताएंगे जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। यस यहां पे ठीक है, हाँ जी ऐश्वर्या का करेक्ट आंसर है, गोट का करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो धौलागिरी को कहा जाता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये आपसे पूछा गया था लेकिन व्हाइट माउंटेन नहीं पूछा गया था आपसे। एग्जाम में क्या पूछा गया था, ब्लू माउंटेन। क्या पूछा गया था दोस्तों, ब्लू माउंटेन। अच्छा बताइए दोस्तों ब्लू माउंटेन किसे कहते हैं, फटाफट से बताइए। ये आपके एग्जाम में पूछा गया था सी एच एस एल में, और बड़े अच्छे से ना मैंने आपको बताया था फर्स्ट ऑप्शन में क्या दिया था, नीलगिरी। बच्चे लोग को याद था, नीला मतलब ब्लू, उन्होंने टिक लगा के आए नीलगिरी। लेकिन अब आप मुझसे लड़ोगे सर कि नीलगिरी तो ब्लू माउंटेन है ही नहीं। हाँ जी बिल्कुल नहीं है, एस एस सी भी यही कह रहा था, लेकिन हम बच्चों ने क्या कर दी, गलती कर दी भाई, यहां पे क्या कर दी, नीलगिरी को टिक लगा के, जबकि उसका आंसर होगा फांगफुई। क्या होगा दोस्तों, फांगफुई। फांगफुई को कहा जाता है दोस्तों क्या, ब्लू माउंटेन।
बच्चा वहीं पे गलत हो गया, वो कर कर आया, उसको लगा सही है, लेकिन एक नंबर उसके गए उसके, और साथ में उसके नेगेटिव भी हो गए, ठीक है। तो भैया जो करेक्ट करना था वो गलत कराया जल्दबाजी में, तो ये याद रखिएगा। तो दोस्तों ये पा, पार्ट हो गया क्या, धौलाधर जो हो गया मिडिल हिमालय का पार्ट। उसके अलावा दोस्तों तीसरी एक फेमस है मसूरी रेंज। क्या दोस्तों, मसूरी रेंज। अच्छा दोस्तों एक बात बताइए, जो आई ए एस की तैयारी कर रहे होते हैं, मसूरी में दोस्तों एक बहुत बड़ा उनका सेंटर है जहां पे उनकी प्रैक्टिस होती है, उसको क्या कहते हैं, ठीक है, वो आप बताएंगे, ठीक है, जल्दी से। वो बहुत फेमस है दोस्तों, बहुत ज्यादा फेमस है। अब देखिए दोस्तों ये तो हमने सब समझ लिया किससे, ये तो हमने पढ़ा थ्योरी बेस में, ठीक है, क्या पढ़ा, थ्योरी बेस में, तो ये याद रखें। हाँ लबासना बोलते हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हो, ठीक है। तो दोस्तों ये तो थ्योरी बेस हो गई, ठीक है। अब दोस्तों आता है आउटर हिमालय। इनर हिमालय किया हमने, मिडिल हिमालय किया, अब हम आउटर हिमालय पे आ गए। अभी हम हिमालय को ही पढ़ रहे हैं दोस्तों, ट्रांस हिमालय में भी हम गए भी नहीं है, अभी सिर्फ हिमालय को पढ़ रहे हैं। तीसरा है दोस्तों यहाँ पर आउटर हिमालय, जिसको हम शिवालिक कहते हैं। ये दोस्तों दो बार एग्जाम में आ चुका है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाहरी हिमालय को क्या कहा जाता है या आउटर हिमालय को क्या कहा जाता है, तो दोस्तों शिवालिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों, शिवालिक, बहुत इंपॉर्टेंट, शिवालिक, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये इन्होंने पहली लाइन वही लिखी, it is the outer most range of the Himalaya, ठीक है, ये हमें पता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसकी हाइट जो है नौ सौ से हजार दोस्तों ग्यारह सौ मीटर जो इसकी ऑन एन एवरेज हाइट होती है, ठीक है, नौ सौ से दोस्तों ग्यारह सौ, वो कितनी थी दोस्तों, एक हज़ार से तीन हज़ार चार हज़ार तक जा रही थी, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। विड्थ कितनी दोस्तों, दस से पचास किलोमीटर इसकी वो है ऑन एन एवरेज, ठीक है, इस रेंज के बीच में ये लाई करती है। देखिए दोस्तों यहाँ पे लो हिल आते हैं, ठीक है, जो नीचे वाले हिल है, जैसे कि जम्मू हिल है, क्या दोस्तों जम्मू हिल थोड़ा नीचे की तरफ है, राइट। और उसके बाद दोस्तों the valley lying between Shivalik and lesser Himalaya Himachal are called Duns. अब ये डुन्स क्या होते हैं दोस्तों, मैंने आपको बताया था एक बार दुन, और उसमें भी सबसे बड़ा दुन जो है वो दोस्तों देहरादून है। धुन नहीं है दोस्तों, ये डुन है। अब डुन होता क्या है दोस्तों, मैंने आपको बताया था दो पहाड़ वाले एरिया होते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके का एरिया होगा, कुछ इस तरीके का एरिया होगा। जो स्टीप वाला एरिया होता है ना, बीच वाला एरिया, उसको हम कहते हैं दुन। क्या कहते हैं दोस्तों, दुन कहते हैं। और उसमें सबसे बड़ा दुन जो है दोस्तों वो कौन सा है, देहरादून है, ठीक है, याद रखिएगा। उसके अलावा और कौन सा दुन है दोस्तों, उसके अलावा दोस्तों कोटली दुन, क्या दोस्तों कोटली दुन। और तीसरा कौन सा दोस्तों, पाटली दुन, ठीक है, ये याद रखेंगे। कोटली, पाटली और देहरा तीनों भाई बहन है, है ना। चलें आगे की तरफ। हाँ जी, नहीं द्वार अलग है, देखिए द्वार अलग है, दुन अलग है, और आपका दो जो कहते हैं दोआब, हाँ दोआब अलग है। दोआब तो दोस्तों दो नदियों के बीच का एरिया, फर्टाइल लैंड, उसको हम कहते हैं दोआब, ठीक है। अभी हम पढ़ेंगे, एक द्वार अलग होता है, द्वार, दोआब, दुन, खद्दर, सब समझेंगे अभी, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो ये पाटली हो गया, कोटली हो गया और देहरादून हो गया, ठीक है। तो ये दोस्तों किसके पार्ट हो गए, आउटर हिमालय के पार्ट हो गए। अब इसके बाद आता है ट्रांस हिमालय। बहुत से लोग कंफ्यूज थे इसमें कि सर ट्रांस हिमालय कहां पे है। पूरा ए टू जेड मैप की तरफ करेंगे और सारा चीज आपको समझ में आ जाएगा कि भैया आज ट्रांस हिमालय होता क्या है, ठीक है।
अब देखिए पहले लाइन यहां पर आपके सामने आ गया, the region lies in the greater Himalaya. ये दोस्तों ग्रेटर हिमालय पे लाई करती है। ग्रेटर हिमालय कहां पे थी? अपर साइड पे, राइट। अपर साइड पे ग्रेटर हिमालय थी, फिर उसके बाद लेसर थी, फिर उसके बाद नीचे आउटर थी, ठीक है। तो ये ग्रेटर हिमालय पे लाई करता है, ग्रेटर हिमालय पे। अब ग्रेटर हिमालय पे भी कहां पे दोस्तों? It includes the glacier Siachen. Siachen जो नुब्रा में है ना दोस्तों, वो दोस्तों ट्रांस हिमालय का पार्ट है। किसका दोस्तों? ट्रांस हिमालय का पार्ट है, नुब्रा वैली जो है आपकी। Which is the biggest glacier. और दोस्तों आपको बता दूं biggest glacier in the world, जो सियाचिन जो ग्लेशियर है दोस्तों, अगर हम बात करें पीक पे, एल्टीट्यूड पे दोस्तों, अगर ये ग्लेशियर को हम देखें तो सबसे बड़ी ग्लेशियर है, ठीक है, पीक पे। Note the highest peak of Ladakh range is Mount Rakaposhi. बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। सबसे हाईएस्ट जो है दोस्तों यहाँ पे अगर मैं लद्दाख रेंज की बात करूं वो कौन सी है? माउंट रकापोशी, ठीक है। Lies in the trans Himalaya. Trans Himalaya के बारे में पढ़ रहे हैं तो ट्रांस हिमालय में भी होगी हो, होगी, ठीक है। अब लेकिन इसमें आता है दोस्तों, इसको भी बांटा गया है, वो देखते हैं हम दोस्तों। It extends from north of the greater Himalaya. अब देखिए दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि ग्रेटर हो गया है क्या। देखिए ए जो नंबर है ये है काराकोरम। क्या दोस्तों ए नंबर क्या है? काराकोरम, ठीक है, याद रखिएगा। बी नंबर क्या है? लद्दाख। ये क्या दोस्तों? बी नंबर लद्दाख है। सी नंबर क्या है? जस्कर। क्या दोस्तों? ए बी सी, ठीक है। यहां पे क्या हो गया? काराकोरम, लद्दाख और जस्कर। फिर उसके बाद डी है दोस्तों, डी अगर मैं देखूं ये है कैलाश। क्या दोस्तों? डी है कैलाश। फिर उसके बाद दोस्तों ई जो है, ई है, ई एफ और जी, ये कौन से दोस्तों? ये तीनों अभी हमने पढ़ लिए। कौन कौन से थे? ग्रेटर, लेसर और शिवालिक, यही तीन तो अभी हमने पढ़े हैं। अब हमको पढ़ना क्या है? A B C D, A B C D, ठीक है। अब ए बी सी डी कहां पर लाई करता है ये देखते हैं। तो दोस्तों यहां पर क्या लिखा है? North of greater Himalaya and parallel to its called Zanskar range. देखिए नॉर्थ ऑफ ग्रेटर हिमालय जाइए, ग्रेटर हिमालय कहां पे दोस्तों? ई नंबर पे है, ई नंबर पे आ गए हम। इसके ऊपर बोल रहा है नॉर्थ, नॉर्थ की तरफ अगर हम जाएंगे ऊपर की तरफ तो आपको जस्कर मिलेगा। ई के ऊपर दोस्तों सी है, सी जस्कर, यही तो कह रहा है पैरेलल टू it's दोस्तों क्या है? Zanskar range, north great Himalaya, ठीक है। सेकंड आता है दोस्तों north of Zanskar, north of Zanskar जाइए, नॉर्थ कहां? ऊपर की तरफ, उत्तर की तरफ। नॉर्थ ऑफ जस्कर अगर आप जाओगे तो आपको लद्दाख रेंज मिलेगा। हाँ जी, ऊपर की तरफ गए, बी पॉइंट मिल गया, ठीक है, बी पॉइंट मिल गया, इसी को तो लद्दाख रेंज कह रहे हैं। और दोस्तों the Karakoram range lie extreme north of the country, K two is the second highest peak of the world. अब देखिए दोस्तों ये सबसे पूर्वी, सॉरी पूर्वी नहीं उत्तरी, कौन सी दोस्तों? सबसे उत्तरी जो है दोस्तों उसको हम क्या कहते हैं? काराकोरम, ठीक है। तो दोस्तों समझ में आ गया, सबसे ऊपर काराकोरम के, फिर उसके बाद दोस्तों क्या आ गया? लद्दाख एल, फिर जस्कर जेड, के एल जेड, ठीक है, ऊपर से के एल जेड याद रखिएगा। डी क्या है दोस्तों? डी है कैलाश, ठीक है। ये तीनों हमने पढ़ लिए हैं, ठीक है, ग्रेटर, लेसर और मिडिल, वो सॉरी आउटर, ठीक है।
चलिए तो आगे बढ़ते दोस्तों, ये सारा कुछ आपने मैप में देख लिया होगा, मैप में समझ में आ गया होगा, लेकिन दोस्तों अब इसको और दोस्तों यहां पर एक्सप्लोर करेंगे थोड़े से आगे चल के पूर्वांचल हिल के बारे में। हमने दोस्तों हिमालयन को पढ़ा, हमने ट्रांस हिमालयन को पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे पूर्वांचल को। हिमालयन को दोस्तों तीन भाग में बांटा गया है, नॉर्दर्न माउंटेन को भी तीन पार्ट में बांटा गया है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अब यहां पे पूर्वांचल, पूर्वांचल में दोस्तों कौन कौन सी पहाड़ियां आती, जैसे कि मिशमी, पटकई बम, पटकई बम आता ना, नागा हिल, मीजो हिल, और दोस्तों यहां पर और भी हिल है जैसे मेघालय में गारो, जयंतिया, खासी, वो दोस्तों सेकंड पॉइंट में लिखा है। The Meghalaya plateau is also part of this hill which includes Garo, Khasi, Jaintia. क्या दोस्तों? गारो, खासी, जयंतिया, ये दोस्तों ट्राइब के नाम पर है। पहले ही दोस्तों यहां पर क्या हुई हुआ करती थी, जनजाति हुआ करती थी गारो, खासी, जयंतिया, उन्हीं के नाम पर दोस्तों इस पहाड़ी का नाम रखा गया है गारो, खासी, जयंतिया, ठीक है। अब दोस्तों ये अपन पढ़ेंगे मैप के थ्रू, ठीक है, मैप के थ्रू आते हैं। अब मैप के थ्रू आने के लिए दोस्तों यहां पर मैं थोड़ा सा इसको अनसिलेक्ट करता हूं। अब इसको मैं थोड़ा जूम कर दूं, दिख रहा है दोस्तों? अब आपको दिख रहा है क्या? थोड़ा सा मैंने मार्क भी किया हुआ है इस पे, आप देख पाओगे। गारो हिल, खासी हिल, जैंतिया हिल दिख गया दोस्तों, पूर्वांचल का पार्ट। इसके अलावा दोस्तों मीजो हिल, ये देखिए मीजो हिल नीचे की तरफ है, Naga hill, Patkai Bum, Mizo hill, Naga hill, Patkai Bum, तीनों यहां पर हैं, ये तीन यहां पर हैं, ठीक है। तो ये किसके पार्ट है दोस्तों? ये पूर्वांचल के। इसके अलावा दोस्तों आपको यहां पर आपने पूरा देख लिया है जो आपको यहां पर देखना था, ठीक है, इंपॉर्टेंट जो आपके हैं, ठीक है। नागा, मीजो और मिशमी, मिशमी वगैरह यहां पर मिलेगी कुछ इस तरीके से, ठीक है, ऐसे आती है मिशमी, इसमें बनी नहीं है, इस तरह से आती है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये सारा सारा आपके किसके अंदर में आता है? पूर्वांचल। पूर्वांचल क्यों बोला गया? क्योंकि ये पूरब की तरफ में है। क्या दोस्तों? पूरब ईस्ट ही तो है दोस्तों, पश्चिम बंगाल ईस्ट की तरफ ही तो है, वेस्ट बंगाल ये है, तो पूरब हो गया ना दोस्तों, तो पूर्वांचल बोले इसको, क्या बोले दोस्तों? पूर्वांचल, याद रखेंगे। चलिए, और दोस्तों अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करिएगा प्लीज, शेयर करिएगा, और फिर अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, ठीक है। तो दोस्तों I guess यहाँ पे थ्योरी जो थी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वो हमने की है, ठीक है। अब आपके पास समय आ गया है कि क्लासिफिकेशन आप कर लो, ठीक है। क्लासिफिकेशन कैसे दोस्तों? हिमालय को हमने पढ़ लिया कि भैया हिमालय जो है वो दोस्तों तीन पार्ट में है, नॉर्दर्न माउंटेन जो है वो तीन पार्ट में है, लेकिन हिमालय को भी दोस्तों तीन पार्ट में बांटा गया है। मेनली कौन कौन से वो हम देखेंगे। बिटवीन the Indus और सतलज, दोस्तों जो इंडस और सतलज के बीच में, सिंधु नदी और सतलज नदी के बीच में जो आता है दोस्तों, उसको हम लोग क्या कहते हैं? पंजाब हिमालय। चलो देखते हैं मैप में दोस्तों, ये रही आपकी इंडस रिवर दोस्तों, ये गई घूमते हुए, चलिए बहुत अच्छी बात है। फिर उसके बाद दोस्तों ये रही सतलज रिवर। हमने क्या पढ़ा दोस्तों, इन दोनों के बीच में जो है उसको हम कहते हैं पंजाब हिमालय। यही तो है दोस्तों पंजाब हिमालय, इन दोनों के बीच में मिल गया, ठीक है। दूसरे कलर से ले लेते हैं। अब दोस्तों आता है कि सतलज और काली रिवर के बीच में कुमाऊं हिमालय। क्या दोस्तों? सतलज और काली रिवर के बीच में कुमाऊं हिमालय। चलिए देखते हैं दोस्तों, सतलज रिवर कहां पे दोस्तों ढूंढने पे मिल रही है? हाँ जी, सतलज रिवर ब्लू कलर की बनाई थी, उसको वापस से मैं इस कलर का कर देता हूं, ये हो गई सतलज। और दोस्तों दूसरी कौन सी रिवर बोली? काली रिवर बोली। भैया काली किधर गई? ये है काली, काली रिवर यहां से है।
अब ये दोस्तों ये जो बीच वाला एरिया है ये कुमाऊं हिली तो है, कुमाऊं हिमालय, ठीक है, दिख गया कुमाऊं हिमालय। चलिए तो दोस्तों तीसरी ये है तीस्ता और दिहांग के बीच में, इसमें कलर चेंज कर लेता हूं, आ, कौन सा कलर ले लें, हाँ जी चलिए, तीस्ता और दिहांग के बीच में असम हिमालय, कौन दोस्तों? असम हिमालय, ठीक है। अब तीस्ता कहां पर दोस्तों, हमें यह समझना होगा, तीस्ता ये है, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है, दिहांग। दिहांग किसको बोलते हैं दोस्तों, फटाफट बताइए, दिहांग कौन सी नदी को बोलते हैं, तब आप इसमें आसानी से फाइंड आउट कर पाओगे। जल्दी से बताइए, मैं देख रहा हूं कौन बताता है, फटाफट से बताएंगे दिहांग, जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, दिहांग कौन सी नदी को कहते हैं हम? Yes very good Kim Jong Un, Brahmaputra को कहते हैं। और कहां पे कहते हैं? अरुणाचल प्रदेश में, राइट, अरुणाचल प्रदेश में कहते हैं ना दोस्तों। तो अरुणाचल प्रदेश दोस्तों यहां पर है एकदम कॉर्नर पे, ये आई कौन सी ब्रह्मपुत्र रिवर, इसको बोल रहे हैं यारलंग सांगपो, तिब्बत में बह रही ना अभी, तिब्बत में बह रही। यहां से मुड़ी नामचा बरवा दोस्तों, याद है ना दोस्तों, नामचा बरवा, जहां पे ये क्या बनाती दोस्तों, गॉर्ज बनाती है नामचा बरवा पे। अब ये एंटर कर गई कहां पे, अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में इसका नाम बदल गया दोस्तों, दियांग हो गया। तो वही तो कह रहा है दोस्तों, दियांग और तीस्ता रिवर के बीच में, तो दी, तो तीस्ता तो ये रही, दियांग ये है। अब इन दोनों के बीच में असम हिमालय, तीन दोस्तों पार्ट में बांटा गया है, पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय और असम हिमालय। I don't think दोस्तों अब आप यहां पे भूलोगे, भूलोगे क्या दोस्तों, मैप के थ्रू कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं कि आप भूलो ना, ठीक है। मैं जूम करके अब आपको वापस दिखा देता हूं। चलिए अब यहां पर आप देख पाओगे, शायद अब आपको दिख रहा होगा क्लियर, ठीक है। इंदस और सतलज के बीच में पंजाब हिमालय, सतलज और काली रिवर के बीच में कुमाऊं हिमालय, और दोस्तों यहां पर तीस्ता और दियांग रिवर जिसको हम ब्रह्मपुत्र भी कहते हैं, उसके बीच में दोस्तों जो है उसको हम कहते हैं असम हिमालय। मैप में दिख गया, क्लियर है। चलें आगे दोस्तों। आ, कुछ लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर सियांग होती है वो तो, तो दोस्तों बिल्कुल आप सही बोल रहे हो, अरुणाचल प्रदेश में उसके दो नाम हैं, दियांग भी कह दीजिए, सियांग भी। यही मैं आपको बताने वाला था कि एग्जामिनर आपके साथ यही गेम करेगा। मैं आपको जस्ट अभी यही बताने वाला था कि यहाँ पे दियांग लिखा है ना, एग्जामिनर आपको क्या करेगा, तीस्ता और सियांग कर देगा। अब बच्चे तो भाई यहाँ पे जो मेरे मित्र हैं वो तो कहेंगे यार हमने तो सर ने पढ़ाया था तीस्ता और दियांग, सियांग तो बताया नहीं कहां पर है नदी। तो सियांग दोस्तों इसी को कहा जाता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। असम में ब्रह्मपुत्र को ब्रह्मपुत्र कहते हैं और बांग्लादेश में दोस्तों उसका नाम बदल जाता है, जमुना हो जाता है, ठीक है। चलें आगे, चलिए बहुत बढ़िया, सभी को ने यहां पर समझ लिया है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, यहां पे सारा कुछ हमने समझ लिया, क्लासिफिकेशन ऑफ the Himalaya, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ और अगले स्लाइड की तरफ। अब दोस्तों यहां पर बनेंगे कौन बनेगा करोड़पति, ठीक है, कौन बनेगा करोड़पति वाला सिस्टम होने वाला है यहाँ पे। तो आप लोग अगर तैयार हैं तो फिर चलते हैं आगे की तरफ। जल्दी से बताइए, अगर यस तो यस एक बार टाइप कर दीजिए, फिर बढ़ते हैं। जल्दी से बताएंगे सभी लोग, यस तो यस बढ़ेंगे फिर आगे।
ऐसे नहीं, ऐसे नहीं चलेगा, आंसर अभी नहीं देना है। यस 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 कह रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों अब आपके सामने सवाल आया, आपके पास पंद्रह सेकंड है, भरपूर सेकंड है, और दोस्तों बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। ये सिंपल क्वेश्चन इसलिए दिया है मैंने, अब तक दोस्तों जो आपने रामायण पढ़ी थी, मतलब जो हमने यहाँ पे ज्योग्राफी पढ़ी थी, क्या आप उसका शीर्षक निकाल पा रहे हो? तो अब आप शीर्षक निकालो, आंसर दो। सभी का आंसर आ गया, समय समाप्त हो चुका है, ठीक है, समय समाप्त हो चुका है, तो आंसर देख लेते हैं। तो दोस्तों यहां पर अगर मैं बात करूं, आंसर जो होगा वो दोस्तों आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से किया है, इसका मतलब क्लास आपने अच्छे से अटेंड की है। तो यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा छह होगा। येलो हो गया, बाकी सब व्हाइट है ना दोस्तों, बाकी सब व्हाइट है, ये सिर्फ येलो है, तो इसका मतलब है ये करेक्ट आंसर है। क्या दोस्तों ये यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा? क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। छह कौन कौन से दोस्तों थे? चार भाग में बांट दीजिए भारत को, northern mountain, northern plain, peninsular plateau और दोस्तों डेजर्ट, अपना इंडियन डेजर्ट। फिर दो भाग कौन से बचे? एक तो कोस्टल वाला प्लेन और दूसरा आइलैंड। छह भाग हो गए। चलिए अगले प्रश्न में बढ़ेंगे। अगला प्रश्न दोस्तों आपके सामने ये रहा, through how many Indian states do the Himalaya pass through. दोस्तों अब ये अच्छा सवाल है कि हिमालय कितने भारतीय राज्यों से होकर गुजरता है। कंफ्यूजन होगा दोस्तों, समय आपका शुरू हो चुका था और अब आपको आंसर भी कर देना चाहिए था। तो यहां पे भी छह छह कह रहे हैं दोस्तों। एक बात बताइए दोस्तों, मैंने आपको आंसर क्या बताया था? मैंने आपको बताया था कि कितने देशों से होके गुजरती, राइट? मैंने आपको बताया था कितने देशों से, तो आपने छह आंसर जो कह दिया ना दोस्तों, वो तो आप कंट्री बता रहे हो, जितने लोगों ने छह लिखा ना वो तो कंट्री बता रहे हैं, लेकिन क्या यहाँ पे कंट्री पूछा है क्या दोस्तों? नहीं पूछा है। यहाँ पे क्या पूछा? भारतीय राज्यों से होकर, इंडियन स्टेट। तो जल्दबाजी मत करिए दोस्तों। तो इंडियन स्टेट अगर आपसे पूछेगा तो दोस्तों तेरह राज्यों से, कितने दोस्तों? तेरह राज्यों से होकर गुजरता है। अब लेकिन दोस्तों तेरह राज्य तो आपको पता चल गया, लेकिन वो तेरह राज्य कौन से हैं वो आप होमवर्क में लिखेंगे। क्या लिखेंगे दोस्तों? होमवर्क में। और होमवर्क कैसे करना है आपको दोस्तों, ये क्लास होगी तो सभी लोग होमवर्क में क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब ये मैं इसलिए बोल रहा हूं ना दोस्तों लिखने को, जिससे आपको याद हो जाए, याद हो जाएगा दोस्तों। और आपसे हो सकता है पूछ लिया जाए कि बताइए इन दिए हुए राज्यों में से कौन सा दोस्तों राज्य है जहां से हिमालय होकर नहीं गुजरता है, और वो तभी आप बता पाओगे ना जब आपको याद होगा। तो तेरह राज्य तो हैं, ये तो आपने पता कर लिया, लेकिन कौन कौन से राज्य है वो आप क्या करोगे, होमवर्क करोगे, ठीक है। अच्छा, छह नहीं दिया था, ठीक है, कोई बात नहीं दोस्तों, होता है। अब अगले सवाल पे बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल चार लाख रुपए के लिए, ठीक है, और आपके पास सिर्फ दो ही लाइफ लाइन बची है, फोन अ फ्रेंड और फिफ्टी फिफ्टी। <laughs> ठीक है, मजाक वाली बातें। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न दोस्तों आपके सामने ये रहा, Dhauladhar range forms part of which Himalaya. दोस्तों आपसे यहां पे पूछा गया है धौलाधर श्रेणी जो है वो किस हिमालय का हिस्सा है? क्या वो लेसर हिमालय का है, या फिर शिवालिक का है, पूर्वांचल का है, या फिर दोस्तों आपका है यहां पे ग्रेटर हिमालय? जल्दी से बताइए।
फटाफट से शिवालिक कह रहे हैं दोस्तों, धौलाधर ध्यान से दोस्तों, अभी गलती होने लगी है, देखिए अभी से गलती होने लगी है। बहुत से लोग कह रहे हैं सर शिवालिक होना चाहिए, कई लोग कह रहे हैं सर लेसर होना चाहिए, कई लोग कह रहे हैं कुछ और होना चाहिए। तो दोस्तों ऐसे पूर्वांचल भी कई लोगों ने आंसर किया है दोस्तों। पूर्वांचल तो पूर्वी साइड में थे, तो एक बात बताइए धौलाधर पूर्वी साइड में है क्या? फटा पूर्वी साइड में है या उत्तरी साइड में? बस एक बार ये बता दीजिए कि अगर पूर्वी साइड में है तब आप पूर्वांचल आंसर कर दीजिए, अगर नहीं है तो पूर्वांचल आंसर मत करिए, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहां पे कितने लोगों ने दिया है, तो चलिए देख लेते हैं। क्या आपने दो लाख रुपए सॉरी चार लाख रुपए जीते हैं या नहीं? जी नहीं, क्योंकि यहां पे सही जवाब है लेसर हिमालय। क्या दोस्तों? लेसर हिमालय, ठीक है। तो लेसर हिमालय का पार्ट हमने देखा था दोस्तों, धौलाधर रेंज जो थी, जहां पर मैंने आपसे सवाल एक कर लिया था कि व्हाइट माउंटेन कौन सी, तो आपने धौलागिरी बोला था, लेकिन दोस्तों धौलाधर पे आपने ध्यान नहीं दिया था, ठीक है। इसीलिए दोस्तों मैंने धौला से आते ही दोस्तों वो धौलागिरी पूछ लिया था, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? लेसर हिमालय हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये कौन सा पार्ट होता है? मिडिल पार्ट होता है। कौन सा दोस्तों? लेसर हिमालय कौन सा होता है? मिडिल पार्ट होता है। और इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? इसी को हम लोग कहते हैं हिमाचल। क्या कहते हैं दोस्तों? हिमाचल कहते हैं। बहुत बढ़िया सर। यहां पे शिवालिक, शिवालिक तो दोस्तों आउटर हिमालय था, ठीक है, आउटर हिमालय, ठीक है। ग्रेटर हिमालय को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? इनर हिमालय या फिर हिमाद्री कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? हिमाद्री या फिर इनर कहते हैं, ठीक है। पूर्वांचल तो पूर्वी साइड में था, इसकी तो बात ही नहीं थी, इसको तो ऐसे ही एलिमिनेट कर देना था दोस्तों। फिफ्टी फिफ्टी ले लेते तो फिफ्टी फिफ्टी में दे देता। <laughs> चलिए हंसी मजाक की बात है, अगले सवाल पे बढ़ते हैं, ठीक है। ध्यान से आंसर करिएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, चलिए आंसर करिए दोस्तों। Rohtang pass, a high mountain pass is situated in. यहां पे दोस्तों एक उच्च पर्वत दर्रा, रोहतांग दर्रा जो है वो कहां स्थित है? जम्मू कश्मीर, पंजाब, हिमाचल और अरुणाचल प्रदेश। ये कह रहे सर हिमाचल होना चाहिए, हिमाचल होना चाहिए। तो भैया यहां पे समय होता है समाप्त आपका, और आपका आंसर जितने लोग हिमाचल प्रदेश कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर, देखिए हिमाचल प्रदेश बिल्कुल करेक्ट आंसर, जितने लोगों ने हिमाचल दिया ना दोस्तों उनका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों ये दर्रा होता क्या है, दर्रा क्वेश्चन उठता है ना दोस्तों, सब पासेस होते क्या है, दर्रा होता क्या है। तो दर्रा दोस्तों एक तरीके से माउंटेन के बीच से ना एक स्ट्रीम क्या होती है, पाथ होती है, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं दर्रा, जो दो जगह को जोड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों रोहतांग पास जो है वो आपको हिमाचल प्रदेश में मिलेगा। क्या मिलेगा दोस्तों? हिमाचल प्रदेश में मिलेगा। हिमाचल प्रदेश येलो में हो गया है, करेक्ट आंसर यहाँ पे हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों सिर्फ रोहतांग पास ही नहीं मिलेगा, आपको शिपकिला भी मिलेगा। क्या मिलेगा दोस्तों? शिपकिला दर्रा भी मिलेगा, ठीक है। और कौन सा दर्रा हमने पढ़ा था दोस्तों यहाँ पे शिपकिला के अलावा? बारह लच्छा पास भी पढ़ा क्या दोस्तों? बारह लच्छा पास, जी हाँ बारह लच्छा पास भी है सर। जम्मू में एक दोस्तों कौन सा है? क्या बनिहाल पास है क्या दोस्तों? एक बात बताइए मुझे, क्या बनिहाल पास है?
जोजिला पास है, जोजिला पास, जेड से भी लिखते हैं, जे से भी लिख देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिएगा। तीसरी चीज दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में एक फेमस है जिसका नाम है बोमडिला, क्या दोस्तों? बोमडिला दर्रा, ठीक है। सिक्किम में दोस्तों, सिक्किम में दर्रा दोस्तों याद रखिएगा पूछा जाता है, बहुत फेमस है जेलेपला, कभी मौका मिले तो जरूर जाइएगा, हालांकि गए तो हम भी नहीं है, लेकिन कहा जाता है भाई बहुत सुंदर है जेलेपला और नाथुला दर्रा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों उत्तराखंड के दर्रे पूछ सकते हैं, लिपुलेख, यहाँ पे दीफू लेक, सॉरी दीफू कह रहा हूं, दीफू यहाँ पे पास, लिपुलेख पास और नीति पास जो उत्तराखंड में है, उस वो भी पूछे जाते हैं, ठीक है। चलें आगे। Yes very good Pushpendra, Neha, Vivek, Savitri, गोट, बहुत बढ़िया। बढ़ते हैं अगली स्लाइड की तरफ, ध्यान से करिएगा दोस्तों आंसर, ठीक है। अगला दोस्तों, लेकिन यहाँ पे सवाल खत्म होते हैं, अब टॉपिक आ गया दूसरा। पहले हमने दोस्तों छह भाग पढ़े थे, ठीक है, जो हमारा फिजियोग्राफिकल डिवीजन है वो छह भाग में है, हम आ चुके हैं दूसरे भाग में। किसमें आ चुके हैं दोस्तों? दूसरे भाग में आ गए हैं। यहाँ पे दोस्तों जिसको हम कहते हैं उत्तरी क्या दोस्तों, यहाँ पे प्लेन, जिसको हम कहते हैं नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है। मैप में अभी दिख रहा है लेकिन उसको हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। चलिए समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों। अगर हम बात करें जो ये नॉर्दर्न प्लेन है ये किसके किसके बीच में लाई करता है वो हम सबसे पहले समझते हैं। तो नॉर्दर्न प्लेन दोस्तों located between south of the Himalaya. सीधी सी बात है दोस्तों, जो हिमालय थी वो यहां पर थी, मैं आपके लिए ऐसे बना देता हूं, ये है हिमालय, राइट, ऐसी थी ना हिमालय दोस्तों, तीन भाग में गई थी। उसका साउथ मतलब दक्षिण भारत, दक्षिण भारत मतलब ये साउथ है दोस्तों, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ठीक है। अब इसके मैं दक्षिण में आ जाऊं तो दक्षिण में दोस्तों अगर मैं आऊंगा हिमालय के, तो दोस्तों यही जो आपके सामने बना है यही है प्लेन, यही है नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है। और दोस्तों and north of the peninsular plateau, दोस्तों पेनिनसुलर अब क्या होता है, मैंने आपको बताया था दोस्तों, पेनिनसुलर वो होता है जो तीन तरफ से पानियों से घिरा हो, ठीक है। तो तीन तरफ से पानियों से घिरा है दोस्तों, ये देख लीजिए, आज सारे कुछ अपन फिगर के थ्रू कर रहे हैं, ठीक है। तीन तरफ से, एक तरफ से अरेबियन सी, अरब सागर, एक तरफ दोस्तों यहाँ पे बंगाल की घाटी, ठीक है, घाड़ी, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों कौन सी बे ऑफ बंगाल, और नीचे दोस्तों यहाँ पर महासागर है, कौन सा दोस्तों, हिंद महासागर, जिसको हम कहते हैं इंडियन ओशन। अब ये क्या बोल रहा है कि नॉर्थ ऑफ पेनिनसुलर, तो दोस्तों पेनिनसुलर ये है और नॉर्थ में जाना है तो ऊपर की तरफ भागो भैया, यहां से ऊपर की तरफ, तो ऊपर की तरफ आएंगे तो नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है। समझ में आ गया, समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। अब आता है second point, from Punjab in the west to Assam. भैया पंजाब पश्चिम में और दोस्तों अगर हम बात करें पूरब में असम तक, तो लीजिए पंजाब है यहाँ पे वेस्ट साइड में, वेस्ट साइड में क्या है पंजाब, और उत्तर की तरफ भागिए असम तक, कहां तक दोस्तों, असम तक भागिए, तो आपको क्या मिल जाएगा दोस्तों, चौबीस सौ किलोमीटर लॉन्ग जो ये प्लेन है इसको हम कहते हैं नॉर्दर्न प्लेन। क्या कहते हैं दोस्तों, नॉर्दर्न प्लेन कहते हैं। अब इसकी दोस्तों यहाँ पे चौड़ाई पूछी जाती है तो तीन सौ kilometre in the west, दोस्तों दक्षिण भारत में जो है ये, इसकी चौड़ाई दोस्तों यहां पर क्या मिलेगी, तीन सौ किलोमीटर। कितनी दोस्तों, तीन सौ किलोमीटर। यहां तक जाते जाते दोस्तों इसकी चौड़ाई जो है वो कम हो जाती है। तो असम साइड में दोस्तों आपको जो पूरब भारत में दोस्तों वो कितनी मिलती है, डेढ़ सौ किलोमीटर। कितनी दोस्तों, डेढ़ सौ किलोमीटर। अब आप बोलोगे सर हमें मैप में कुछ नहीं दिखा, कोई बात नहीं दोस्तों, हम मैप को जूम कर लेते हैं, दिखेगा तो हर कोई, ठीक है, ढूंढने पे तो ईश्वर भी मिलते हैं। तो ये तो आंसर बस है। हाँ जी, ये देखिए दिख गया। हमने क्या बात की थी, ये है पंजाब प्लेन, ठीक है। दूसरा बीच वाला पार्ट जो है दोस्तों सेकंड जिसमें लिखा है यह है गंगा प्लेन। तीसरा कौन सा दोस्तों, ब्रह्मपुत्र प्लेन। मतलब जो हमारा दोस्तों यहाँ पे उत्तरी जो प्लेन है उसको तीन भाग में बांटा गया है और वो तीन भाग हैं ये, ठीक है। चलिए तीन भाग आपने देख लिया, ठीक है, तीन भाग देख लिया हमने। तो यहां पे दोस्तों आपके सामने वही आ गया जो अभी हमने पढ़ा था, ठीक है। तीन भाग में बांटा गया है, एक तो वेस्टर्न प्लेन, सॉरी हाँ जी वेस्टर्न वाला प्लेन है, ठीक है, जिसको दोस्तों पंजाब प्लेन कहा गया है, वो आपने ऑलरेडी देख रखा है, यह है पंजाब प्लेन। क्या दोस्तों, पंजाब प्लेन, जहां पे नंबर वन है। दूसरा है दोस्तों गंगा प्लेन, ठीक है, गंगा प्लेन, गंगा प्लेन दोस्तों आपने जो सेकंड पॉइंट है यह है गंगा प्लेन, बीच वाला एरिया दोस्तों गंगा। तीसरा है दोस्तों ब्रह्मपुत्र। क्या दोस्तों, तीसरा है ब्रह्मपुत्र, जो आपको असम वाला एरिया दिख रहा है, क्योंकि असम में ब्रह्मपुत्र कहा जाता है ना दोस्तों ब्रह्मपुत्र को, तो ब्रह्मपुत्र प्लेन, ठीक है। तीसरा कौन सा है यहाँ पे, ब्रह्मपुत्र प्लेन है। तो दोस्तों ये तीन भाग में अपने बटे हैं, ठीक है। दोस्तों ध्यान से रखिए, कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत सारी कंफ्यूजन हो रहे हैं अभी, है ना। नॉर्दर्न माउंटेन तीन भाग में, हिमालयन तीन भाग में, नॉर्दर्न प्लेन तीन भाग में, है ना, बड़ा कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। इसलिए दोस्तों आज हम मैप से कर रहे हैं कि सारा डाउट आपका क्लियर हो जाए, ठीक है। अब बढ़ते दोस्तों, ये तो हमने पढ़ लिया नॉर्दर्न प्लेन के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों ये नॉर्दर्न प्लेन की चीजें हैं जो आपसे पूछी जाती हैं, चाहे विड्थ की बात कर लें, चाहे दोस्तों आपसे पूछ लिया जाता है किसके किसके बीच में लाई करता है, कितने भाग में है, वो सब कुछ पूछ लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों आता है नॉर्दर्न प्लेन के बारे में और डिटेल में। नॉर्दर्न प्लेन के अंदर कौन कौन से दोस्तों यहाँ पे राज्य कवर होते हैं वो हम बात करते हैं। तो दोस्तों it mainly includes the states of Punjab, Punjab का एरिया कवर होता है, थोड़ा सा राजस्थान वाला एरिया कवर होता है, दिल्ली वाला एरिया कवर होता है, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और असम। कितने दोस्तों यहाँ पे पंजाब, ठीक है, राजस्थान, दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल, असम, ठीक है, हो गया। हाँ जी, कितने हो गए दोस्तों, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। नंबर इसलिए काउंट कर रहा हूं क्योंकि आपसे नंबर भी पूछे जाते हैं कि नॉर्दर्न प्लेन में कौन कौन से राज्य आते हैं। तो आठ राज्य अप्रोक्सीमेटली, आठ राज्य नहीं है इसमें दोस्तों, टोटल आठ है, एक यूनियन टेरिटरी भी है दिल्ली, दिल्ली यूनियन टेरिटरी, इसको मिला के आठ है, ठीक है, ये याद रखिएगा। राज्य पूछेगा तो सात, और अगर आपसे पूछेगा यूनियन टेरिटरी को टोटल पूछेगा तो आठ, ठीक है।
The plain is very fertile. दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा उपजाऊ होती है, उपजाऊ जमीन हम कहते हैं दोस्तों। ब्रह्म सॉरी गंगा और ब्रह्मपुत्र जो प्लेन है वो बहुत ज्यादा फर्टाइल है। गंगा मतलब ये बीच वाला एरिया, ब्रह्मपुत्र ये वाला एरिया, तो दोस्तों ये बहुत फर्टाइल है ऐसा हम कहते हैं, ठीक है। अब इसमें पूछा जाता है कि कौन कौन सी उपज होती है, तो भैया वीट होती है, राइस होती है, sugar cane, pulses, oil seed और जूट। ध्यान से दोस्तों, wheat, rice, sugar cane, pulses, oil seed और जूट, ये दोस्तों कुछ फसलें हैं जो यहां पर सबसे ज्यादा होती हैं। सर मैप में तो आपने दिखाया ही नहीं, कोई बात नहीं दोस्तों, मैप भी दिखाएंगे। चलिए मैप को जूम करें। हाँ जी मैप आ गया, मैप भैया आ गए। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, थोड़ा सा झारखंड वाला एरिया, ये वेस्ट बंगाल और दोस्तों यहां पर असम वाला एरिया, ठीक है। तो दोस्तों ये पूरा जो आपको ऑरेंज कलर में दिख रहा है ये हमारा है नॉर्दर्न प्लेन। क्या दोस्तों ये है नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है। समझ में आ गया मैप में दोस्तों? अगर आया है तो प्लीज लाइक करिएगा और शेयर कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ। हाँ जी, राजस्थान का फर्टाइल नहीं है दोस्तों, तभी तो हमने कहा कि गंगा और ब्रह्मपुत्र प्लेन है। पंजाब प्लेन देखिए, जो राजस्थान वाला एरिया ना वो हल्का सा आता है एरिया, पूरा नहीं आता है। आप देख पाओगे जो एरिया है ये तो शुष्क मिट्टी आपको यहाँ पे मिलती है, कौन सी, एरिड मिट्टी, ठीक है। एरिड मिट्टी में दोस्तों आपको बालू रेत जिसको आप बोलते हो वो मिलती है, तो उसमें ज्यादा उपजाऊ नहीं है। मेन उपजाऊ आपका है गंगा और ब्रह्मपुत्र प्लेन, ये वाला। उत्तर प्रदेश में देखिए कितनी फसल होती है, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, असम, ये दोस्तों कितनी फर्टाइल लैंड है, ठीक है। पश्चिम बंगाल राइस में है, पंजाब वीट में है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में दोनों होते हैं, ठीक है। तो सब यहां पर देखिए पूरा मैप के थ्रू है। चलें आगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। यहाँ पे योगेश कह रहे हैं सर सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र पे भी बोल सकते हैं क्या, ऐसे क्वेश्चन आया था एक बार? देखिए ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते तभी मैं थ्योरी लेके आया हूं, क्योंकि आपको ना अब आंसर करने के लिए थोड़ा डिटेल में जाके पढ़ना होगा। मैं आपके लिए एक एक क्वेश्चन भी रख रहा हूं और आपको एक एक दोस्तों यहाँ पे थ्योरी भी पढ़ाते जा रहा हूं, जिससे आप लोग के पूरे एकदम क्लियर हो जाए। जब आपके दिसंबर में आप एग्जाम देने जाओ ना तो हर एक चीज आपके माइंड में मैप के थ्रू होनी चाहिए। ज्योग्राफी वाले पार्ट की बात करूं, जब आप दोस्तों इतिहास की बात करोगे तो इतिहास में भी अपन फिगर लगा के करेंगे, लेकिन आपको दिखानी होगी अपनी पावर। आपके पास पावर है कि कमेंट करो, ठीक है। जैसे ही आप ये क्लास ओवर हो जाती नीचे कमेंट कर दो, भर दो कि सर इतिहास की क्लास चाहिए, इतिहास की क्लास चाहिए। जब यहां पे दोस्तों देखेगा मैनेजमेंट, वो आपके लिए इतिहास की क्लास लगाएगा, ठीक है। तो वो आपके पास पावर है। डेमोक्रेसी, ठीक है, डेमोक्रेसी लोकतंत्र है भाई, आप अपना पावर दिखाइए, ठीक है। सिटीजन के पास पावर है, किसी और के पास पावर नहीं है। चलिए तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले स्लाइड की तरफ, ठीक है। अगला स्लाइड दोस्तों आपके सामने ये रहा, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न आ चुका है आपके सामने, which of the following region of the northern plain is most fertile. उत्तरी मैदानों का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रफल जो है सबसे अधिक उपजाऊ है? तर्रई, खद्दर, भाबर और भंगर। फटाफट बताइए।
जल्दी से। खद्दर खद्दर खद्दर। दोस्तों समय होता है समाप्त। यहां पर भैया दस लाख रुपए का सवाल, ठीक है, हंसी मजाक वाली बातें। लेकिन दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर जितने लोग खद्दर कह रहे हैं ना दोस्तों, वो भाई बहुत बड़े दिलवाले लोग हैं, क्योंकि उनका करेक्ट आंसर दोस्तों खद्दर। अब खद्दर होता कौन है दोस्तों? अब खद्दर क्या दुश्मन है हमारा? नहीं दोस्तों, दोस्त है। क्यों? फर्टाइल है ना, ठीक है। खद्दर दोस्तों होती है जो न्यू एलुवियल होते हैं। मैंने आपको बताया था दोस्तों हमारे भारत में सबसे ज्यादा जो मिट्टी मिलती है वो मिलती है एलुवियल, जिसको हम हिंदी में कहते हैं जलोढ़ मिट्टी। क्या कहते हैं दोस्तों? जलोढ़ मिट्टी कहते हैं, ठीक है। अब एलुवियल भी दोस्तों दो भाग के होते हैं कि कौन कौन से, एक तो होता है नया, लीजिए न्यू, जो न्यू है उसी को तो हम खद्दर कह रहे हैं। सर पुराने वाले को कहेंगे, पुराना तो भंगार होता है तो हम उसको भंगर कहेंगे। क्या कहेंगे दोस्तों? भंगर जो है वो ओल्ड एलुवियल है। कैसा दोस्तों? जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है उसको हम लोग कहते हैं भंगर, ठीक है। भंगार में क्या बेचते हैं? पुराने सामान बेचते हैं ना, राइट। तो दोस्तों भंगर जो है ये ओल्ड एलुवियल है, ये भी फर्टाइल है, but as comparison to khaddar ये उतनी नहीं है, ठीक है। खद्दर में दोस्तों हर साल क्या होता है, जो पानी का बहाव होता है ना वो हर साल आता है, जिसकी वजह से वो दोस्तों क्या लेकर आता है, यहाँ पे फर्टिलिटी लेके आता है। लेकिन भंगर में ऐसा नहीं होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। आगे बढ़े, ठीक है, चलिए तो बहुत बढ़िया। जितने लोगों ने यहाँ पे दोस्तों खद्दर आंसर दिया उनका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे एक सवाल आता है दोआब। कई लोगों ने दोआब बीच में पूछा था, दोआब क्या होता है, तो दोआब की एक बार बात कर लेते हैं। दोआब दोस्तों एक शब्द आपने पढ़ा होगा, मैंने बताया था दोआब जो है ये दो शब्द से बना है, दो शब्द से, दो प्लस आब, दो का मतलब दो, टू, और आब का मतलब रिवर। अब देखिए दोस्तों, अब आप लोग खुद ही आंसर करोगे, ठीक है। तो दोस्तों पंजाब, पंजाब दो शब्द से है, तो बताइए दोस्तों इसमें कितने रिवर आने चाहिए, जल्दी से बताइए फटाफट से। पंजाब, पंजाब से कितनी नदियां निकलती है दोस्तों? ठीक है, यहां पे पांच, वेरी गुड सिखा, सबीना, विक्की, सुनील, अशफाक, शालिनी, अमृता, बहुत बढ़िया। दोस्तों यहां पे पंज एक शब्द हो गया, पंज, पंज का मतलब पांच, आब का मतलब रिवर, तो भैया यहां से पांच रिवर होके निकलती, इसलिए दोस्तों इसको नाम पंजाब रखा गया है, राइट। यहां पे दोआब मतलब होता है दोस्तों दो नदियों के बीच का एरिया, जो एक फर्टाइल लैंड होता है उसको दोआब कहते हैं, ठीक है। दुन हमने दोस्तों देख लिया था, दुन और दोआब में आपने दोस्तों डिफरेंस देख लिया है, ठीक है। खद्दर और भंगर में भी आपने देख लिया है, ठीक है। चलें आगे की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों आपके स्क्रीन पर बारह लाख रुपए के लिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर यह आ चुका है। The northern plain of India is formed of, Bharat का उत्तरी मैदान डैश से बना है, metamorphic soil, igneous rock, alluvial soil और ओल्ड क्रिस्टलाइन रॉक। आंसर कर दीजिए दोस्तों।
ये क्या बात है, यहाँ पे सभी के आंसर आ गए। आपका समय होता है समाप्त। चलिए तो दोस्तों यहां पर देखते हैं किसका भैया यहाँ पे पोल में सबसे ऊपर आंसर है। तो भैया सबके एलुवियल एलुवियल, क्या बात है, सभी लोगों ने एलुवियल। तो हॉट सीट पे तो दोस्तों एक ही जन बैठेगा। बोलेंगे सर आप तो खुद ही खड़े रहते हो, क्या हॉट सीट पे बैठाओगे? कोई बात नहीं दोस्तों, अपन को बैठने की जरूरत भी नहीं ना, आप लोग खड़े खड़े आंसर करेंगे, ठीक है। हॉट सीट पे तब बैठोगे जब आप एग्जाम में जाओगे, ठीक है, गर्म माहौल और सीट पे बैठोगे तो हॉट सीट, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं एलुवियल जलोढ़ मिट्टी, अभी हमने बात की थी ना एलुवियल जलोढ़ मिट्टी, करेक्ट आंसर। येलो आ गया मतलब करेक्ट है, कोई गलत नहीं कर सकता, राइट। चलिए हाँ कर सकता है, कंप्यूटर खुद ही गलत कर दे तो गलत ही होगा, ठीक है। तो एलुवियल यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, जलोढ़ मिट्टी। अब बात आती है दोस्तों सॉइल की, सॉइल की थोड़ी बात कर लेते हैं, मिट्टी की बात कर लेते हैं, ठीक है। सॉइल की अगर हम बात करें दोस्तों तो सॉइल के अध्ययन को, मतलब मृदा के अध्ययन को या हम मिट्टी के अध्ययन को क्या कहते हैं, पेडोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? पेडोलॉजी। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, पेडोलॉजी कहते हैं, राइट। चलिए ये तो हो गया एक चीज। दूसरी चीज आती है दोस्तों, भारत में सबसे ज्यादा मिट्टी कौन सी है? तो वो है भैया नॉर्दर्न प्लेन इतना बड़ा है और इसमें एलुवियल है, तो दोस्तों जो है सबसे ज्यादा मिट्टी है वो अपने भारत में एलुवियल है। कौन सी दोस्तों? एलुवियल है, ठीक है, ये याद रखेंगे, सबसे अच्छी और सबसे ज्यादा एलुवियल। तभी दोस्तों भारत में जो है उत्पादकता जो है, हमारा जो प्रोडक्शन है, अगर हम बात करें यहाँ पे खान पान का दोस्तों सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। अब दोस्तों बात आती है कि सबसे खराब मिट्टी, सबसे अच्छी मिट्टी हो गई, सबसे कोई क्लास में सबसे अच्छा स्टूडेंट भी होता है और सबसे खराब स्टूडेंट भी होता है ना, ठीक है। तो सबसे खराब भैया स्टूडेंट कौन सा है? Laterite soil. क्या दोस्तों? लेटराइट। हालांकि दोस्तों ये खराब नहीं है, क्योंकि देखिए इंसान कोई खराब नहीं होता है, वो गंदा स्टूडेंट है, पढ़ाई नहीं करता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो इंसान गंदा है, ठीक है। तो दोस्तों वो पढ़ाई नहीं कर रहा इसलिए हम गंदा बोल रहे हैं। तो लेटराइट सॉइल दोस्तों इसमें उपज नहीं हो रही इसलिए हम इसको कहते हैं, लेकिन कुछ उनमें भी अच्छाई होती है। तो वो अच्छाई क्या है दोस्तों इसमें कि भैया इसमें ना काजू की फसल बड़ी अच्छी होती है, कैश्यू नट की फसल बड़ी अच्छी होती है। ये आपके एस एस सी एग्जाम में पूछा गया था कि भैया ऐसी कौन सी मिट्टी है जिसमें दोस्तों यहाँ पे काजू का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। अब दोस्तों सवाल आता है कि लेटराइट सॉइल क्यों खराब है, क्योंकि दोस्तों इसमें ना अगर आपको यहाँ पे उपजाऊ जमीन बनाना है इसको तो फर्टिलाइजर की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी, बहुत ज्यादा फर्टिलाइजर की जरूरत पड़ेगी, इसलिए दोस्तों इसको हम लोग खराब मिट्टी कहते हैं। अब ज्यादा फर्टिलाइजर डालोगे जमीन वैसी खराब है और खराब हो जाएगी, है ना। चलिए कोई नहीं। तीसरी दोस्तों यहाँ पे मिट्टी जो हम बात करते हैं वो आती है आपकी दोस्तों रेड सॉइल। अब ये आता है दोस्तों लाल, लाल मिट्टी। सर लाल मिट्टी होती है? हाँ जी लाल मिट्टी होती है, आपने देखा भी होगा, ठीक है। रेड सॉइल दोस्तों क्यों होती है? Just because of iron oxide. क्या दोस्तों इसमें दोस्तों आयरन होते ही, आयरन की मात्रा ज्यादा होने की वजह से ये लाल कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? लाल कहलाती है, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर एक सवाल आता है कि सर काली मिट्टी भी तो होती है। हाँ जी, चलिए काली मिट्टी के बारे में बात करते हैं, ब्लैक सॉइल के बारे में बात कर लेते हैं। ब्लैक सॉइल दोस्तों, ब्लैक सॉइल्स यहां पे अगर हम बात करें तो सबसे अच्छी मिट्टी ये भी आती है, अगर मैं बात करूं खद्दर के बाद कोई अगर अच्छी मिट्टी है तो ब्लैक सॉइल है। ये दोस्तों इसको हम लोग रेगुर भी कहते हैं। ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में कि रेगुर किसको कहा जाता है। इसी को दोस्तों हम लोग सेल्फ प्लोड भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? खुद से जुती हुई मिट्टी, क्योंकि दोस्तों इसको आपको ना बार बार जोतने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसमें अगर आप वो छोड़ दिए, क्या बोलते हैं दोस्तों किसानों के दोस्त छोटे छोटे केचुए, उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं? अर्थवॉर्म कहते हैं क्या? फटाफट से बताइए। उनको छोड़ देंगे तो ये सेल्फ प्लोड हो जाएगी, मिट्टी को ज्यादा वो करने की जरूरत नहीं पड़ती। दूसरी चीज, इसमें पानी की जरूरत कम पड़ती है। क्यों? क्योंकि इसकी वाटर रिटेंशन पावर बहुत ज्यादा होती है। क्या होती है दोस्तों? पानी रोकने की क्षमता बहुत ज्यादा है। क्या दोस्तों? पानी रोकने की क्षमता इसकी बहुत ज्यादा है, वाटर रिटेंशन पावर जो है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है, ठीक है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं ब्लैक मिट्टी में सबसे ज्यादा उत्पादकता किसकी होती है, तो दोस्तों होती है कॉटन की, कॉटन की, ठीक है, कपास की। और कॉटन भारत में सबसे ज्यादा कहां पर होता है? गुजरात में। कहां पे दोस्तों? गुजरात में होता है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो ये दोस्तों कुछ पार्ट है जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब ब्लैक सॉइल कहां पर पाई जाती है, तो दोस्तों मेनली जो रीजन है आपका दोस्तों वो एम पी, गुजरात में दोस्तों सबसे ज्यादा उपजाऊ है तो गुजरात, महाराष्ट्र, और दोस्तों जो आपका दक्षिण भारत वाला पार्ट है, डेक्कन प्लेट्यू वाला पार्ट है, वहां पे पाया जाता है। तो दोस्तों ये दो आपके सवाल थे जो आपके नॉर्दर्न प्लेन की तरफ से पूछे जाते हैं सवाल, ठीक है। उसमें हमने सॉइल का भी थोड़ा सा रिवीजन किया है। अब दोस्तों एक सवाल आता है, अच्छा एक सवाल और भूल गए, हाँ जी, यहां पर रॉक्स की बात हो रही है। रॉक, चट्टानों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, ये आप लोग बताएंगे, जल्दी से बताइए दोस्तों, चट्टानों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, फटाफट से बताइए। हाँ जी अनु बिल्कुल सही है, शिल्पी वेरी गुड, क्या बात है, जोकर ने सबसे पहले आंसर किया है, फिर नेहा ने कहा है, शालिनी बहुत बढ़िया, क्या बात है, आपने मतलब इंतजार कर रहे थे क्या कि ये क्वेश्चन आएगा और मैं आंसर कर दूंगा, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, पेट्रोलॉजी। क्या कहते हैं दोस्तों इसको? पेट्रोलॉजी कहा जाता है चट्टान के अध्ययन को, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन आपसे सवाल क्या पूछा गया था इस बार दोस्तों, आपसे ये सवाल पूछा गया था कि फ्यूल, फ्यूल जो है वो कौन से चट्टान में पाया जाता है, फ्यूल जो है वो कौन से चट्टान में पाया जाता है। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे ये बता दूं, जो शेल फ्यूल है वो इसी चट्टान से मिलती है। अब फटाफट से बताइए किसमें पाते हैं दोस्तों, मेटामॉर्फिक नहीं है। विजय वेरी गुड, क्या बात है, ठीक है। सेडिमेंट्री, पुष्पेंद्र बहुत बढ़िया, नेहा वेरी गुड। दोस्तों जितने लोग यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक कह रहे हैं ना, उनका करेक्ट आंसर हो क्या होगा दोस्तों, सेडिमेंट्री रॉक यहां पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सवाल आपसे इस साल पूछा गया था दो हज़ार बाईस में S S C C H S L में, ठीक है, तो याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पे लोग बहुत सारे गलत करके आ गए थे क्योंकि उन्होंने डायरेक्टली पूछ लिया था फ्यूल कहां पे मिलता है, शेल लिखते तो उनको याद आ जाता बच्चों को कि शेल वहां पे मिलती, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे अब बढ़ते हैं पेनिनसुलर प्लेट्यू, ठीक है। हमने नॉर्दर्न दोस्तों प्लेन पढ़ लिया है, अब हम दोस्तों भारत का जो तीसरा चार पॉइंट बनाए थे उसमें से तीसरे पॉइंट पर आ चुके हैं, पेनिनसुलर प्लेट्यू, ठीक है। पेनिनसुलर प्लेट्यू की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, तब आपको दोस्तों यहां पर क्या क्या चीजें मिलती है वो देखते हैं दोस्तों। The peninsular plateau is triangular shaped, ये एस एस सी एम टी एस का क्वेश्चन, ठीक है, एस एस सी एम टी एस में पूछा गया कि जो हमारा भैया जो दक्षिण भारत का जो पठार है, या फिर मैं बात करूं पेनिनसुलर प्लेट्यू है, वो किस पार्ट में, ये देख लीजिए दोस्तों, अभी मैं रफली बना दे रहा हूं, फिर आपको मैप में एकदम अच्छे से क्लियर से दिखेगा। किस शेप में? ट्राइंगल शेप में। ट्राइंगल को इन्वर्ट कर दीजिए, उल्टा कर दीजिए, राइट। तो यहां पे दोस्तों ट्राइंगल शेप हो गया। It is a part of Asian land mass called Gondwana land. ये आज से दोस्त चार साल पहले, शायद पांच साल पहले, दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है, ठीक है। एस एस सी एम टी एस का दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है ये, ठीक है। उसमें क्या पूछा था, जो हमारा दक्षिण भारत का पार्ट है दो हज़ार सत्रह, ऐसे मतलब याद रख लीजिएगा, गोंडवाना लैंड जो लेवल है वो दो हज़ार सत्रह है, दो दो सौ दो हज़ार सत्रह है गोंडवाना लेवल है, ठीक है। ये आपको याद रखना, दो हज़ार सत्रह में पूछा गया था, ठीक है। क्या पूछा गया था, जो हमारे दक्षिण भारत का जो पार्ट है दोस्तों, जिस उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, वो किसका पार्ट था, तो गोंडवाना लैंड का पार्ट था, गोंडवाना लेवल कहते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये कवर कितना करता है, ये एरिया जो है कि क्षेत्रफल जो है ये कितना कवर करता है, तो पांच लाख स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। कितना दोस्तों, पांच लाख स्क्वायर किलोमीटर जो है ये कवर करता है। आगे बढ़े, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिएगा, ये आपको याद रखना है। अब हम यहां पे बात करेंगे दोस्तों और चीजों की। दोस्तों ये कहां पे फैली हुई है पेनिनसुलर प्लेट्यू? तो बहुत सारे राज्य में। सर कितने राज्य में? बहुत सारे राज्य में। अरे कितने राज्य में सर? जितना मैं वन फोर थ्री करता हूं अपने चाहने वालों को, ठीक है। चलिए कोई नहीं दोस्तों, यहां पर जो है आपके राज्य जो है वो याद रखिएगा। नॉर्दर्न प्लेन में कितने राज्य थे फटाफट बताइए। चलिए अब याद रखिए, फटाफट बताइए नॉर्दर्न प्लेन में कितने राज्य थे, जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए, फटाफट से बताएंगे नॉर्दर्न प्लेन। क्या बात है, अब देखिए सबके अलग अलग आ रहे हैं। देखिए आठ आठ दोस्तों काउंट किए थे हमने, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, यू पी, झारखंड, ऐसे याद किए थे, आठ थे, ठीक है। गलती मत करियो, सवाल बनेगा इस पे। अब ये दोस्तों इसकी अगर हम बात करते हैं, पेनिनसुलर प्लेट्यू जो है वो कहां कहां पे है? गुजरात, महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश। सर क्या बोल गए दोस्तों, यही बोल गया जो है करेक्ट आंसर, ठीक है। गुजरात, महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश वाला। अब तो तेलंगाना वाला पार्ट भी है, ठीक है, इसमें ऐड नहीं किया गया, इसमें तेलंगाना भी याद रखिएगा, ठीक है, तेलंगाना भी, ठीक है, तेलंगाना, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इसमें नदियां जो फेमस रिवर है उसमें दोस्तों अगर मैं बात करूं जो नर्मदा नदी है वो दोस्तों इसको दो भाग में बांट देती है। किसको दो भाग में बांट देती है? पेनिनसुलर प्लेट्यू को, ठीक है। River Narmada divides the peninsular plateau into two parts, central highland और Deccan plateau. Sir central highland कहां पर है? नर्मदा नदी ढूंढ लो दोस्तों। नर्मदा नदी मैं आपको दोस्तों ये बना देता हूं, ये है नर्मदा नदी, लिखा है नर्मदा। ऊपर वाला जो है वो है सेंट्रल पार्ट, नीचे वाला जो है दोस्तों ये है डेक्कन प्लेट्यू, ठीक है। पेनिनसुलर प्लेट्यू को दो भाग में बांटती है कौन सी नदी? नर्मदा नदी। कौन कौन से? सेंट्रल हाईलैंड में और दक्कन के पठार में। चलिए सर इसको जूम करके दिखा दीजिए। यस जूम कर लेते हैं दोस्तों आज और अभी। तो दोस्तों ये हो गया जूम। सर नर्मदा नदी नहीं दिख रही, कोई बात नहीं, और जूम कर देते हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों ये है नर्मदा नदी, दिख रही है क्या दोस्तों? लिखा तो नर्मदा है, शायद नहीं दिख पा रहा होगा, कोई बात नहीं, मैंने लाइन ये बनाया हुआ है, ये नर्मदा नदी है। इसके नीचे वाला पार्ट दक्कन का पठार, ऊपर वाला पार्ट सेंट्रल हाईलैंड, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले, अब अपन बढ़ेंगे अगले सवाल पे, ठीक है, मतलब अगले स्लाइड पे। अभी तो कुछ चीजें हमने देखी, पेनिनसुलर प्लेट्यू की बात करें दोस्तों, अभी तो थोड़ी सी चीज देखी है। अगला दोस्तों आपके सामने आता है स्लाइड पेनिनसुलर प्लेट्यू के बारे में और चीजें। हमने दो भाग में बांटा दोस्तों, हमने नहीं बांटा, किसने बांटा? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी दोस्तों यहां पर क्या है, गलत है, उसने दो दो एक परिवार को दो में कर दिया, हमने नहीं किया, ठीक है। तो ये दोस्तों सेंट्रल हाईलैंड जो है वो नर्मदा नदी यहाँ पे दोस्तों दो पार्ट में करती है, ये याद रखिएगा, ठीक है। कौन सी? नर्मदा नदी। The northern plain, ठीक है, ऊपर वाला प्लेट जो है दोस्तों सेंट्रल हाईलैंड में क्या क्या आता है, एक तो मालवा, ठीक है, मालवा प्लेटू। मैंने पिछले मैप में दोस्तों आप जब बता रहा था सेंट्रल हाईलैंड तो आपने देखा होगा ऊपर की तरफ मालवा प्लेटू लिखा था। उसी मालवा प्लेट्यू के दोस्तों आप किस तरफ चले जाते हैं, पूरब की तरफ चले जाते हैं ना दोस्तों, तो आप पहुंच जाते हैं छोटा नागपुर प्लेट्यू, झारखंड, पश्चिम बंगाल और बिहार वाला जो एरिया है दोस्तों, सॉरी उड़ीसा वाला एरिया है, उसको दोस्तों तीनों के ट्राई सेंटर पे दोस्तों ये पड़ता है, ठीक है। तो दोस्तों ये छोटा नागपुर प्लेट्यू बहुत ही ज्यादा अच्छा प्लेट्यू है दोस्तों, इसके लिए फाइट हुई है इतिहास में दोस्तों, इसके लिए फाइट होती थी। मगध के लिए क्यों फाइट होती थी, पटना के लिए क्यों फाइट होती थी, उड़ीसा के लिए क्यों फाइट होती थी, just because of Chota Nagpur plateau, ठीक है, क्योंकि वहां पे दोस्तों आपको खनिज बहुत ज्यादा मिलते हैं, रहने के लिए दोस्तों आसानी होती है नदी के किनारे और जहां खनिज मिलते हैं, ठीक है। तो छोटा नागपुर प्लेट्यू, और दोस्तों इसको हम लोग कुल दोनों को मिला के क्या कहते हैं, सेंट्रल हाईलैंड। दोनों को, मालवा प्लेट्यू और छोटा नागपुर प्लेट्यू को मिला के क्या कहते हैं दोस्तों, सेंट्रल हाईलैंड कहते हैं। याद रहेगा, नर्मदा ने दो भाग में बांट दिया, ऊपर वाले को सेंट्रल हाईलैंड कर दिया, नीचे वाले को दक्कन पठार कर दिया। सेंट्रल हाईलैंड को भी दो भाग में है दोस्तों, एक तो मालवा प्लेट्यू है और छोटा नागपुर प्लेट्यू है, ठीक है। चलें आगे की तरफ। चलिए अब दोस्तों सवाल आता है कि इसके दोस्तों अंदर फेमस फेमस दोस्तों रिवर हैं, कौन कौन से वो देखते हैं। River Betwa, Chambal, Ken are the important river of the Malwa plateau. सिर्फ मालवा प्लेट्यू की हम बात करें, ये फेमस नदियां हैं, बेतवा, चंबल और केन। उसके अलावा दोस्तों while Mahadev, Kaimur and Maikal are the important hill of Chota Nagpur plateau. दोस्तों छोटा नागपुर प्लेट्यू अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे दोस्तों क्या क्या इंपॉर्टेंट है, महादेव, कैमूर और मैकाल, ठीक है, ये आपको इंपॉर्टेंट है। आपको दोस्तों मैं आपको बता दूं जो छोटा पठार, ये छोटा नागपुर पठार है, ये दोस्तों आपके छत्तीसगढ़ वाले एरिया पे भी आता है, क्योंकि मैकाल रेंज जो है दोस्तों वो छत्तीसगढ़ वाले एरिया में है, ठीक है, ये याद रखेंगे, याद रहेगा। चलें आगे। अच्छा दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से क्या करेंगे, लाइक और शेयर करेंगे। बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब दोस्तों हम मैप को पहले जूम कर लें, ठीक है, थोड़ा सा जूम करके देख लेते हैं जिससे आपको थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर हो जाए। ये दोस्तों हमने बात की किसकी, सेंट्रल हाईलैंड की, बड़े में दिख गया, यस सर दिख गया। अब दोस्तों ये सेंट्रल हाईलैंड जो ऊपर वाला, नर्मदा नदी यहां से गई थी, गई थी बिल्कुल गई थी, इसमें नहीं दिख रहा कोई बात नहीं, यहां से गई थी। ऊपर वाला पार्ट जो है मालवा प्लेटू है, उसके थोड़ा सा पूर्व वाले पार्ट में आ जाएंगे। ये जो मैं आपको कह रहा था ना ट्राई ट्राई पॉइंट पे है, देखिए दोस्तों ये ट्राई पॉइंट है, यहां पे आपको दोस्तों पूरा क्या मिलेगा, छोटा नागपुर प्लेट्यू। इन दोनों को मिला के क्या कहा गया दोस्तों, इसको कहा गया दोस्तों सेंट्रल हाईलैंड। सेंट्रल हाईलैंड के दोस्तों नर्मदा ये भाग है, ठीक है, इसके नीचे वाले पार्ट को डेक्कन प्लेट्यू। डेक्कन प्लेट्यू दोस्तों आपका कैसा है, ये ट्रायंगल शेप का है, उसके बारे में अभी पढ़ते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी क्लियर हो गया होगा I guess, इसमें तो अभी कोई डाउट नहीं होगा आपको। चले आगे, चलिए सभी को यहां पर क्लियर है।
अगला बढ़ते हैं दोस्तों, अगले स्लाइड पे बढ़ेंगे। अगले स्लाइड में हमें क्या मिल रहा है यहां पर देखने को, तो दोस्तों अगला स्लाइड बात करता है पेनिनसुलर प्लेट्यू की। लेकिन पेनिनसुलर प्लेट्यू को दो भाग में जो बाट की मतलब बांटा गया था, तो दक्कन पठार की हम यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पे दक्कन पठार, अब दक्कन पठार पे दोस्तों अब बहुत ज्यादा, वैसे तो देखा जाए दोस्तों दक्कन पठार जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है वो भी देखेंगे। Deccan plateau is separated by the fault, a fracture in the rock along the uh, along which the rock been relatively replaced from the Chota Nagpur plateau. सीधी सी बात है दोस्तों, ये जो दक्कन के पठार है यहाँ से दोस्तों चट्टाने कुछ है, ठीक है, उसके नीचे वाले पार्ट को दोस्तों जो बांट दिया गया है छोटा नागपुर प्लेट्यू के अलावा। दोस्तों आप देखोगे छोटा नागपुर प्लेट्यू यहाँ पर है कॉर्नर पे, यहाँ पे सेंट्रल हाईलैंड मतलब वो मालवा वाला पार्ट है, फिर उसके नीचे दोस्तों जो पार्ट है ये है दक्कन का पठार। नर्मदा नदी ये दिख रही है दोस्तों, देख रहे हो नर्मदा नदी, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर क्या कहा गया, black soil area in the Deccan plateau is known as Deccan trap. ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। दक्कन ट्रैप किसे कहा जाता है? तो दोस्तों जो काली मिट्टी वाला जो क्षेत्रफल है कहां पे, दक्कन पठार में, उसको दक्कन ट्रैप कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? दक्कन ट्रैप कहते हैं। ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, हाँ जी याद रखेंगे। अब दोस्तों यहां पर इसको थोड़ा सा जूम करके देखेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ और पॉइंट भी देख लें, ठीक है, जिससे क्लियर हो जाए सारी चीजें। It is formed due to volcanic eruption. दोस्तों ये जो हमारा दक्कन पठार बना है ये just because of volcanic eruption से बना हुआ है। The soil is good for cotton, sugar cane cultivation. अच्छा दोस्तों एक बात बताइए, कॉटन हमने पढ़ा कि अभी गुजरात है, सुगर केन में दोस्तों अभी कौन दोस्तों उच्च पे है? जल्दी बताइए कौन सा राज्य उच्च पर है, मतलब फर्स्ट पोजीशन पर है भारत में, जल्दी से बताइए फटाफट से। यूपी कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, क्या यूपी है? शुभम भी यूपी कह रहे हैं, ओके। विजय कह रहे हैं सर महाराष्ट्र होगा, ओके, तो बाकी लोग यूपी के साथ जा रहे हैं। ऋषिकेश कह रहे हैं सर महाराष्ट्र होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं अब महाराष्ट्र आ चुका है यहां पर टॉप पर, ठीक है। पहले दोस्तों यूपी हुआ करता था, लेकिन अभी महाराष्ट्र में है, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो ये जो मिट्टी है ना दोस्तों, ये शुगर केन के लिए भी अच्छी है। दोस्तों यूपी में तो ब्लैक सॉइल उतनी नहीं ज्यादा पाई जाती है, मालवा प्लेट्यू वाला जो एरिया में आता है उसमें पाया जाता है। लेकिन अब मैं बता दूं, पहले दोस्तों ये यूपी में हुआ करता था शुगर केन सबसे ज्यादा, लेकिन अब महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलेगी। कॉटन गुजरात में। तो दोस्तों ये जो दोस्त यहां पर है चीज आपको दोस्तों सबसे ज्यादा मिलती है, ठीक है, हाँ जी बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर मैं यहां पे बात करूं, यहां पे भी दो भाग में है, ठीक है। जो हमारा दक्कन का पठार है ये दो भाग में है, कौन कौन सा है? वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट, मतलब पश्चिम घाटियां और यहां पे उत्तर घाटियां, नहीं उत्तर नहीं सर, तो फिर पूरब घाटियां, ठीक है। तो पश्चिम घाटियां और यहां पर दोस्तों कौन सी होगी, पूरब घाटियां, ठीक है। चलें आगे।
अब ये हमने दोस्तों पार्ट पढ़ लिया, थोड़ा सा मैप को जूम कर लेता हूं, फिर से एक बार आपको मैप ये ये दिखा देता हूं, ठीक है, जिससे आपको दोस्तों आगे चल के सारी चीजें क्लियर रहे। हाँ जी, बहुत ज्यादा जूम हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया दोस्तों। ये है नर्मदा नदी, दिख रही, अब तो क्लियर दिख रही होगी, अब इसको आप मना नहीं कर सकते हो, ठीक है। इन्होंने नर्मदा को नर्मदा लिखी दिया है, कोई बात नहीं, चलता है, ठीक है। फिर यहाँ पे दोस्तों आपको क्या मिल रहा है, दक्कन का पठार मिल रहा है। लेकिन दक्कन पठार कितने भाग में बांटा गया, दो भाग में। सर आपने कौन कौन से बताया, एक तो यहाँ पे दोस्तों पश्चिम घाटियां, वेस्टर्न घाट जिसको हम बोल रहे हैं, दूसरी कौन सी थी दोस्तों, पूरब की घाटियां, मतलब ईस्टर्न घाट। ये है दोस्तों, ये जो ब्लैक कलर की लाइन है ना, ये है, ठीक है, ये जहां पे मिलती है उसके बारे में भी पढ़ेंगे, नीलगिरी बोलते हैं, ठीक है, उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो ये बस मैप में दिखाना था, इससे ही क्लियर हो गया आपका, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, अगले सवाल के लिए बढ़ेंगे या अगले स्लाइड के लिए बढ़ेंगे। अगला स्लाइड दोस्तों आपके बारे में बात करता है, मतलब आपके बारे में मतलब वेस्टर्न घाट के बारे में बात करता है। वेस्टर्न घाट के बारे में बात करते हैं दोस्तों, पहला दोस्तों पॉइंट जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है कि सहाद्री किसे कहते हैं, तो वेस्टर्न घाट को ही दोस्तों सहाद्री कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, सहाद्री कहते हैं, ठीक है। ये कहां पर लाई करता है, तो दोस्तों ये पश्चिमी जो दोस्तों दक्षिण पठार का जो पश्चिमी वाला भाग है उसको कहते हैं डेक्कन सॉरी वेस्टर्न घाट। क्या दोस्तों, वेस्टर्न घाट कहा जाता है कौन सा, ये दोस्तों आपको अभी थोड़ा सा मैप भी जूम करके फिर इसको भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों जो हमारे दक्षिण पठार है उसका दक्षिणी वाला भाग जो है उसको हम कहते हैं यहां पर दोस्तों क्या, उसको कहते हैं पश्चिम घाटियां। चलिए ये तो हो गया। अब दोस्तों इसमें पूछा जाता है कि it runs parallel to the western coast, इसकी दोस्तों लेंथ कितनी है। जो हमारी दोस्तों पश्चिमी घाटी है वो सोलह सौ किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली रन करती है, आपके गुजरात वाले साइड से स्टार्ट होती है, केरला वाले साइड तक जाती है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे सोलह सौ किलोमीटर। The average elevation, मतलब इसकी ऑन एन एवरेज हाइट जो है दोस्तों आपको देखने को क्या मिलेगी, एक हजार मीटर देखने को मिलती है। अब आपको यहाँ पे दोस्तों कुछ पीक पॉइंट मिलेंगे, ठीक है। कौन कौन से पीक पॉइंट मिलेंगे दोस्तों, the famous peak in this area is Doddabetta. क्या है दोस्तों, डोडा किसकी पीक पॉइंट है, नीलगिरी की है। किसकी दोस्तों, नीलगिरी की है। दूसरी पीक पॉइंट क्या है दोस्तों, अनईमुडी। क्या दोस्तों, अनईमुडी। अनईमुडी किसकी दोस्तों, ये वेस्टर्न घाट की ही है, ठीक है, वेस्टर्न घाट की है, यहां पे लिख देता हूं वेस्टर्न घाट। दोस्तों एक है मकूर्ती। क्या है दोस्तों, मकूर्ती। ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, नोट डाउन करिए दोस्तों, होमवर्क नोट डाउन करिए, होमवर्क नोट डाउन करेंगे, ठीक है। दो होमवर्क अब तक मैं देख चुका हूं। एक दोस्तों आपको दिया था कि हिमालयन जो है वो भारत के कितने राज्य से जाता है, वो आपको लिखना है, ठीक है, क्यों, रिवीजन होने के लिए। दूसरा मकूर्ती जो है वो किसकी पीक पॉइंट है, ठीक है। ये तीन पीक पॉइंट जो है दोस्तों वो आपको सहाद्री में देखने को मिलेगी। सर सहाद्री, हाँ जी, पश्चिमी घाटी को हम सहाद्री कहते हैं, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। चलें आगे की तरफ, चलिए अगले तरफ बढ़ते दोस्तों यहाँ पे, लेकिन उसके पहले जूम कर लेते हैं, इसको जूम करके देख लेते हैं क्या क्या चीजें हमने यहाँ पे सीखी, ठीक है।
तो दोस्तों ये रही आपकी जूम करके थोड़ा सा, हाँ ठीक है। तो दोस्तों ये जो ग्रीन कलर का दिख रहा है ना, ये है पश्चिमी घाटियां। आपका दोस्तों जो मुंबई वाला एरिया, मतलब महाराष्ट्र वाला एरिया, उसके ऊपर दोस्तों ये जो गुजरात वाला एरिया, ये भी थोड़ा सा देखिए दोस्तों पार्ट आ रहा है गुजरात वाला एरिया, ठीक है। फिर उसके नीचे आओगे दोस्तों गोवा वाला एरिया, फिर ये पूरा दोस्तों चला गया है केरला तक, ठीक है। कहां तक चला गया है दोस्तों? केरला तक गया है, ठीक है, ये याद रखेगा। अब दोस्तों यहां पर आगे बढ़ेंगे, ये हो गया हमारी कौन सी पश्चिम घाटियां। अगला दोस्तों है हमारे लिए दोस्तों कुछ पॉइंट है, ठीक है, उसको ध्यान दे लेते पहले, ठीक है दोस्तों। दूसरे कुछ पॉइंट है, the highest peak in this region is Anamudi. Anamudi की आपसे दोस्तों पूछी जाती है कितनी हाइट है, तो दोस्तों ये पीक पॉइंट जो है दोस्तों वो है two six nine five metre, दो हजार छह सौ पंचानवे दोस्तों मीटर जो है इसकी हाइट है अनाईमुडी की। दोस्तों याद रखिएगा माउंट एवरेस्ट की कितनी थी? माउंट एवरेस्ट की eight eight four eight point eight six metre थी सर। अच्छा, के टू की कितनी थी दोस्तों? Eight six double one metre थी दोस्तों, ठीक है। फिर उसके बाद सर हमने कंचनजंगा की भी तो पढ़ी थी, हाँ sir eight five nine eight metre पढ़ी थी सर। अब अनाईमुडी की भी पढ़ लीजिए, टू सिक्स नाइन फाइव, क्या दोस्तों two six nine five important है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़े, चलिए। इसके अलावा दोस्तों आपको जो यहां पर कुछ देख लो क्या मिलेगा, Western Ghat are continuous and can be cross through the passes like Palghat, Talghat और भोरघाट। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जिस तरीके से दोस्तों आपने देखा था हिमालयन माउंटेन में जो एक रास्ता जोड़ती थी दो जगह को, उसको आप दर्रा कह रहे थे। सिमिलरली दोस्तों आपको यहां पर क्या मिलेंगी, घाट मिलेंगी, जिनको कहते हैं पाल घाट, थाल घाट और भोर घाट। कहां पर है? पश्चिमी घाटियों में है। कहा दोस्तों? पश्चिम घाटियों में, ये याद रखिएगा। अब दोस्तों वेस्टर्न कभी भी कोई भी नदी निकलती है ना दोस्तों, वो पहाड़ से, हिल से, रेंज से ही निकलती है, क्योंकि पानी के लिए बहाव चाहिए होता है। तो जब पहाड़ों से पानी निकलती है तो बहाव से बहती है, ठीक है। प्लेन में पानी का उद्गम नहीं होता, उद्गम हमेशा पहाड़ से होगा। तो दोस्तों ये वेस्टर्न घाट में कहीं ना कहीं कोई नदी का उद्गम होगा। हाँ जी, फेमस नदी गोदावरी, भीमा, कृष्णा। गोदावरी, भीमा, कृष्णा जो है फेमस नदियां हैं दोस्तों, किसकी? वेस्टर्न घाट की है, ठीक है, ये याद रखिएगा। Flow eastward while the river Tapti flows westward, ठीक है। ताप्ती जो है दोस्तों वो कहां की तरफ बहती है? वो पश्चिम की तरफ बहती है, बाकी दोस्तों पूरब की तरफ नदियां बहती हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों कुछ क्वेश्चंस हो गए, इसके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। हाँ जी चलिए, बहुत बढ़िया। यहाँ पे ऐश्वर्या, शिल्पी, हरियाणवी, सुप्रभा, बहुत बढ़िया। अगला दोस्तों आपके लिए स्लाइड ये रहा। हमने दोस्तों पश्चिम घाटियां देखी है, तो हमें दोस्तों पूरब की घाटियां भी देखनी होंगी, नहीं तो वो नाराज हो जाएगा। अब जब नाराज नहीं करना है तो दोस्तों कुछ पॉइंट देख लेते हैं इसके लिए, ठीक है। तो Eastern Ghats are discontinue low belt. Sir discontinue क्यों बोल रहे हो? क्योंकि दोस्तों ये टूटे भाग में है, कंटिन्यू भाग में नहीं है। यहाँ पे दोस्तों आपको भले ही कंटिन्यू दिख रही है, वो कुछ इस तरीके से दिखती है तीन भाग में, ठीक है, एक दो तीन, ठीक है, इसलिए इसको दोस्तों डिसकंटिन्यू लो बेल्ट कहा जाता है। इसकी दोस्तों ऑन एन एवरेज हाइट कितनी होती है? छह सौ मीटर। कितनी दोस्तों? छह सौ मीटर होती है, ठीक है। They run parallel to east coast from south of Mahanadi to the Nilgiri hills. देखिए दोस्तों महानदी यहां पे तो दोस्तों महानदी शायद नहीं दिख पा रही है, ठीक है। महानदी आपकी कुछ इस तरीके से जाती है, ठीक है, उड़ीसा से होते हुए जाती है, जहां पे दोस्तों महानदी में आपको क्या मिलेगा? हीराकुड बांध सबसे बड़ा बांध मिलेगा।
उधर से क्या कह रहा है, दक्षिण ऑफ महानदी, तो दक्षिण आ जाइए नीचे की तरफ, तो दक्षिण आने के लिए आपको यहां तरफ मूव करना पड़ेगा नीचे की तरफ। और क्या कह रहा है दोस्तों, कहां तक, नीलगिरी तक, नीलगिरी तक आ जाइए दोस्तों। नीचे मैंने बताया था जब आपको पश्चिम घाटियां और दोस्तों यहाँ पर पूरब की घाटियां मिलती हैं तो दोस्तों क्या कौन सा हिल बनता है, नीलगिरी हिल, जिसकी पीक पॉइंट क्या है, डोडा बेटा है, ठीक है। तो आपको दोस्तों यहां से यहां तक रन करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगी, यहाँ पे पूरब की घाटियां मिल जाएंगी। अब आता है क्वेश्चन कि सर पूरब की घाटियों का पीक पॉइंट, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ये दोस्तों एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसकी दोस्तों ऊंची चोटी है महेंद्रगिरी। क्या दोस्तों, महेंद्रगिरी जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी है। ये आपको कहां पे मिलता है ये आप बताएंगे, सबके कमेंट बॉक्स में देखता हूं अभी आंसर। एक हज़ार पाँच सौ एक मीटर जो है इसकी हाइट है। जल्दी से बताइए महेंद्रगिरी आपको कहां पर देखने को मिलेगी। यस मधुस्मिता, गोट, आ, डोडा बेटा नहीं, डोडा बेटा तो नीलगिरी की पीक पॉइंट है। ये दोस्तों किसकी पूछ रहा है, ये पूरब घाटी की पूछ रहा है, ठीक है। तमिलनाडु, तमिलनाडु कुछ कह रहे हैं, कुछ उड़ीसा। तो दोस्तों जितने तमिलनाडु, चलिए आज सब लोग चेक करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मुझे लग रहा था आप लोग आंसर कर दोगे लेकिन नहीं हो पाया है। कुछ लोगों ने सही आंसर दिया है लेकिन कुछ लोग अभी भी कंफ्यूज हैं। तो आंसर करेंगे कि महेंद्रगिरी जो है वो तो कहां पर है, तमिलनाडु में है या फिर उड़ीसा में, बहुत से लोग कंफ्यूजन है। हाँ अभी आंसर सही आ रहा है, देखिए कृष्णा का सही है, नेहा का सही है, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे अभी दोस्तों सही आंसर दे रहे हैं, तो इसमें कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है, तो इसको आंसर करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों हम लोग कुछ और पॉइंट देख लेते हैं। इसमें दोस्तों आपको कुछ फेमस हिल मिलेंगे, हिल स्टेशन या फेमस हिल कहूं, कौन कौन से, एक तो महेंद्रगिरी हिल मिलेगा, ठीक है, नीमयगिरी हिल, कौन से दोस्तों, नीमयगिरी हिल कहां पर है, उड़ीसा में। लीजिए सर आपने तो आंसर ही बता दिया, इस पॉइंट में तो आपको आंसर ही मिल गया कि महेंद्रगिरी हिल कहां पर है, वही तो बता रहा है सर उड़ीसा में है, मैंने नहीं बताया दोस्तों, पॉइंट बता दिया उड़ीसा, ठीक है, तो ये तो होमवर्क ही यहीं पर हो गया। चलिए और कौन सा दोस्तों, Nallamalai hill in southern of the Andhra Pradesh, Andhra Pradesh के दक्षिण पार्ट में जो है वो नल्लामलई हिल मिलेगा। कौन सा दोस्तों, नल्लामलई हिल। और दोस्तों कौन सी हिल मिलेगी यहां पर आपको मिलेगी कोलीमलई एंड पचमलई इन तमिलनाडु। क्या दोस्तों, कोलीमलई और पचमलई जो है दोस्तों वो कहां पर है, तमिलनाडु में है, ठीक है। तो दोस्तों आपको पता चल गया यहां पर कि जो हमारी पूरब घाटी है उसकी पीक पॉइंट है महेंद्रगिरी, जिसकी हाइट दोस्तों एक हज़ार पाँच सौ एक मीटर है, और वो दोस्तों कहां पर है, उड़ीसा में है। कहां पे दोस्तों, उड़ीसा में है। और दोस्तों हमने जब पढ़ा था कौन सी पश्चिम घाटी की पीक पॉइंट, तो वो थी अनईमुडी, और अनईमुडी की हाइट दोस्तों कितनी थी, two five nine six metre थी, ये याद रखेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे। लेकिन दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करेंगे जल्दी जल्दी से, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर अब आता है दोस्तों कि यहां पर भी कुछ फेमस रिवर है जो निकलती है यहां से, कौन कौन सी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। क्या दोस्तों, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी जो है यहां से निकलती हैं, ठीक है। एरिया is drain, निकलती नहीं, ड्रेन्ड, क्या लिखा है दोस्तों, ड्रेन्ड, not निकलती, उद्गम अलग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ड्रेन्ड कौन सी होती है, मतलब गिरती है यहाँ से, ठीक है। एक तो महानदी गिरती है, मैकाल रेंज से निकलती है। गोदावरी निकल रही थी कहां से, पश्चिम घाटी से, लेकिन गिर कहां पे रही है, ईस्टर्न घाटी पे, मतलब पूर्वी घाटी पे। कृष्णा नदी भी दोस्तों कहां से निकली थी, पश्चिम घाटी से निकली थी। और कावेरी भी दोस्तों पश्चिम घाटी का ही एक पार्ट है, कौन सा, ब्रह्मगिरी हिल, उधर से निकलती है, ठीक है। कहां से दोस्तों, ताल कावेरी, ब्रह्मगिरी हिल, यहाँ पे दोस्तों कर्नाटका से ये निकलती है और गिरती कहां पर है, ये दोस्तों पूर्वी घाटी में गिरती है, ठीक है। चलिए, नीलगिरी हिल ज्वाइन वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट, मैंने यही बताया था दोस्तों अभी आपको, जो पश्चिमी घाटियां होती हैं और जो पूरब की घाटियां होती हैं जहां पे मिलती हैं उसको हम कहते हैं यहाँ पे नीलगिरी। क्या कहते हैं दोस्तों, नीलगिरी। आगे बढ़े, चलिए बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब लेकिन उससे पहले यहाँ पे जूम करके एक बार देख लें, ठीक है, एक बार जूम करके यहाँ पे देख लेते हैं चीजों को, जिससे आपका क्लियर हो जाए सभी चीज। तो चलिए जूम कर लेते हैं दोस्तों। नल नल्लामलाई हिल दिख रहा है, कोंडापल्ली हिल दिख रहा है, ठीक है, दिखा कि नहीं दिखा दोस्तों? चलिए शायद दिख रहा होगा, अब कुछ कुछ कट रहा है क्या? नहीं, अब कट रहा नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए नल्लामलाई हिल, कोंडापल्ली हिल, ठीक है। फिर ऊपर की तरफ जाओगे तो दोस्तों ये महेंद्रगिरी दिख रहा है, महेंद्रगिरी, महेंद्रगिरी कहां पर है, उड़ीसा की तरफ में है, राइट। ये नल्लामलाई, कोंड, कोंडापल्ली, फिर नीचे की तरफ आओगे यहाँ पे दोस्तों लास्ट में नीलगिरी मिलता है। कहाँ पे नीलगिरी, इसमें नीलगिरी नहीं दिखाया है, लेकिन आखिरी में आपका क्या मिलता है, नीलगिरी मिलता है, ठीक है। क्लियर है दोस्तों, चलें आगे की तरफ। चलिए बढ़ेंगे अगले स्लाइड की तरफ। दोस्तों हम लोगों ने तीसरा पार्ट कंप्लीट कर लिया। पहला था नॉर्दर्न माउंटेन, कंप्लीट किया हमने। फिर उसके बाद था नॉर्दर्न प्लेन, कंप्लीट किया हमने। पेनिनसुलर प्लेट्यू कंप्लीट किया हमने, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे दोस्तों यहां पर कुछ क्वेश्चन पे। जल्दी से बताइए दोस्तों, यहां पे क्वेश्चन पूछा है the western part of the central highland is known as the, central highland का पश्चिमी भाग को किस रूप में जाना जाता है? मतलब Malwa plateau, Malta plateau, Deccan plateau और ईस्टर्न प्लेट्यू। हाँ, उन्नीस लाख रुपए के लिए <laughs> मालवा मालवा मालवा। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ लोग मालवा कह रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पे दोस्तों कह रहे हैं डक्कन का पठार होना चाहिए, लेकिन दोस्तों जवाब तो एक ही होगा, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन पता नहीं, सॉल्यूशन जो मिला तो क्वेश्चन क्या था पता नहीं। पर घबराइए मत दोस्तों, अपन यहाँ पर आंसर करेंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा मालवा प्लेट्यू, ठीक है। कौन सा, the western part of the central highland. मैंने आपको बताया था दोस्तों जब अपन ने, सॉरी यहाँ पे पेन, रुकिए एक मिनट, हाँ जी पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों हमने बात की थी, ये है भाई पेनिनसुलर वाला पार्ट, ये दोस्तों हो गया डेक्कन प्लेट्यू, ठीक है, जो ट्रायंगल शेप में था। इसके ऊपर था सेंट्रल हाईलैंड, क्या था, सेंट्रल हाईलैंड। सेंट्रल हाईलैंड में दोस्तों दो भाग थे, एक यहाँ पे दोस्तों पश्चिमी भाग था, यहाँ पे दोस्तों कौन सा था, पूर्वी भाग था। पूछा कौन सा है, western part of the central highland. तो भैया सेंट्रल हाईलैंड के पश्चिमी भाग तो यही है, इसको हमने क्या कहा था, मालवा कहा था, और इसको दोस्तों छोटा नागपुर प्लेट्यू कहा था। तो दोस्तों सही जवाब तो मालवा होना चाहिए, तो यहाँ पे हमने गलत क्यों कर दिया, ठीक है। इसलिए तो दोस्तों मैं मैप के थ्रू करवा रहा हूं कि आप जैसी क्वेश्चन आए ना तो एक इमेजिनेशन आना चाहिए कि हमने क्या पढ़ा था। सेंट्रल हाईलैंड बीच में पढ़ा था, उसका पश्चिमी भाग इधर है, उत्तरी भाग इधर है, पूर्वी भाग इधर है, फटाक से आंसर करो, ठीक है। क्योंकि देखिए ज्योग्राफी को रटना गुड, अच्छी चीज नहीं है, समझ के करोगे आंसर हो जाएगा। सिमिलरली अपन पॉलिटी भी करेंगे, ठीक है, हिस्ट्री भी करेंगे। हालांकि हमने दोस्तों यहाँ पे हिस्ट्री वाली क्लास एक बार की थी, अगर आप लोग डिमांड करेंगे कमेंट बॉक्स में अगर आप बताएंगे तो जरूर उस क्लास को किया जाएगा। सिर्फ डेमोक्रेसी में दोस्तों सिटीजन सबसे ऊपर होते हैं, दस तभी प्रियम्बल में हमारे कहा गया है we the people of India, और वी किसको दर्शाता है, सिटीजन ऑफ इंडिया, ठीक है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला दोस्तों आपके लिए सवाल ये रहा, ठीक है, सभी लोग आंसर करेंगे दोस्तों। यहाँ पे सवाल क्या पूछा है, the southern stretch of the western coast of the India is called. Bharat के पश्चिमी तट में दोस्तों दक्षिणी भाग को कहा जाता है कोंकण, कन्नड़ प्लेन, मालाबार कोस्ट और कोरोमंडल कोस्ट। जल्दी से बताइए। डी ऑप्शन कह रहे हैं कुछ लोग, ओके। रितिका कह रहे हैं सर मालाबार होना चाहिए, गोट कह रहे हैं सर कोरोमंडल, नेहा मालाबार के साथ, विकी मालाबार के साथ। चलिए दोस्तों देख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों किसकी बात कर रहा है, southern stretch of the western coast. हम यहां पर डायग्राम बनाते हैं, ठीक है, ये फिगर है, ये है दोस्तों वेस्टर्न घाट, ये है ईस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट में भी दोस्तों दक्षिणी वाला भाग बोल रहा है, ये तो दोस्तों उत्तर वाला भाग है, दक्षिणी वाला भाग ये नीचे वाला भाग है। तो जो दोस्तों मेरे को लगता है जितने लोग मालाबार कह रहे हैं ना उनका सही होगा, क्यों होगा देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर मालाबार क्यों है वो देख लेते हैं। तो दोस्तों जो हमारा ये जो हमारा पश्चिमी घाटी है ना, इसको तीन भाग में बांटा गया है। ऊपर वाला जो पार्ट है इसको हम कौन सा कहते हैं, कोंकण। क्या कहते हैं दोस्तों, कोंकण कहते हैं, कोंकण। और नीचे वाला क्या है, मालाबार। सर आपने तीन भाग बताया, बताए दो ही भाग। तो दोस्तों जो इसके बीच वाला भाग है उसको हम कहते हैं कन्नड़। क्या, क्या कहते हैं दोस्तों, कन्नड़ प्लेन है ना दोस्तों, कन्नड़। तो याद रखिए कन्नड़ वाला पार्ट है कन्नड़, ठीक है, याद रखेंगे। वेरी गुड नेहा, बहुत बढ़िया। सुप्रभा, विजय, शालिनी, ऐश्वर्या, कृष्णा, गोट, विक्की, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब जो है आपका वो जितने लोगों ने दोस्तों मालाबार कोस्ट कहा है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले स्लाइड की तरफ। अगला स्लाइड दोस्तों चौथे पार्ट में आ गए, छह भाग में से चौथे भाग में हम आ चुके हैं और जहां पर दोस्तों है the Indian desert. क्या है दोस्तों, the Indian desert मतलब मरुस्थल, ठीक है, मरुस्थल दोस्तों यहां पर है। और दोस्तों हम अगर बात करें मरुस्थल के बारे में कुछ पढ़ते हैं दोस्तों, इसको थार डेजर्ट कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है दोस्तों, थार डेजर्ट। और किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, ग्रेट इंडियन डेजर्ट। क्या दोस्तों, ग्रेट इंडियन डेजर्ट के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ग्रेट इंडियन डेजर्ट। अब आपसे सवाल पूछा जाता है दोस्तों, ये ग्रेट इंडियन डेजर्ट कहां पे मिलता है? लीजिए ये है भारत, ठीक है, यहां पे है दोस्तों क्या, ये है आपका जो लाइन खींची है ये है दोस्तों क्या है आपका, ये इंडियन डेजर्ट है। यहां पे कौन सा राज्य है सर, राजस्थान है। कौन सा दोस्तों, राजस्थान है। अब सबसे बड़ा सवाल उठता है दोस्तों कि राजस्थान का क्षेत्रफल सबसे ज्यादा है भारत के, अगर सारे राज्यों में से देखा जाए तो सबसे ज्यादा क्षेत्रफल जो है वो राजस्थान का है। लेकिन राजस्थान में रहने वाली जगह जो है वो बहुत कम है। क्यों? क्योंकि यहां पे है मरुस्थल, और मरुस्थल ने दोस्तों कितना प्रतिशत यहां पे दोस्तों क्षेत्रफल है, जल्दी से बताइए मरुस्थल का दोस्तों कितना क्षेत्रफल है यहाँ पे, सभी लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से, सभी लोग को बताना है कि कितना प्रतिशत जो है क्षेत्रफल यहां पे मरुस्थल ने घेर रखा है।
वेरी गुड मधुस्मिता, क्या बात है। सबसे पहले मधुस्मिता का आया। कुलदीप, मतलब आप अप्रोक्सीमेटली सेम है, ठीक है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। सत्तर प्रतिशत अप्रोक्सीमेटली दोस्तों, सेवेंटी परसेंट जो है दोस्तों यहाँ पे मरुस्थल ने जो है राजस्थान का जो क्षेत्रफल है वो घेर रखा है। सिर्फ तीस प्रतिशत जो है दोस्तों वहां पे मरुस्थल नहीं है, बाकी सत्तर प्रतिशत में आपको क्या दिखेगा, मरुस्थल देखने को मिलता है, ठीक है। तो सेवेंटी परसेंट यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब दोस्तों एक सवाल उठता है कि यहाँ पे मरुस्थल तो है, वहां पे एक फेमस सिटी है जैसलमेर। कौन सी दोस्तों? जैसलमेर। जैसलमेर में दोस्तों मरुस्थल कुछ इस तरीके से बिहेव करता है कि दोस्तों इसका निकनेम वहां से निकलता है। निकनेम जैसलमेर को क्या कहा जाता है? गोल्डन सिटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? गोल्डन सिटी, ठीक है। क्यों कहा जाता है, मैंने आपको इसका रीजन दिया था कि जैसलमेर में दोस्तों आपको क्या मिलेगी, मरुस्थल है, सैंड देखने को मिलती है, और जब धूप की किरणें इस पे पड़ती हैं तो ये जस्ट लाइक गोल्ड चमकता है। कैसे दोस्तों? गोल्ड, जैसे गोल्ड चमकते हैं ना, दूर से देखो तो स्वर्ण, तो वो उस तरीके से चमकता है, इसलिए दोस्तों इसको कहा जाता है गोल्डन सिटी, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़े, ठीक है, बहुत बढ़िया। Shikha, Krishna, Kuldeep, Lobzang very good, Vijaya Haryanvi very good. दोस्तों यहां पर ये याद रखिएगा। अब बात आती है दोस्तों यहां पर it is covered with sand dunes, ठीक है। ये जो है दोस्तों इस पूरा का पूरा दोस्तों किससे घिरा हुआ है, सैंड से घिरा हुआ है, ठीक है। और स्कैंटी वेजिटेशन, स्कैंटी वेजिटेशन कहे दोस्तों तो दोस्तों सूखी चीज, जैसे कि यहां पर कैक्टस, आपको कैक्टस प्लांट मिलेंगे। कैक्टस प्लांट मतलब आपको जितने थॉर्न वाले पेड़ होते हैं ना दोस्तों, थॉर्न बोले तो यहाँ पे दोस्तों आपके जो कांटेदार होते हैं, कांटेदार, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा दोस्तों? कांटेदार, जैसे कि कैक्टस एग्जाम्पल है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको कौन सी मिट्टी मिलेगी? शुष्क मिट्टी। कौन सी? एरिड, एरिड मिट्टी, ठीक है, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं शुष्क मिट्टी। इसलिए दोस्तों एरिड सॉइल रिसर्च सेंटर जो है वो राजस्थान में, लेकिन कौन से दोस्तों सिटी में है ये आप बताएंगे, जल्दी से बताइए। एरिड सॉइल रिसर्च सेंटर कहां पर है, सभी लोग बताएंगे। चलिए बताइए दोस्तों फटाफट से। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। हाँ विजया, जेरोफाइट कहा जाता है क्योंकि दोस्तों जो जेरोफाइट जो यहां पर सूखे में रह ले, है ना। जोधपुर, जोधपुर बहुत बढ़िया। सबसे पहले यहाँ पे सही जवाब दिया है ऋषिकेश ने, फिर ऐश्वर्या ने दिया है, नेहा बहुत बढ़िया, गोट, आ, सुनील बहुत बढ़िया, स्माइल वेरी गुड। दोस्तों जितने लोग यहाँ पे जोधपुर कह रहे हैं ना उनका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों? जोधपुर। जोधपुर में क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको मिलेगा एरिड सॉइल रिसर्च सेंटर देखने को मिलता है, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ और पॉइंट देख लेते हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले ये क्या हो गया, ठीक है ठीक है। तो दोस्तों यहां पर अगला जो पॉइंट है वो है दोस्तों the only large river is the Luni. दोस्तों जो यहां पर आपको देखने को मिलेगी आपकी सबसे बड़ी नदी जो है राजस्थान में, जो किससे होकर गुजरती मरुस्थल से, वो है लूनी रिवर। लेकिन दोस्तों लूनी रिवर कैसी हो चुकी है, विलुप्त हो चुकी है। कहा जाता है कि अब वो जमीन के अंदर बह रही है, ठीक है, विलुप्त हो गई, बाहर से नहीं दिखेगी, ऊपर से नहीं देखने को मिलती, राइट।
अब यहाँ पे दोस्तों क्या क्या देखने को मिलता है, semi circular sand dunes called barchans. दोस्तों जो आपको सेमी सर्कुलर ड्यून्स मिलते हैं किसके, आ, क्या बोलते हैं अपने सैंड के, उनको बरछन कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? बरछन कहा जाता है। ये कहां पर देखने को मिलता है? मेनली इंडो पाकिस्तान बॉर्डर पे, ठीक है। इंडो पाकिस्तान बॉर्डर पे देखोगे तो आपको सैंड का जो है वो एक सेमी सर्कुलर ड्यून मिलेगा, जिसको क्या कहते हैं? बरछन। क्या कहते हैं दोस्तों? बरछन कहते हैं। अच्छा दोस्तों, इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर को क्या कहा जाता है, जल्दी से बताइए। पाकिस्तान हमारा मित्र है, लेकिन बहुत खतरनाक वाला मित्र है, इतना खतरनाक कि हम भाई क्या ही बोले, ठीक है। इसलिए दोस्तों रेड, रेड भैया खतरनाक, रेड जो कलर है वो खतरनाक, और उसमें क्लिफ लगा दीजिए तो रेड क्लिफ है, ठीक है। कितना अब दोस्तों बॉर्डर शेयर करता है भारत? तो दोस्तों तीन हजार तीन सौ तेईस kilometre, three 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 two three kilometre ये दोस्तों यहां पे बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। कितना दोस्तों? तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर, ये हमें याद रखना है। चलिए तो दोस्तों यहां पर आपको क्या क्या देखने को मिला, एक तो दोस्तों अरावली रेंज। अब देखिए दोस्तों सवाल उठता है अरावली रेंज का दोस्तों पीक पॉइंट क्या है। हमने दोस्तों वेस्टर्न घाट का देखा, हमने ईस्टर्न घाट का देखा, हमने हिमालय के पीक पॉइंट देखे। अब आपको बताना है अरावली का पीक पॉइंट क्या है, जल्दी से बताइए, सभी लोग बताएंगे। यस वेरी गुड शिखा, बहुत बढ़िया। नेहा वेरी गुड। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? धूपगढ़ नहीं है ऋषिकेश, धूपगढ़ जो आप बता रहे हो ना वो सतपुड़ा का है, ठीक है, उस पर भी हम बात करेंगे। यस यहाँ पे गोट वेरी गुड, सुनील बहुत बढ़िया, अंजू, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर याद रखिएगा इसकी पीक पॉइंट है गुरु शिखर। क्या है दोस्तों? गुरु शिखर जो है इसकी दोस्तों ऊंची चोटी है सबसे। अब दोस्तों आपसे हाइट पूछ ली जाती है, आपने सबकी हाइट देखी, ठीक है, आपने महेंद्रगिरी की देखी, कितनी देखी? पंद्रह सौ एक मीटर देखी, बहुत बढ़िया, ठीक है। आपने दोस्तों किसकी देखी थी? अनईमुडी की देखी थी, दो हजार पांच सौ पंचानवे, ठीक है, मीटर अप्रोक्सीमेटली। अब दोस्तों वहीं पर अगर हम बात करते हैं अरावली हिल की जो पीक पॉइंट है गुरु शिखर, उसकी है दोस्तों सत्रह सौ बाईस मीटर। कितनी दोस्तों? एक हजार सात सौ बाईस या फिर कह देंगे सत्रह सौ बाईस मीटर है, ये याद रखना है। कहां पर है? राजस्थान में है, ठीक है। अरावली दोस्तों कहां से कहां तक है? थोड़ा सा दोस्तों गुजरात वाले पार्ट से स्टार्ट होती है, वैसे देखा जाए गुजरात वाले पार्ट से थोड़ा स्टार्ट होती है, कहां तक जाती है दोस्तों? दिल्ली तक चली जाती है। कहां तक? दिल्ली तक जाती है, ठीक है दोस्तों। अरावली रेंज पे ही दोस्तों एक हिल स्टेशन है जिसका नाम है माउंट आबू। क्या दोस्तों? माउंट आबू है। ये भी कहां पे दोस्तों? राजस्थान में ही है। और दोस्तों अरावली रेंज पर ही दोस्तों एक बहुत फेमस मंदिर है जिसका नाम है दिलवारा टेम्पल। क्या है दोस्तों? दिलवारा टेम्पल है। अब बताइए दोस्तों दिलवारा टेम्पल जो है ये कौन से धर्म का मंदिर है, जल्दी से बताइए किस धर्म का, और दोस्तों कौन से भगवान का मंदिर है वो भी आप बता सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जैन टेम्पल, अच्छा जैन टेम्पल तो आपने बता दिया, लेकिन कौन से दोस्तों जैन, यहाँ पे दोस्तों तीर्थंकर आपको पता है ना दोस्तों, जैन में कितने तीर्थंकर थे? चौबीस थे, लेकिन उन चौबीस तीर्थंकर में से एक तीर्थंकर को दोस्तों यहाँ पर स्थापित किया गया है, वो आपको बताना है, ठीक है। चलें आगे।
हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से क्या करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, ठीक है। हाँ जी, अगला दोस्तों आपके सामने ब्लैक पगोड़ा। ब्लैक पगोड़ा दोस्तों दिलवारा टेम्पल को नहीं कहते, ब्लैक पगोड़ा तो कोणार्क मंदिर को कहते हैं जो उड़ीसा में है ना, वो तो ध्यान रखिएगा, उसको कंफ्यूज मत होइएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले उसके अगले उस पर बढ़ेंगे, ठीक है, अगले स्लाइड पे बढ़ेंगे। अगला स्लाइड बात करता है दोस्तों यहाँ पे कोस्टल प्लेन के बारे में। अब हमने दोस्तों यहाँ पे छह में से चार को कवर कर लिया है, ठीक है। अब आ चुके हैं हम पांचवें नंबर पे। किस पे आ चुके हैं दोस्तों? पांचवें नंबर पे आ चुके हैं। और वो कौन सा है दोस्तों? कोस्टल प्लेन है। कोस्टल प्लेन क्या कहता है दोस्तों, यहाँ पे कुछ पॉइंट देखेंगे। Coastal plain runs amidst the peninsular plateau and the water bodies surrounding the country. दोस्तों ये प्लेन एक ऐसा प्लेन है जो एक दोस्तों लैंड के बीच में और दोस्तों पानी वाले एरिया के बीच का एरिया होता है। सर क्या बता रहे हो? यही बता रहा हूं दोस्तों जो लिखा है, ठीक है। क्या सर हमें नहीं समझ में आ रहा? कोई बात नहीं, दिखा देते इसको, मैप में दिखाते हैं। ये क्या हो गया इसको, कोई बात नहीं, यहीं से ले लेते हैं। हाँ जी, इसको जूम कर देता हूं मैं। दोस्तों आपको यहां पर एक लाइन दिख रही होगी ब्लैक कलर की। ब्लैक कलर की लाइन जो है वो है वेस्टर्न घाट। क्या दोस्तों? वेस्टर्न घाट। एक तरफ आपको दिख रहा है पानी वाला एरिया, समुद्री वाला एरिया, ठीक है। उसके बीच में दोस्तों एक एरिया दिख रहा है, ये जो पतला वाला एरिया है, टच नहीं करेंगे भाई, टच करेंगे तो ये मूव कर जाएगा, ठीक है। तो ये दोस्तों ये पतला वाला एरिया है ना, इसको हम कहते हैं कोस्टल प्लेन। क्या कहते हैं दोस्तों? कोस्टल प्लेन कहते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। सिमिलरली दोस्तों आप यहां पर देख पाओगे जो यहां पे दोस्तों ईस्टर्न प्लेन के और दोस्तों समुद्र के बीच वाला जो पतला वाला एरिया है, इसको भी हम कहते हैं कोस्टल प्लेन, ठीक है। ये वेस्टर्न कोस्ट प्लेन है क्योंकि पश्चिमी घाटी के पश्चिमी में है, और दोस्तों ये पूर्वी घाटी के पूरब में है, इसलिए इसको दोस्तों ईस्टर्न प्लेन कहा जाता है। क्या कहते हैं दोस्तों? ईस्टर्न प्लेन कहते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ठीक है। They are thin stretch of fertile land. दोस्तों ये भी फर्टाइल लैंड होंगे क्योंकि देखिए दोस्तों समुद्र और दोस्तों एक पहाड़ के बीच में, वेस्टर्न घाट और दोस्तों किसके बीच में है? ये समुद्र के बीच में है। सिमिलरली दोस्तों पूरब साइड में ईस्टर्न घाट और दोस्तों किसके बीच में है? बे ऑफ बंगाल के बीच में है। तो दोस्तों ये फर्टाइल लैंड है। कैसे दोस्तों? उपजाऊ जगह है, ठीक है। They can be classified into western coastal plain. मैंने आपको बताया था जो पश्चिम के पश्चिम की तरफ, पश्चिम घाटी के पश्चिम की तरफ वेस्टर्न प्लेन, ठीक है। पूर्वी घाटी के पूरब की तरफ आपको मिलेगा ईस्टर्न प्लेन, ठीक है, ये याद रखेंगे। चलें आगे। हाँ जी, तो दो भाग में ये बटा हुआ है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे अगले स्लाइड की तरफ। अब दोस्तों यहां पर आता है वेस्टर्न कोस्ट प्लेन। हमने दो अभी देखे कि दो भाग में है, एक तो पश्चिमी और एक कौन सी दोस्तों पूर्वी भाग में है, ठीक है। तो यहां पे सबसे पहले आता है दोस्तों it is sandwich between Western Ghat and the Arabian Sea. मैं आपके लिए दोस्तों जूम करके यहां पर बताने से पहले आपको यहां पर फिगर में बना के दिखा दूं।
ये यहाँ पे दोस्तों क्या है, ये रेड कलर की दोस्तों क्या है, रेड कलर की, रेड कलर की दोस्तों ये पश्चिम घाटी, ठीक है। ये कौन सी दोस्तों, यहां पर अगर हम बात करें अरेबियन सी, यही तो बोल रहा है दोस्तों कि यहाँ पे वेस्टर्न घाट जो है वो अरेबियन सी जो है एक तरीके से वेस्टर्न घाट और अरेबियन सी के बीच में है, वेस्टर्न प्लेन, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में ये दोस्तों ये ग्रीन वाला जो है ना दोस्तों, ये क्या है, कोस्टल प्लेन, ग्रीन जो है ये है कोस्टल प्लेन, ठीक है। तो ये दिख गया दोस्तों। यहां पे अगर हम बात करें दोस्तों, ये थिन है, ये सब ठीक है। The northern section of plain is called Konkan. जो इसका पूर्वी वाला भाग है, ये ऊपर वाला एरिया जो है, इसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, कोंकण कहते हैं। यही तो अभी हमने देखा था। The central section of the called as Kannada plain. दोस्तों ये जो सेंट्रल वाला भाग है, बीच वाला भाग, इसको हम कन्नड़ प्लेन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, कन्नड़ प्लेन। और दोस्तों जो दक्षिण भारत वाला पार्ट है उसको हम कहते हैं मालाबार कोस्ट। क्या कहते हैं दोस्तों, मालाबार कोस्ट कहते हैं, ठीक है। मतलब ये जो नीचे वाला पार्ट है दोस्तों, इसको कहा जाता है मालाबार कोस्ट, ठीक है। तो ये क्या हो गया दोस्तों, तीन भाग में हो गए। कौन कौन से, कोंकण, कन्नड़ और मालाबार, जो इससे पहले थोड़ा देर पहले हमने देखा था, हमने मैप में नहीं देखा था, इसमें मैप में दिखा दिया है, ठीक है। इसको मैं जूम करके दिखा देता हूं जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। जस्ट अ मिनट दोस्तों, ये रहा आप लोगों के लिए। अरे भाई क्या हो गया, हाँ जी जूम कर दिया है मैंने दोस्तों, अब शायद आप क्लियर देख पा रहे होगे। यहां पे भी देख सकते हो दोस्तों, कोस्टल वाला पार्ट, सॉरी कोंकण वाला पार्ट है, मालाबार वाला पार्ट है, और ये बीच वाला जो है वो कन्नड़ है, ठीक है। इसमें मेंशन नहीं है, लेकिन बीच वाला जो पार्ट है वो कन्नड़ है, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है। मैप में समझ में आ गया होगा I guess. चलिए, तो ये तो दोस्तों हमने बात कर ली किसकी, पश्चिमी की बात कर ली, वेस्टर्न कोस्टल प्लेन की बात की है अभी। लेकिन दोस्तों एक बच गया है ईस्टर्न कोस्टल प्लेन। कौन सा दोस्तों, ईस्टर्न कोस्टल प्लेन बच गया है, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों अगर हम बात करें ईस्टर्न कोस्टल प्लेन की, ईस्टर्न कोस्टल प्लेन देखते हैं, ठीक है। यहां पे दोस्तों आपके लिए आ चुका है eastern coastal plain, the plain between Eastern Ghat and the Bay of Bengal. चलिए सर क्या बता दिए, कोई बात नहीं दोस्तों। यहां पर आपको देखने को क्या मिलेगा, ये है दोस्तों आपके लिए पूर्वी घाटियां, ठीक है, जो मैंने आपकी लाइन खींची है पूर्वी घाटियां है। दूसरी तरफ दोस्तों आपको क्या मिलेगा, आपको यहां पर दोस्तों बॉब the builder करके दिखाएंगे, मतलब बे ऑफ बंगाल। क्या दोस्तों, बी ओ बी मतलब बे ऑफ बंगाल। हंसी मजाक की बातें अलग, लेकिन ये बे ऑफ बंगाल है। और दोस्तों बे ऑफ बंगाल और जो यहाँ पर दोस्तों हमारी पूर्वी घाटी के बीच वाली जो एरिया है, जो जो कलरफुल एरिया आपको दिख रही है, ठीक है, ये है दोस्तों कौन सी है, ईस्टर्न कोस्टल प्लेन है। यही इन्होंने कहा था कि सर ईस्टर्न घाट और बे ऑफ बंगाल के बीच में जो जगह है उसको कहा जाता है ईस्टर्न कोस्टल प्लेन। आगे बढ़े, चलिए तो दोस्तों ये आप याद रखेंगे। उसके बाद दोस्तों क्या है, they are broad fertile plain. दोस्तों अगर आप देखोगे, अगर आपकी जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन थी वो थोड़ी पतली थी, थिन थी, लेकिन एज कंपेयर टू यहाँ पे वेस्टर्न कोस्टल प्लेन ये थोड़ा सा मोटी है, ब्रॉड है। कैसी दोस्तों, मोटी दिख रही है, मोटी दिख रही है कि नहीं दिख रही है? पिछले वाले में देख लेते हैं, ये जो है ये पतली सी है, ठीक है यहाँ पे, और ये वाली जो है दोस्तों यहाँ पर आपको मोटी दिख रही है, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों यहां पर क्या आ रहा है, the northern part it is called the northern Circar. जिस तरीके से दोस्तों आपने वहां पर देखा था नॉर्थ वाले पार्ट को कोंकण कह रहे थे, बीच वाले को कन्नड़ कह रहे थे, नीचे वाले को क्या कह रहे थे, मालाबार। सिमिलरली दोस्तों यहां पर अगर आप नॉर्दर्न वाले पार्ट में चले आओगे तो चलिए नॉर्दर्न वाले पार्ट में जाते हैं, ऊपर वाले भाग में, तो दोस्तों ये नॉर्दर्न सिरकर, क्या दोस्तों नॉर्दर्न सिरकर, ठीक है। या फिर एंड सदर्न पार्ट को जो कहते हैं वो कोरोमंडल कोस्ट कहते हैं। नीचे तरफ आ गए दोस्तों कोरोमंडल कोस्ट कहते हैं, क्या है दोस्तों, कोरोमंडल कोस्ट कहते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अब दोस्तों यहां पर हमने बात की थी कि कुछ नदियां जो है यहां पर आके क्या होती है, ड्रेन होती है, ठीक है। उद्गम तो दोस्तों उनका पश्चिम घाट से होता है और दोस्तों यहां पर आके वो गिरती हैं। अब आपसे दोस्तों क्या एक क्वेश्चन पूछा गया था एस एस सी में, ये पूछा गया था कि बताइए डेक्कन प्लेट्यू का स्लोप जो है, डेक्कन प्लेट्यू का दक्षिणी जो पठारे हैं उनका दोस्तों स्लोप जो है वो किस डायरेक्शन में है, ईस्टवर्ड, वेस्टवर्ड, साउथवर्ड और नॉर्थवर्ड। जल्दी से बताइए दोस्तों किस तरफ है, फटाफट से बताएंगे किस तरफ है दोस्तों, जल्दी से बताइए। पुष्पेंद्र कह रहे हैं सर ईस्टवर्ड होना चाहिए, रॉकर कह रहे हैं सर ईस्टवर्ड होना चाहिए, देव कह रहे हैं सर ईस्टवर्ड होना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल दोस्तों जितने लोग ईस्टवर्ड कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। अगर दोस्तों ईस्टवर्ड इसका स्लोप नहीं होता तो बताइए पश्चिमी घाटी से नदी निकलने के बाद क्या वो दोस्तों पूरब की तरफ आती? नहीं आती। हमेशा दोस्तों हाई एनर्जी से लो एनर्जी पे ट्रांसफर होगी नहीं चीजें, लो एनर्जी से हाई एनर्जी पे थोड़ी होगी। तो हाई एनर्जी दोस्तों आप जब बहती है तो वहां से रहती है और फिर लो एनर्जी दोस्तों किस तरफ आएगी, प्लेन की तरफ आएगी, राइट। तो दोस्तों यहां पर सवाल जो था उसका दोस्तों सही जो जवाब था वो था ईस्टर्न ईस्टवर्ड, ठीक है। चले आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Extensive deltas has been formed by the river like Godavari. Godavari भी दोस्तों डेल्टा बनाती है, राइट। महानदी भी डेल्टा बनाती है, कृष्णा भी डेल्टा बनाती है और कावेरी भी डेल्टा बनाती है। दोस्तों कुल मिला के ये है कि जो पूरब की तरफ दोस्तों जाके नदी गिरती है वो दोस्तों क्या बनाती है, डेल्टा बनाती है। तो सर पश्चिम की तरफ बहने वाली क्या बनाती है, वो एस्चुरी बनाती है दोस्तों, वो डेल्टा नहीं बनाती है। ये अब आपसे ये भी सवाल पूछ लिया जाता है कई बार कि एस्चुरी कौन बनाती है, इन दिए हुए निम्नलिखित नदियों में से कौन दोस्तों यहाँ पर एस्चुरी बनाती है, वो पूछ लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिएगा सबसे बड़ी दोस्तों डेल्टा कौन सी है, सुंदरबन डेल्टा। कौन सा दोस्तों, सुंदरबन डेल्टा है, ठीक है। सुंदरबन डेल्टा को दोस्तों किस नाम से जानते हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा। क्या दोस्तों, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा कहा जाता है, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, ये आपसे सवाल। अभी दोस्तों आज हम लोग यहाँ पर physical geography कर रहे हैं, फिजियोग्राफिकल डिवीजन ऑफ इंडिया कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों नदियों पे भी हम करेंगे, एक दोस्तों क्लास पूरी नदी पे करेंगे, एक क्लास दोस्तों हम लोग यहाँ पे ट्राइबल पे करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों हर एक पार्ट को यहाँ पर करते हुए चलेंगे। पॉलिटी में दोस्तों सिमिलरली इस तरीके से करेंगे और सिमिलरली हिस्ट्री में भी करेंगे, ठीक है। लेकिन वो आपकी डिमांड पर, मैंने आपको बताया अगर आप कमेंट करोगे मैनेजमेंट देखेगा और तभी आपके लिए वो क्लासेस रखेगा, ठीक है। अब देखिए लेक चिल्का, लेक चिल्का दोस्तों, ठीक है, is an important lake on this coast. सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों लेक चिल्का, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी देख लेते हैं। लेक चिल्का है कहां पे दोस्तों, सबसे पहले तो उड़ीसा में, अब दोस्तों रेलवे में आपसे क्वेश्चन इससे पूछा गया था, ठीक है। रेलवे में क्या पूछा गया था दोस्तों, सबसे बड़े खारे पानी की झील भारत में कौन सी है? तो सबने लगा के आ गए लेक चिल्का, लेकिन वो उसमें पूछा था कि लेक चिल्का कहां पर है, ठीक है। सबसे बड़े खारे पानी की झील लेक चिल्का कहां पर है? तो उड़ीसा में है, यहां पर उड़ीसा आपका आंसर हो जाता। अब उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों कि ये सबसे पहला वेटलैंड है भारत का। अगर दोस्तों सबसे पहले वेटलैंड की बात करूं तो दोस्तों वो कौन सा है, यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा लेक चिल्का। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि वेटलैंड कितने हैं भारत में? तो दोस्तों पहले चौसठ थे, लेकिन इस साल ग्यारह ऐड हो गए दो हज़ार बाईस में। तो दोस्तों चौसठ प्लस ग्यारह, मेरी दोस्तों गणित कमजोर है, फटाफट बताइए क्या पचहत्तर होता है या फिर नहीं होता है? अगर होता है तो इसका मतलब है कि मैथ्स हमारी अच्छी चल रही है, इतने जोड़ घटाव से तो कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। अच्छी करनी पड़ेगी, अच्छी खासी मैथ्स करनी पड़ेगी। लेकिन सी जी एल में इस बार हेल्प मिलेगी, क्योंकि टीयर टू में जो दोस्तों यहाँ पे मैथ्स में क्वेश्चन आते थे सौ दो सौ नंबर का, लेकिन इस बार हो गया है कम, ठीक है। सिमिलरली इंग्लिश जो आता था दोस्तों यहाँ पे सौ क्वेश्चन, अब वो हो चुके हैं पैंतालीस। जी के यहां पर आपके लिए हेल्प करेगी, कंप्यूटर हेल्प करेगी और साथ में दोस्तों हेल्प करेगी रीजनिंग आपको टीयर टू में, सी जी एल की बात कर रहा हूं, है ना। तो दोस्तों यहां पर ये याद रखिएगा, अभी पचहत्तर हो गए हैं। सबसे बड़ा दोस्तों अगर मैं बात करूं वेटलैंड जो है वो भारत का है, कौन सा दोस्तों? सुंदरबन, ठीक है। दोस्तों अगर बात करूं सबसे छोटा तो रेणुका, क्या दोस्तों रेणुका, दोस्तों लड़की के नाम की बात नहीं कर रहा हूं दोस्तों, रेणुका झील है, ठीक है, रेणुका लेक, ठीक है। नहीं तो आपको सर ये तो किसी गर्ल का नाम है, गर्ल का नाम भी हो सकता है रेणुका, ठीक है। तो दोस्तों ये याद रखिएगा रेणुका कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। रेणुका लेक हिमाचल प्रदेश में, रेणुका तो कहीं भी हो सकती है। चलिए आगे बढ़े अगले सवाल पे। बहुत बढ़िया विजया, अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, ठीक है, मतलब अगला स्लाइड आपके लिए ये रहा, लास्ट स्लाइड दोस्तों जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन सा दोस्तों? Island, the island. विश्व की सबसे बड़ी आइलैंड कौन सी है वो पहले आप बताइए। विश्व की सबसे बड़ी island, largest island in the world कौन सी है दोस्तों? फटाफट से बताएंगे सभी लोग। अंडमान, अंडमान कैसे हो सकता है दोस्तों? यस जोकर, रितिका, विकी, क्या बात है, बहुत बढ़िया दोस्तों। जितने लोग ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं है दोस्तों, ठीक है, ग्रीनलैंड जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो गया दोस्तों? ग्रीनलैंड जो है वो सही जवाब हो जाएगा। अब ये हमने बात की किसकी दोस्तों? विश्व की बात की, राइट, ये वर्ल्ड की बात की, यहां पे लिख देता हूं विश्व, वर्ल्ड। इंडिया की अगर हम बात करें दोस्तों, इंडिया के सबसे बड़े दोस्तों अगर आइलैंड की बात की जाए तो वो कौन सी है, जल्दी से बताइए इंडिया की, फटाफट बताइए। Andaman, very good rocker, Vicky, बहुत बढ़िया। जितने लोग दोस्तों अंडमान निकोबार करें उनका करेक्ट आंसर है। अब सवाल आपके माइंड में आता होगा सर आइलैंड क्या है, ठीक है। कई बार आपने देखा होगा कि बड़े बड़े जो एक्टर एक्ट्रेस होते हैं उन्होंने आइलैंड ही खरीद लेते हैं, ठीक है। तो आइलैंड जो होता है दोस्तों वो एक स्मॉल लैंडमास होता है, ठीक है, स्मॉल लैंडमास होता है, ठीक है। ये जमीन है, छोटी सी जमीन है। अब छोटी इसका मतलब ये नहीं कि एकदम छोटी सी होगी, ठीक है। चारों तरफ से पानियों से घिरी होती है, उसको हम लोग कहते हैं आइलैंड। क्या कहते हैं दोस्तों? आइलैंड कहते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। क्या कहते हैं दोस्तों? आइलैंड कहते हैं, ठीक है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं जो यहां पर लिखा हुआ है दोस्तों, there are two zero four island in Bay of Bengal. दोस्तों दो सौ चार तो जो आपको गिन सकते हैं, लेकिन बे खुद अंडमान एंड निकोबार दोस्तों पांच सौ बहत्तर आइलैंड से बना हुआ है, खुद अंडमान एंड निकोबार पांच सौ बहत्तर से, ठीक है। जो मेन आपके दोस्तों जो हैं वो दो हजार दो सौ चार हैं, ठीक है। छोटे छोटे तो बहुत सारे होंगे, ठीक है, गिने भी नहीं होंगे, पता नहीं गिने कि नहीं गिने, ठीक है, गिने ही होंगे वैसे तो, ठीक है, ये याद रखिएगा। Called Andaman and Nicobar island, ठीक है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। दूसरा है दोस्तों यहाँ पर तिरालीस आइलैंड इन अरेबियन सी, जो आपको तिरालीस मेन आइलैंड मिलेंगे यहाँ पे अरेबियन सी में दोस्तों, उसको कहा जाता है लक्षद्वीप। हालांकि लक्षद्वीप कितने से बना हुआ है? छत्तीस आइलैंड से बना हुआ है, लेकिन वहां पे जो मेन पूरा दिया है उसको हम लोग लक्षद्वीप आइलैंड के नाम से ही बोल देते हैं, ठीक है। वो मैप में भी देखेंगे। The Andaman and Nicobar island extend from north to south in Bay of Bengal. दोस्तों यहाँ पे पूरब सॉरी उत्तर से दक्षिण तरफ फैला हुआ दोस्तों यहाँ पर क्या है, एक आइलैंड है जिसको हम कहते हैं अंडमान एंड निकोबार। अंडमान एंड निकोबार को दोस्तों कौन सा चैनल अलग करता है, फटाफट से सभी लोग बताएंगे दोस्तों, जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सा चैनल अलग करता है, सभी सभी बताएंगे दोस्तों फटाफट से। हाँ वेरी गुड देव, बिल्कुल सही कह रहे हैं, आर्कियोपेलगो, जो छोटे छोटे आइलैंड से बनते हैं ना दोस्तों उनको आर्कियोपेलगो कहते हैं, बिल्कुल सही बता रहे देव, वेरी गुड। यहां पे दोस्तों very good ten degree channel, क्या दोस्तों दस डिग्री चैनल होगा, क्या होगा तो दस डिग्री चैनल जो है इसको अलग करता है, ठीक है। अब यहां पे क्या दिया दोस्तों, they are bigger in size and active volcano is located in the Barren Island, ठीक है दोस्तों। जो एक्टिव वॉल्केनो है ना दोस्तों वो कहां पर है दोस्तों, उसको हम कहते हैं बैरन आइलैंड, ठीक है। Andaman Nicobar group of island में ही दोस्तों ये मौजूद है, कौन सा, बैरन आइलैंड, याद रखेंगे, एक्टिव वॉल्केनो। अब दोस्तों सवाल आता है कि यहाँ पे पीक पॉइंट कौन सी है, भैया एक पीक पॉइंट भी है अंडमान निकोबार में, जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सी है, फटाफट से बताइए दोस्तों कौन सी है, देखते हैं कितने लोगों के यहाँ पे पता है। यहाँ पे पीक पॉइंट कौन सी हुई, वेरी गुड विकी, क्या बात है, रॉकर बहुत बढ़िया, नेहा, शिखा, विश्वजीत बहुत बढ़िया। दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए कि सैडल पीक, उनका सही जवाब होगा। क्या होगा दोस्तों, सैडल पीक यहां पर दोस्तों क्या है, सबसे ज्यादा बड़ी है या सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, ठीक है, ये याद रखेंगे सैडल पीक। ये तो दोस्तों हमने बात की अंडमान एंड निकोबार की, ठीक है, किसकी दोस्तों, अंडमान और निकोबार की। अंडमान निकोबार में दोस्तों एक बहुत खतरनाक जनजाति है, उसके बारे में मैंने आपको बताया था, कुछ साल पहले न्यूज में भी थी। क्यों? क्योंकि वहां पर एक अंग्रेज गया था और उसकी वहां पर हत्या कर दी गई थी उन जनजाति के द्वारा। वो कौन सी दोस्तों ट्राइब है वो आप बताएंगे, जल्दी से फटाफट बताइए कौन सी जनजाति है। वेरी गुड, यहाँ पे नेहा बहुत बढ़िया, देव बहुत बढ़िया, आ, शालिनी हाँ ठीक जा रहे हो, विक्की बहुत बढ़िया, सेंटिनलीज वेरी गुड रितिका। यहाँ पे क्या दोस्तों सेंटिनलीज जो जनजाति है दोस्तों उनको याद रखिएगा। हालांकि दोस्तों भारत सरकार ने मना कर रखा है, भारत सरकार ने यहाँ पे दोस्तों जाने को अलाउ नहीं किया, बट कई क्या होता है ना, कुछ लोगों को होती है <laughs> प्रॉब्लम होती है, ठीक है, तो वो जाना पसंद करते हैं, तो गए और फिर वहां पे दोस्तों उनके द्वारा जनजातियों के द्वारा मारा गया, ठीक है, तो याद रखिएगा सेंटिनलीज दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये सारा चीज आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, इसलिए इसको याद रखना है। चलें आगे की तरफ, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अच्छा लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको पूछना चाहता हूं, एक और सवाल आ गया। अंडमान एंड निकोबार में ही दोस्तों कुछ समय पहले दोस्तों कुछ आइलैंड के नाम बदले गए, कुछ का शहीद आइलैंड कर दिया गया, कुछ का कुछ कर दिया गया, तो तीन आइलैंड मेन निकल कर आए थे। उन तीन आइलैंड का दोस्तों आपको नाम बताना है, होमवर्क के तौर पे लिख लीजिए। तीसरा होमवर्क है ना दोस्तों, ये तीसरा होमवर्क है ना। चलिए तीन होमवर्क, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आप बोलोगे लवलॉक आइलैंड था, आप बोलोगे कुछ और, तो इससे अच्छा है कि होमवर्क लिख लीजिए, ठीक है, होमवर्क लिख लेंगे फटाफट से, होमवर्क लिख लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ बहुत बढ़िया, यहाँ पे रॉकर बता भी रहे हैं, नेहा भी बता रहे हैं, लेकिन दोस्तों वो आपको क्या करना है, वो आपको होमवर्क है दोस्तों, ठीक है, होमवर्क है। आगे बढ़े, अभी ओ हो हो नहीं हो रहा है दोस्तों, अभी तो टाइम है, दस बजे तक क्लास चलेगी अपनी, ठीक है। अभी तो मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा पूरे क्वेश्चंस की, टेंशन मत लीजिए, अभी तो थ्योरी ही की हमने। अगला दोस्तों बात आता है अंडमान निकोबार का मैप देख लेते हैं। चलिए अंडमान निकोबार का मैप देख लेते हैं। जूम करने की जरूरत है क्या दोस्तों? I guess दिख रहा होगा आपको, अगर जूम करना है तो बता दीजिएगा, जूम भी कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी, ये देखिए दोस्तों, ये है अपना भारत, प्यारा भारत, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें, इस तरफ आपको क्या मिल रहा है दोस्तों, पश्चिम की तरफ अरेबियन सी, इस तरफ मिल रही है बे ऑफ बंगाल। देखिए अरेबियन सी की तरफ में जो आइलैंड मिल रहे हैं, ठीक है, उनको नाम क्या दिया गया है, जस्ट अ मिनट, उनको नाम क्या दिया गया दोस्तों, लक्षद्वीप। क्या दिया गया दोस्तों, लक्षद्वीप दिया गया है। जो दोस्तों बे ऑफ बंगाल की तरफ में वो अंडमान निकोबार है। अभी हम किसके बारे में पढ़ रहे थे, अंडमान निकोबार में, तो अंडमान निकोबार को जूम कर लेते हैं। जूम कर लिया दोस्तों, ठीक है, जूम कर लिया। जूम करते ही क्या दिखा दोस्तों, यह है नॉर्थ अंडमान, यह है मिडिल अंडमान, यह है दोस्तों लोअर अंडमान, और इसकी कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर। क्या दोस्तों अंडमान की कैपिटल क्या है, मैं यहाँ पे बड़े से लिख देता हूं जिससे आपको यहाँ पे याद रहे, पोर्ट ब्लेयर, ठीक है, इसकी कैपिटल है। बहुत बढ़िया। पोर्ट ब्लेयर कहां पे देखने को मिल रहा है, अंडमान वाले पार्ट में देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे टेन डिग्री चैनल, ये देखिए टेन डिग्री चैनल दिख रहा है दोस्तों। मैंने वही तो पूछा था कि अंडमान और निकोबार को कौन अलग करता है, तो दोस्तों यहाँ पे टेन डिग्री लिखा हुआ है, नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे मैं लिख दूं, नहीं लिख रहा हूं, ठीक है, जूम करके दिखा दूंगा, ठीक है। फिर इसके बाद दोस्तों नीचे तरफ है निकोबार, कार निकोबार, ठीक है, तरासा, कच्छकल, लिटिल निकोबार, ग्रेट निकोबार। तो मेन आप याद रखिएगा यहाँ पे कार निकोबार, फिर उसके बाद दोस्तों लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार, ये आपको याद रखने हैं, ठीक है, ये आपको निकोबार आइलैंड में है। तो दोस्तों लगभग कहा जाता है पांच सौ बहत्तर ऐसे छोटे छोटे आइलैंड से मिलकर बनी हुई है, ठीक है, ये याद रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए वेरी गुड डेक्स्टर, क्या बात है, ठीक है। तो दोस्तों ये सारा कुछ आपने यहाँ पे समझ लिया। अब मैं जूम करके दिखा देता हूं, ठीक है, क्योंकि जूम में आपको थोड़ा सा क्लियर दिखेगा। चलिए, ओहो ये क्या हो गया भाई, जूम हो गया, हाँ जी जूम हो गया, दिख गया दोस्तों। अंडमान को दिख रहा होगा, अब आ, आप तो आराम से दिख रहा होगा। टेन डिग्री नहीं दिख रहा कोई बात नहीं, दस डिग्री भी दिखाएंगे उसको, जब तक नहीं दिखेगा तब तक दिखाएंगे। टेन डिग्री भी दिख रहा होगा, टेन डिग्री चैनल है ये, ठीक है, टेन डिग्री चैनल। आगे बढ़े, हाँ जी चलिए आगे बढ़ेंगे, दिख गया मैप में। अगला स्लाइड पे बढ़ते दोस्तों, अगले स्लाइड पे, और अगली स्लाइड बात करती है यहाँ पर किसकी, वो बात करती है लक्षद्वीप आइलैंड की। किसकी बात करती है दोस्तों? लक्षद्वीप आइलैंड की बात करती है। अब दोस्तों लक्षद्वीप आइलैंड जो है वो कहां पर लोकेट है? मालाबार कोस्ट में। कहां पर है दोस्तों? मालाबार कोस्ट में ना, हमने पढ़ा था ना दोस्तों, जो नीचे की तरफ कोस्ट है पश्चिमी घाटी की, उसको हम मालाबार कहते हैं, ठीक है। तो Malabar coast of Kerala in Arabian Sea. अच्छा दोस्तों एक सवाल और याद आ गया यहां पर, बहुत अच्छा सवाल है वो, जस्ट अ मिनट। दोस्तों केरला में एक सिटी है जिसका नाम है कोची, इसको दोस्तों किस निकनेम से जाना जाता है ये बताइए। कोची को किस निकनेम से जानते हैं, फटाफट से बताएंगे, फटाफट से बताइए दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा। कोची तो है लेकिन उसको दोस्तों किस निकनेम से जानते हैं? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए, यस बहुत बढ़िया, सबसे पहले आंसर दिया है देव कुमार ने, very good Dev Kumar, Vijay, Aishwarya, Vicky, Joker, Aniket, क्या बात है, फिर तो सभी ने आंसर दे दिया, very good. Queen of Arabian Sea के नाम से जानी जाती है दोस्तों, क्या नाम से दोस्तों? क्वीन ऑफ अरेबियन सी के नाम से जानी जाती है, ठीक है दोस्तों। ये बहुत फेमस सिटी है, कहां पे? केरला में है। और दोस्तों यहाँ का जो सबसे कोची जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, क्या दोस्तों कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, वो दोस्तों भारत का सबसे पहला दोस्तों सोलर, पूरा सोलर पे चलने वाला दोस्तों क्या है यहाँ पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। किस पे दोस्तों? सौर ऊर्जा पे, ठीक है, सोलर एनर्जी पे, तो ये याद रखेंगे। चलें आगे, हाँ जी बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये चीजें याद रखनी है। अब दूसरा पॉइंट दोस्तों क्या कहता है, they cover an area of thirty two kilometre square. दोस्तों जो लक्षद्वीप है वो दोस्तों सबसे छोटा स्मॉलेस्ट आइलैंड, बड़ा किस कौन सा था दोस्तों हमारे भारत देश का, वो था अंडमान निकोबार। सबसे छोटा कौन सा है? लक्षद्वीप भैया है, ठीक है, छोटे भाई हैं ये, स्मॉलेस्ट आइलैंड ऑफ इंडिया, ठीक है, ये याद रखेगा। अब ये कितना एरिया कवर करता है, ये सवाल आपसे पूछा गया था, है ना, ये सवाल एग्जाम में पूछा गया था एस एस सी में कि भैया कितना एरिया कवर करता है। अगर आपने डीप जाके पढ़ा होगा तो आप आंसर कर दोगे, नहीं तो अगर आपने ये पढ़ा है सबसे छोटा लक्षद्वीप है लेकिन क्षेत्रफल कितना है नहीं पता होगा तो आप आंसर नहीं दे पाओगे वहां पे, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, thirty two square kilometre answer होगा। इसकी कैपिटल क्या है दोस्तों? कारावत्ती है। जिस तरीके से दोस्तों अंडमान निकोबार की पोर्ट ब्लेयर थी, उसी तरीके से लक्षद्वीप की जो कैपिटल है वो कारावत्ती है। तो दो सवाल दोस्तों आपके यहीं से बन जाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर आता है these island are form by the coral. दोस्तों यहाँ पे कोरल, ये कोरल से बना हुआ है, ठीक है, इसलिए दोस्तों इसको कहा जाता है कोरल आइलैंड। लक्षद्वीप को क्या कहते हैं दोस्तों हम लोग? कोरल आइलैंड के नाम से जानते हैं। किस नाम से दोस्तों? कोरल आइलैंड के नाम से जानते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया।
अब दोस्तों एक सवाल आता है कि कोरल आइलैंड दोस्तों क्या हमारे लिए अच्छा है? जी हाँ, बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि जहां पे भी दोस्तों कोरल पाए जाएंगे वहां पे फ्लोरा और फोना, मतलब वहां पे दोस्तों आपको जो वन वाला पार्ट है जहां पे जानवर और दोस्तों आपको पेड़ बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। और ऐसा नहीं सिर्फ देखने को मिलते हैं, यहाँ पे वैरायटी मिलती है। जैसे आप देखिए नीम के पेड़, आम के पेड़ मिले, लेकिन आम के पेड़ में भी अब अगर आपको वैरायटी मिलने लगे, नीम के पेड़ में भी आपको वैरायटी मिलने लगे, तो दोस्तों फ्लोरा और फोना जो है दोस्तों वहां पर बहुत अच्छा होता है कोरल में, ये याद रखेंगे, ठीक है। तो इसलिए इसको दोस्तों क्या कहते हैं, कोरल आइलैंड भी कहा जाता है। किसको? लक्षद्वीप को, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। हाँ जी, यहाँ पे सभी का आंसर आ गया, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले सवाल के लिए। बहुत बढ़िया, सभी का यहाँ पे सही जवाब है। अब दोस्तों हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा। दोस्तों हमने यहां पर, सॉरी, जब हम शुरुआत कर रहे थे तब आपने दोस्तों मैप देखा था भारत का, ठीक है, यहां पे भी है। हमने दोस्तों इसकी लेंथ पढ़ी थी, इसकी भी लेंथ पढ़ी थी, लेकिन दोस्तों मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि सबसे सबसे दक्षिणी वाला जो पॉइंट है, दक्षिणी वाला, दक्षिण भारत का जो सबसे नीचे वाला पॉइंट है दोस्तों, उसको किस नाम जानते हैं? वो फटाफट से बताएंगे आप लोग। और नॉर्थ वाले पॉइंट को किस नाम से जानते हैं? मुझे पता है ये आपने क्लास में कई बार किया है, आप लोगों को भी याद होगा, जल्दी से बताइए। ठीक है, वेरी गुड। विकी ने सबसे पहले आंसर दिया है, फिर प्रताप ने दिया है, फिर ऐश्वर्या ने दिया है, फिर डेक्स्टर ने। क्या बात है रॉकर, बहुत बढ़िया। इंदिरा पॉइंट क्या कहते हैं दोस्तों? ये साउथ वाले को अगर हम कहेंगे इंदिरा पॉइंट, क्या कहेंगे दोस्तों? इंदिरा पॉइंट कहेंगे, ठीक है। वो कहां पर आएगा? अंडमान एंड निकोबार में आता है ना दोस्तों, ये सब निकोबार आइलैंड में, जिस निकोबार का सबसे नीचे वाला पार्ट है। इंदिरा पॉइंट को, ठीक है, ये तो ठीक है। अब दोस्तों उत्तरी पार्ट को क्या बोलते हैं, जल्दी से बताइए, उत्तरी पॉइंट को क्या कहा जाता है? हाँ, जोकर ने शायद सबसे पहले बता दिया उत्तरी भाग वाला, बहुत बढ़िया जोकर। नहीं अच्छा, उससे पहले रितिका ने बताया था, वेरी गुड रितिका, ठीक है। यस कृष्णा, बिल्कुल किबूथू जो आप बता रहे हो बिल्कुल ईस्ट में है। क्या बात है, आज तो यहाँ पे सब तैयार होके आए कि कोई भी क्वेश्चन आ जाए बस हमको तो सीधा सीधा तलवार मार देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो ऊपर वाला पॉइंट है इसको हम लोग कहते हैं इंदिरा कोल। क्या कहते हैं दोस्तों? इंदिरा कोल कहते हैं। अच्छा दोस्तों, इंदिरा पॉइंट जो है उसको किसी और नाम से भी जानते हैं क्या? जल्दी से बताइए। ए, मुझे कहीं कहीं याद आ रहा है शायद पी से उसका नाम है, तो ये मैं आपको होमवर्क दूंगा, ठीक है। मैं आपको हिंट दे चुका हूं, ठीक है, शायद पी से कुछ नाम बोलते हैं शायद, ठीक है, वो आपको बताना है क्या बोलते हैं। चलें आगे। हाँ रितिका बता रही है, लेकिन अभी वो शायद थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, बाकी हाँ मैं समझ गया आपकी फीलिंग, हाँ भाई आप ये बताना चाह रहे हो जो आंसर वो आप सही बताना चाह रहे हो, ठीक है। और कोई बताना चाह रहा है? और ठीक है, हाँ कृष्णा ने भी सही बताया, कृष्णा बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये दोस्तों होमवर्क रहेगा, चौथा होमवर्क है दोस्तों। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको होमवर्क मिल रहे हैं दोस्तों, जिससे आपका रिवाइज हो सके, ठीक है, रिवाइज हो सके। तो जितने लोग यहाँ पर ये चीजें बता रहे हैं, और दोस्तों ये तो आपने बता दिया कि ईस्ट वाला पार्ट तो किबुथू है, ठीक है, क्या है दोस्तों, किबुथू है, ठीक है। अब आपने दोस्तों पश्चिम वाला भाग तो बताया ही नहीं, पश्चिम वाला, इसको भी होमवर्क लेना चाहेंगे क्या? चलिए पश्चिम वाला भाग भी लिख लीजिए, ठीक है। किबुथू तो आपने बता दिया कि हाँ क्या है दोस्तों, ये पूरब, सॉरी पूरब वाले भाग का है, पश्चिम वाले भाग को आपको बताना है। चलें आगे। रॉकर ठीक है, बहुत बढ़िया, आज क्या बात है, रॉकर जोकर ये सब बताया, मेरे को लग रहा है खाने में कुछ ऐसा ही कुछ अलग सा खा के आ गए हैं, नहीं? <laughs> ठीक है, वेरी गुड। हाँ विकी बिल्कुल आपने स्पेलिंग करेक्ट लिखी है, पिग्मेलियन जो पॉइंट है वो बिल्कुल करेक्ट लिखा है, ठीक है, आपने बिल्कुल सही लिखा है। अब दोस्तों कहाँ पे थे हम, ज्यादा आगे चले गए क्या? चलिए, तो ये लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप को हमने जूम नहीं किया था, हमने अंडमान को जूम कर दिया था। लक्षद्वीप रोने लगेगा, कहेगा कि हमें जूम करके नहीं दिखाया, चलो कोई बात नहीं। तो दोस्तों इसको जूम हो जा भाई, इतना नाराज क्यों हो रहा है? हाँ जी, ये देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों, ये भारत हमारा प्यारा भारत, उसमें दोस्तों आपको देखने को मिल रहा है लाल लाल पॉइंट पॉइंट छोटे छोटे से बच्चे जैसे, है ना, वो क्या है, लक्षद्वीप है। उसको अगर हम जूम कर दे दोस्तों, यहाँ पे जूम करके दिखाया है तो दोस्तों ये देखिए बहुत सारे आइलैंड से मिलकर बना है, ठीक है। आपको देखो चेरा बनियानी, ठीक है, फिर यहाँ पे सारे चीज रीफ, सब रीफ से बना है ना, कोरल रीफ से ही तो बना है, तो ये सारे रीफ के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है, आप देख पाओगे। यहाँ पे पेरुमिल पार रीफ, फिर यहाँ पे दोस्तों अगति है, फिर ये दोस्तों इसकी कैपिटल है कारावत्ती है, ठीक है। तो इन सब को अगर हम मिला दें, ठीक है, जो ये छोटे छोटे पॉइंट दिख रहे हैं वही है दोस्तों ये सब, अगर हम इसको मिला दें तो हम इसको कहते हैं लक्षद्वीप आइलैंड। क्या कहते हैं दोस्तों? लक्षद्वीप आइलैंड। सबसे छोटा आइलैंड है दोस्तों भारत का, बत्तीस किलोमीटर स्क्वायर जो है इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। कितने आइलैंड से मिलकर बना है दोस्तों? छत्तीस आइलैंड से। कितने दोस्तों? छत्तीस आइलैंड से। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, छत्तीस आइलैंड से मेनली मिलकर बना हुआ है हमारा लक्षद्वीप, ठीक है। कितना दोस्तों? छत्तीस। चलें आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। अच्छा दोस्तों एक सवाल आ रहा है कि लक्षद्वीप और यहाँ पे पुडुचेरी जो है ये यूनियन टेरिटरी है क्या? जल्दी से बताइए। जैसे राज्य में दोस्तों एक गवर्नर होता है, राज्यपाल होता है, वैसे यूनियन टेरिटरी में कौन होते हैं दोस्तों? ल्यूटिनेंट होते हैं। कौन दोस्तों? ल्यूटिनेंट होते हैं। तो ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है कि ल्यूटिनेंट आपको कहां पे मिलेंगे, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए, बहुत बढ़िया, यस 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 आ गया है सभी का, तो ल्यूटिनेंट याद रखिएगा। अच्छा दोस्तों eight degree eight degree channel आपसे कई बार पूछा जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। एट डिग्री जो चैनल है मिनिकॉय और किसके बीच में है, या फिर लक्षद्वीप या किसके बीच में है, ये आपको बताना है। एट डिग्री है लेकिन आपको बताना है किसके बीच में है। चलें आगे, ठीक है, हाँ यहाँ पे, हाँ ठीक है, तो सभी ने यहाँ पे बताना स्टार्ट कर दिया है, तो करेक्ट आंसर नेहा ने दे दिया है, लेकिन कोई बात नहीं, होमवर्क की तरफ लिख दीजिए। विकी ने लिख भी दिया, नेहा करेक्ट है, बहुत बढ़िया विकी, आपको अगर पता है तभी आप सामने वाले को करेक्ट बोल पाते हो, ठीक है, it's good. चलिए, तो आपस में सपोर्ट करते रहिए और इसी तरीके से पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। कभी ऐसा दोस्तों भावना नहीं रखनी है कि हमें इससे दोस्तों क्या जेलस फील हो, हमें कैसी भावना रखनी है, हम हेल्प करेंगे लेकिन एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करना है आपको, ठीक है। सबको दोस्तों जितना आप यहाँ पे दोस्तों जितना सबके साथ डिस्कशन करोगे ना, उतना ज्यादा आप सक्षम होते चले आओगे। हो सकता है सामने वाला आपकी बात सुने या ना सुने, लेकिन अगर आपने उसको सिखाया तो आपका रिवाइज हो जाएगा। तो इस बात से हमेशा दूर रहिएगा कि इसको आंसर बता दूंगा तो ये मुझसे आगे चला जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर एक सीट आपको चाहिए है, बीस हजार सी जी एल में सीट आई है, एम टी एस में लगभग सात हजार सीट आई है, ले लीजिए, सत्ताईस हजार में से एक सीट तो अपन को लेनी है, है ना। किस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो एग्जाम देख लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, अब सवाल आएगा दोस्तों, अब सवाल आएंगे आपके सामने और धड़ा धड़ा में सवाल मारने दोस्तों। अब हम ज्यादा यहां पे वेट नहीं करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे और बढ़ते हुए चलेंगे। पहला सवाल आपके सामने, what kind of soil is most suitable for the growing cashew nuts? काजू उगाने के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त है? Black soil, red laterite, red and yellow और एलुवियल। यहाँ पे बहुत बढ़िया रुशिका, गोट, रॉकर्स। तो दोस्तों यहाँ पर जितने लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, तो उनका भैया करेक्ट आंसर होगा रेड लेटराइट सॉइल दोस्तों। हालांकि दोस्तों ये अच्छी मिट्टी नहीं होती, पर फिर भी लेटराइट सॉइल हमें याद रखना है। मैंने आपको बताया था सॉइल के अध्ययन को दोस्तों, मृदा के अध्ययन को पेडोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? पेडोलॉजी। भारत में सबसे ज्यादा मृदा मिलती है एलुवियल। नई एलुवियल को हमने क्या कहा था दोस्तों? खद्दर कहा था। खद्दर दोस्तों सबसे फर्टाइल, मोस्ट फर्टाइल होती है, ये याद रखिएगा। दूसरी दोस्तों ओल्ड जो एलुवियल थी उसको हमने कहा था भंगार, क्या मतलब भंगर, ठीक है, ये याद रखेंगे, बहुत बढ़िया, ठीक है दोस्तों। दूसरी बात, ब्लैक सॉइल दोस्तों आपको जो है ये कहां पर देखने को मिलती है? एम पी, गुजरात, महाराष्ट्र और दोस्तों दक्कन वाले पार्ट में। और यहां पर दोस्तों सबसे ज्यादा उपजाऊ होता है कॉटन, और इसी को हम लोग दोस्तों कहते हैं रेगुर मिट्टी कहते हैं, ठीक है, या फिर दोस्तों सेल्फ प्लोड मिट्टी भी कही जाती है। चलें आगे, बहुत बढ़िया, सभी ने आंसर दे दिया। अगले सवाल पे बढ़ेंगे, लेकिन दोस्तों उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल है which of the following cities is situated on the bank of the river Saryu? दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा शहर सरयू नदी के तट पर स्थित है? हैदराबाद, अयोध्या, जयपुर और अहमदाबाद। जल्दी से बताइए कौन सा है दोस्तों। रितिका कह रहे सर अयोध्या होना चाहिए, नेहा बी के साथ, रॉकर कह रहे सर बी अगेन होना चाहिए। चलिए दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों अयोध्या। अब दोस्तों बात आती है कि हैदराबाद कौन सी नदी के किनारे है, तो मूसी नदी के किनारे है, ठीक है दोस्तों। अगर आपसे पूछ लेगा उज्जैन कौन सी नदी के किनारे है, तो दोस्तों शिप्रा नदी के, कौन सी दोस्तों? शिप्रा नदी के किनारे है। नासिक कौन सी नदी के किनारे है? नासिक दोस्तों गोदावरी नदी के किनारे है। कौन सी दोस्तों? गोदावरी नदी के किनारे है, ठीक है दोस्तों। अगर आपसे पूछ लेगा लखनऊ, लखनऊ दोस्तों कौन सी नदी के किनारे है, तो दोस्तों क्या गोमती नदी के किनारे है। कौन सी दोस्तों? गोमती। पटना कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? पटना तो क्या गंगा नदी के किनारे है। फटाफट से सब बताते चलिए दोस्तों, गंगा नदी के किनारे, ठीक है। फिर अगर आपसे दोस्तों यहां पर पूछ लेगा सूरत, सूरत जो है दोस्तों वो कौन सी नदी के किनारे है? वो तापी नदी, या फिर हम उसको कहेंगे ताप्ती नदी, ठीक है, ये याद रखेंगे। ये कुछ सवाल है दोस्तों जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ही रहा। दोस्तों which of the following is the most literate district in India as per census दो हज़ार ग्यारह। दोस्तों दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जिला भारत का सबसे अधिक साक्षर जिला है? कोट्टयम, शेरचिप, चंफई या फिर एर्नाकुलम। दोस्तों सीधी सी बात है, आपको राज्य तो पता है, ठीक है, राज्य में पूछूंगा तो आप फटाक से आंसर कह दोगे सर केरला, लेकिन केरला में दोस्तों ये सिटीज है, अब इसमें कौन सा है दोस्तों अब आप बताएंगे। कुछ लोग एर्नाकुलम कह रहे हैं, अनिकेत का करेक्ट आंसर है, वेरी गुड अनिकेत, क्या बात है। आ, और किसी ने भी दिया है, डेक्स्टर ने करेक्ट आंसर दिया है, क्या बात है डेक्स्टर, जोकर, बहुत बढ़िया। सैरशिप दोस्तों, सैरशिप जो है दोस्तों सबसे साक्षरता जो अगर हम बात करें लिटरेट जो सिटी है वो दोस्तों कौन सी है? सैरशिप है, ठीक है। आगे बढ़े अगले सवाल पे, वेरी गुड। अच्छा दोस्तों अगर मैं बात करूं सेरशिप है कहां पे, क्या ये मिजोरम में है या फिर केरला में है, वो आप बताएंगे, ठीक है। मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूं, केरला में है या फिर मिजोरम में है, ये आपको बताना है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें दो हज़ार ग्यारह के सेंसस की, इसका दोस्तों थीम क्या था? Our census our future. क्या था दोस्तों? Our census our future जो थी इसकी थीम थी। दो हज़ार इक्कीस की क्या है दोस्तों? जनगणना से जन कल्याण। क्या दोस्तों? जनगणना से जन कल्याण दोस्तों इसकी क्या है, इसकी वो है दोस्तों थीम है, ठीक है, याद रखना है। चलें आगे, हाँ जी चले आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से शेयर करेंगे और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक करेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, in which state Renuka lake located? Renuka झील किस राज्य में स्थित है दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में या फिर मध्य प्रदेश में है? जल्दी से बताइए दोस्तों कहां पर है? हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, ओके। तो दोस्तों जितने लोग हिमाचल प्रदेश कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्या होगा दोस्तों? हिमाचल प्रदेश यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलें, बहुत बढ़िया। हिमाचल प्रदेश की दोस्तों कैपिटल क्या है? शिमला है। सर इसकी सेकंड कैपिटल क्या है? तो दोस्तों इसकी सेकंड कैपिटल है धर्मशाला। क्या दोस्तों? धर्मशाला है, ये याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ पर कुछ आपको दर्रे देखने को मिलते हैं, कौन कौन से हमने देखे थे दोस्तों दर्रे? एक तो शिपकिला दर्रा देखा था, ठीक है, भूलिएगा नहीं दोस्तों। दूसरा कौन सा देखा था? रोहतांग देखा था। और तीसरा कौन सा देखा था दोस्तों? जल्दी से बताइए। शिपकिला, रोहतांग और एक कौन सा दर्रा देखा था, बहुत फेमस दर्रा है, क्या वो बारह लच्छा था क्या? जल्दी से बताइए, बारह लच्छा, हाँ जी बारह लच्छा। चले आगे की तरफ, तो ये याद रखना है। Very good Aishwarya, Saloni, Shalini, Aniket. चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ही रहा दोस्तों, through which through which of the following state does the Rushikulya river pass? Rushikulya नदी जो है वो निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? क्या वो केरला से होकर गुजरती है, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और उड़ीसा? जल्दी से बताइए।
Yes Dexter, very good. यहाँ पे कह रहे हैं सर उड़ीसा होना चाहिए, गोट कह रहे हैं, ब्लैक कह रहे हैं सर उड़ीसा होना चाहिए, विजया उड़ीसा के साथ, रिचांजलि उड़ीसा। तो दोस्तों उड़ीसा करेक्ट आंसर होगा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है दोस्तों? भुवनेश्वर। क्या दोस्तों? भुवनेश्वर है। यहाँ पे दोस्तों मंदिर बहुत सारे मिलते हैं, जैसे कि कोणार्क मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, लिंगराज मंदिर, क्या दोस्तों लिंगराज मंदिर, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों नेशनल पार्क कौन कौन से थे? शिमलीपाल फेमस है, शिमलीपाल, और कौन सी दोस्तों? भीतरकनिका। कौन सी दोस्तों? भीतरकनिका, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। यही दोस्तों उड़ीसा में अभी हमने देखा था चिल्का लेक, क्या दोस्तों? चिल्का लेक, ठीक है। उड़ीसा में ही दोस्तों, उड़ीसा में ही दोस्तों पूर्वी घाटी की पीक पॉइंट मिली थी महेंद्रगिरी। कौन सी दोस्तों? महेंद्रगिरी मिली थी, याद रखिएगा दोस्तों, ये आपसे पूछा जाता है। इसकी हाइट कितनी थी दोस्तों? पंद्रह सौ एक मीटर, यही थी ना दोस्तों? कंफर्म तो कर दीजिए एक बार, यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप बताएंगे। जल्दी से बताइए क्या यही थी या फिर नहीं थी? सही थी, सही थी, क्या बात है, सभी ने कहा सर सही थी, मतलब यही थी। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, which of the sorry which is the largest of the following dunes with the approximate length of पैंतीस टू पैंतालीस kilometre and a width of बाईस से पच्चीस किलोमीटर। दोस्तों यहाँ पर पैंतीस से पैंतालीस किलोमीटर की अनु यहाँ पे अनुमानित लंबाई और बाईस से पच्चीस किलोमीटर की चौड़ाई के साथ निम्नलिखित में से सबसे बड़ा दुन कौन सा है? हरिके, देहरा, ना, ना, यहाँ पे कोटा या फिर नालगढ़? जल्दी से बताइए। B option, B option, B option. तो दोस्तों करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा देहरादून। हमने बात की थी दोस्तों दून में सबसे बड़ा देहरादून, जैसे तालों में नैनीताल, तो नैनीताल सबसे बड़ा, ठीक है, याद करने का तरीका, तो सबसे बड़ा देहरादून, ठीक है। देहरादून किसकी कैपिटल दोस्तों? उत्तराखंड की है। हाँ जी उत्तराखंड की है। उत्तराखंड की सर सेकंड कैपिटल भी है, हाँ जी दूसरी कैपिटल भी है। कौन सी दोस्तों? गैरसैन। क्या दोस्तों? गैरसैन है, याद रखिएगा दोस्तों। यहाँ पे हमने दर्रे कुछ देखे थे, नहीं देखे थे सर, लिखे नहीं थे, पढ़े बस थे, आपने बोले बस थे, कोई बात नहीं। दीपू लेक, ठीक है, यहाँ पे लिपू लेक, सॉरी लिपू लेक दर्रा होगा, लिपू लेक नहीं, लिपू लेक दर्रा पास, ठीक है। एक होगा नीतू नीति पास, ठीक है, यहाँ पे नीति पास। आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, माना भी, माना पास भी आपको यही मिलेगा, वेरी गुड ऐश्वर्या। अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, Sardar Sarovar dam is situated in the state of dash and on the river dash. दोस्तों यहाँ पर सरदार सरोवर जो बांध है वो डैश राज्य में है और डैश नदी पर स्थित है। महाराष्ट्र कृष्णा, उत्तर प्रदेश गंगा, गुजरात नर्मदा और राजस्थान चंबल। जल्दी से बताइए दोस्तों, एक बार फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, शेयर करेंगे और जल्दी जल्दी से लाइक करेंगे। एक मिनट यहाँ पे फटाफट से सभी लोग को करना है जल्दी जल्दी से आंसर। देखते हैं कितने लोगों का करेक्ट आंसर आता है। चलिए दोस्तों जितने लोग सी ऑप्शन सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों अब सवाल आता है कि नर्मदा निकलती कहां से है, तो नर्मदा दोस्तों अमरकंटक से निकलती। कहां से दोस्तों? अमरकंटक से निकलती है, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें अमरकंटक कहां पर है, एम पी में है। और दोस्तों अब ये सवाल उठता है कि भाई ये दक्षिण सॉरी पश्चिम भारत की सबसे बड़ी नदी है। कितनी बड़ी नदी है? एक सौ तैंतालीस, जिसको हम प्यार करते हैं उसके, ठीक है, उतनी नदी जितना प्यार करते हैं, तो जित कितना प्यार करते हैं दोस्तों इसको तेरह सौ बाईस किलोमीटर, ठीक है, कितना दोस्तों तेरह सौ बाईस किलोमीटर। और दोस्तों नर्मदा नदी पर एक फेमस जलप्रपात है। क्या दोस्तों? एक फेमस जलप्रपात है, वो कौन सा दोस्तों? धुआंधार। कौन सा दोस्तों? धुआंधार। और दोस्तों अगर हम बात करें इसके किनारे दोस्तों एक फेमस सिटी है जिसका नाम है जबलपुर। क्या दोस्तों? जबलपुर। और जबलपुर को दोस्तों किस नाम से जानते हैं दोस्तों? Marble city. किस नाम से दोस्तों? मार्बल सिटी के नाम से जाना जाता है, ये भी याद रखिएगा। नर्मदा नदी की अगर हम बात करें दोस्तों किसके किसके बीच में बहती है, तो दोस्तों ये विंध्या रेंज और सतपुड़ा रेंज, किसके दोस्तों? विंध्या और सतपुड़ा के बीच में बहती है, ये याद रखिएगा। दोस्तों कि, क्या बनाती है? एस्चुरी बनाती है डेल्टा। अभी हमने पढ़ा था दोस्तों कि पश्चिम में जो तरफ जाके ड्रेन होगी वो बनाएगी यहाँ पे एस्चुरी, और जो दोस्तों पूरब में बह के जाएगी तो बनाएगी डेल्टा। तो ये बनाएगी एस्चुरी। क्या बनाएगी दोस्तों? ये एस्चुरी बनाएगी, ठीक है, ये याद रखिएगा। चले आगे की तरफ। बहुत बढ़िया ऐश्वर्या, विजया, नेहा। अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने ये रहा दोस्तों, Alaknanda river originate from dash and Bhagirathi Kharak glacier. दोस्तों यहाँ पे अलकनंदा नदी डैश और भागीरथी खड़क ग्लेशियर्स निकलती हैं, जेमू से, सतोपंथ से, गंगोत्री से या फिर पिंडारी से? जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, रितिका कह रहे सर गंगोत्री होना चाहिए। तो दोस्तों यहां पर करेक्ट आंसर होगा सतोपंथ, गंगोत्री नहीं होगा। और दोस्तों मैं आपन ने ट्रिक पढ़ी थी, अलका भागी किसके साथ? अलका भागी देव के साथ। किसके साथ? देव के साथ। सर ये क्या बता रहे हैं? ये ट्रिक है दोस्तों, अलकनंदा जब मिलती है भागीरथी से तो कहां पे मिलती है? देवप्रयाग पे। कहां पे दोस्तों? देवप्रयाग पे। आगे बढ़े अगले सवाल पे, ठीक है, अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, on which river is the Peacock Island located? मयूर द्वीप जो है वो किस नदी पर स्थित है? क्या वो ब्रह्मपुत्र पर है, महानदी पर है, यमुना पे है या फिर गंगा पर है? जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे। <laughs> ठीक है, जल्दी जल्दी से बताना है दोस्तों। यहां पर वन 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 ऑप्शन कह रहे हैं दोस्तों, करेक्ट आंसर होगा ब्रह्मपुत्र। अब देखिए दोस्तों एक सवाल पूछा जाता है कि भैया मजूली आइलैंड जो है वो कौन से राज्य में है? तो मजूली आइलैंड दोस्तों असम में है। कहां पे दोस्तों? असम में है। कौन से रिवर पर है? ब्रह्मपुत्र रिवर पर है। दूसरा सवाल दोस्तों पूछा जाता है कि लोकटक लेक, लोकटक लेक है वो कौन से दोस्तों राज्य में है? तो मणिपुर में है। कहां दोस्तों? मणिपुर में है। कीबुल लामजो दोस्तों विश्व का एकमात्र तैरता हुआ दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान जिसको हम लोग कहते हैं Keibul Lamjao floating national park, only floating national park in the world, वो दोस्तों कौन से नदी पे है? वो भी क्या ब्रह्मपुत्र पे ही है? चलें आगे या फिर नहीं है तो फटाफट बताएंगे। ठीक है, वो भी मणिपुर में, सभी लोग कह दिए वो भी ठीक है, हाँ दोनों मणिपुर में, बहुत बढ़िया। अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, in which state India's least densely populated district Dibang Valley located at per census दो हज़ार ग्यारह। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे कम यहां पे दोस्तों घनी आबादी वाला जिला दिबांग जो है घाटी वो किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, तेलंगाना और हिमाचल प्रदेश। फटाफट बताएंगे।
यहाँ पे कह रहे सर अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश दोस्तों करेक्ट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों सबसे ज्यादा पॉपुलेशन हमारे भैया एक ही जगह की हो सकती है, ठीक है, उतना तो पाकिस्तान में भी नहीं है। पाकिस्तान बोलता है कि हम मार देंगे मार देंगे। एक बात बताओ भैया, हमारी पॉपुलेशन ही इतनी ज्यादा है कि शायद यूपी भारी पड़ जाएगा। यूपी भैया बहुत भारी पड़ेगा, है ना। तो यूपी वाले बड़े अच्छे लोग होते हैं वैसे, है ना। तो पॉपुलेशन सबसे ज्यादा यूपी में है, ठीक है। सबसे कम पॉपुलेशन कहाँ पे? सिक्किम में है। कहाँ पे दोस्तों? सबसे कम पॉपुलेशन सिक्किम में है, ठीक है। ये दोस्तों मैक्सिमम पॉपुलेशन, ये लीस्ट पॉपुलेशन। अगर हम बात करें दोस्तों, आपसे सवाल यहां पर यह पूछ लिया जाता है कि सबसे ज्यादा घनत्व कहां पर है, डेंसिटी दोस्तों अगर आपसे पूछ लेगा कि सबसे ज्यादा भारत दोस्तों डेंसिटी कहां पर है, तो वह है दोस्तों हमारा सबसे प्यारा बिहार, है ना, बिहार। अगर आपसे पूछ लेगा कि लीस्ट डेंसिटी, लीस्ट डेंसिटी दोस्तों ये राज्य की बात हो रही है तभी हमने बिहार कहा। अगर दोस्तों डेंसिटी की हम बात करें, वैसे तो सबसे ज्यादा घनत्व जो है वो दिल्ली की है, लेकिन वो यूनियन टेरिटरी है, not state, right दोस्तों। तो फिर यहां पर लीस्ट अगर आपसे बात करेंगे तो अरुणाचल प्रदेश की है। सर एक बार नंबर बता दीजिए। हाँ जी, किसका नंबर? अरे अच्छा, इसका बिहार में दोस्तों अगर हम बात करें तो दोस्तों एक हजार एक सौ दो पर्सन प्रति किलोमीटर स्क्वायर पे देखने को मिलते हैं, लगभग लगभग एक हजार एक सौ दो, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों सिर्फ सत्रह से अठारह लोग देखने को मिलेंगे आपको दोस्तों प्रति एक किलोमीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल में, ठीक है। चलें आगे, बहुत बढ़िया ऐश्वर्या, रया, ठीक है। आगे बढ़ते दोस्तों अगले क्वेश्चन के लिए, जियो बिहार के लाला, ओके बहुत बढ़िया। अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा दोस्तों, which of the following types of rocks are form by the lithification process. दोस्तों आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किस प्रकार की चट्टानें यहां पे शिलियन प्रक्रिया द्वारा निर्मित होती है। क्या वो इग्नियस रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक है, सेडिमेंट्री रॉक है या फिर प्राइमरी रॉक है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर प्राइमरी होना चाहिए, ओके प्राइमरी सेकेंडरी, ओके। तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पे sedi which of the following lithification, तो सेडिमेंट्री रॉक यहां पर आ रहा है आंसर, ठीक है, सेडिमेंट्री। और सेडिमेंट्री में ही दोस्तों क्या मिला था? फ्यूल मिला था। और फ्यूल इसका दोस्तों सबसे बड़ा एग्जाम्पल कौन सा है? Shale rock. क्या दोस्तों शेल रॉक होती है दोस्तों, चट्टान होती है, और उसी से दोस्तों निकलती है शेल गैस। क्या निकलती है दोस्तों? शेल गैस। और शेल गैस दोस्तों एज अ फ्यूल यूज किया जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चले आगे की तरफ, वेरी गुड। अगले सवाल पे बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following river originates from the state of Rajasthan. निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है वो राजस्थान राज्य से निकलती है? चंबल, नर्मदा, माही और बनास। फटाफट बताइए दोस्तों। माही, माही, ओके। कुछ लोग बनास कह रहे हैं, कुछ लोग माही कह रहे हैं। तो दोस्तों सवाल का जवाब तो एक ही होगा, क्योंकि है एक ऑप्शन ही करेक्ट होगा, और करेक्ट आंसर यहां पे होगा बनास। क्या होगा दोस्तों? बनास यहां पे करेक्ट आंसर होगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। कहां से निकलती है ये? अरावली रेंज से निकलती है। कहां से दोस्तों? अरावली रेंज से निकलती है। चले आगे, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। यहाँ पे एंटरटेनमेंट, सलोनी, चांदनी, बहुत बढ़िया। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों dash are gently sloping areas of the ocean basin. दोस्तों यहां पर पूछा गया है डैश समुद्र के दोस्तों घाटियों के धीरे धीरे यहां पे ढलान वाले क्षेत्र हैं। ओशियनिक डीप्स, कॉन्टिनेंटल शेल्फ या फिर दोस्तों कॉन्टिनेंटल स्लोप या फिर डीप सी प्लेन। फटाफट बताइए। ठीक है, यहां पे कह रहे सर होना चाहिए सेल्फ सेल्फ, ओके ठीक है। तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा भैया डीप सी प्लेन हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? Deep sea plain, option number D. चलें आगे, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों which of the following is Uttarakhand first gravity dam. दोस्तों यहां पर पूछा गया निम्नलिखित में से उत्तराखंड का दोस्तों पहला गुरुत्वाकर्षण बांध कौन सा है? क्या वो धोरा डैम है, सोंग डैम है, बैगुल डैम है या फिर तेहरी डैम है? जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा। तहरी कह रहे हैं कुछ लोग, तहरी। तो दोस्तों ध्यान से यहां पे क्या कहा गया, ग्रेविटी डैम, ठीक है। तहरी दोस्तों हाईएस्ट डैम है, लेकिन करेक्ट आंसर यहाँ पे सोंग डैम होगा। क्या होगा दोस्तों? सोंग डैम, ठीक है। हाँ, यहाँ पे प्रताप ने करेक्ट आंसर दिया सोंग डैम। तहरी डैम जो है दोस्तों ये हाईएस्ट डैम है, ठीक है। ये कैसा है दोस्तों? हाईएस्ट डैम है। चले आगे अगले क्वेश्चन पे। हाँ जी, गाना वाला बांध, गाना वाला बांध। अगले को सवाल बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। Siang, Tirap, Kameng are rivers found in the state of. Siang, Tirap और कामेंग किस राज्य में पाई जाने वाली नदियां हैं? अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। जल्दी से बताइए। सियांग किसको बोला था दोस्तों? हमने सियांग बोला था दियांग को। क्या दोस्तों? दियांग को। दियांग किसको बोला था हमने? ब्रह्मपुत्र को। किसको बोला था दोस्तों? ब्रह्मपुत्र को। अब ब्रह्मपुत्र को दोस्तों दियांग कहां पे बोला जाता है? अरुणाचल प्रदेश में बोला जाता है। तो करेक्ट तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। सर तिब्बत में क्या बोले थे आप? कोई बात नहीं दोस्तों, यारलंग सांगपो बोले थे। क्या बोले थे दोस्तों? यारलंग सांगपो बोले थे। सर इसको बांग्लादेश में भी कुछ और बोल दिया था आपने। हाँ जी, उसको क्या कह दिया था? जमुना कह दिया था। क्या कह दिया था दोस्तों? जमुना कह दिया था, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलें आगे, बहुत बढ़िया। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, Ong and Tel are the tributary of the river. दोस्तों ओंग और तेल जो है डैश नदी की एक सहायक नदियां हैं। क्या वो कृष्णा है, महानदी है, कावेरी है और गंगा है? जल्दी से बताइए फटाफट से। महानदी कह रहे हैं, ओके, कुछ लोग कृष्णा नदी कह रहे हैं। तो दोस्तों कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन पता नहीं, सॉल्यूशन जो मिला तो क्वेश्चन क्या था पता नहीं। कोई नहीं दोस्तों, दिल पे हाथ रखिए और घबराइए मत और टिक लगा दीजिए। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोल, अस्सी नब्बे पूरे सौ, ठीक है। करेक्ट आंसर है महानदी। महानदी कहां से निकलती है दोस्तों?
मैकाल रेंज से निकलती है। कहां से दोस्तों? मैकाल रेंज से। और मैकाल रेंज कौन सा दोस्तों? जो सीजी में, सीजी वाला एरिया, छत्तीसगढ़ वाला एरिया है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब दोस्तों यहां पर एक सवाल आता है कि महानदी पर सबसे बड़ा बांध है भारत का हीराकुड बांध। कौन सा दोस्तों? हीराकुड। अब इससे बड़ा सवाल ये आता है कि कौन से जिले में है, कौन से जिले में है? तो संबलपुर। किसमें दोस्तों? संबलपुर जिले में है। उससे बड़ा सवाल, इससे बड़ा कौन सा सवाल दोगे सर? कोई बात नहीं। कौन से राज्य में है? उड़ीसा राज्य में। कौन से दोस्तों? उड़ीसा राज्य में है, ये याद रखिएगा। और महानदी को दोस्तों सौरो ऑफ उड़ीसा कहा जाता है, मतलब उड़ीसा की शोक नदी कही जाती है महानदी को, ठीक है। चलें आगे। अब ठीक है, फिर क्वेश्चन आता है कि सर कृष्णा नदी कहां से निकलती है? कृष्णा नदी दोस्तों महाबलेश्वर से निकलती है। कहां से दोस्तों? महाबलेश्वर। और महाबलेश्वर कहां पर है दोस्तों? महाबलेश्वर महाराष्ट्र में है। कावेरी नदी कहां से निकलती है? तल कावेरी से। कहां से दोस्तों? तल कावेरी। और तल कावेरी कहां से दोस्तों? ब्रह्मगिरी हिल। कहां से दोस्तों? ब्रह्मगिरी हिल। अब ब्रह्मगिरी हिल कहां पे दोस्तों? साउथ वेस्ट ऑफ कर्नाटका, तो कर्नाटका लगा दीजिए, ठीक है। गंगा कहां से निकलती है दोस्तों? गौमुख से निकलती है, ठीक है, गौमुख गंगोत्री से। चलिए बहुत बढ़िया, अगले सवाल पे बढ़ेंगे। Yes Neha, Aishwarya, black, very good Krishna. अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Jog Fall is the most thrilling spectacle in the entire western region of dash. दोस्तों यहाँ पे जॉग जलप्रपात डैश के पूरे पश्चिमी क्षेत्र में सबसे रोमांचक तमाशा है, या रोमांचक तमाशा नहीं, रोमांचक झील है या फिर जलप्रपात है। अरुणाचल प्रदेश, अंडमान निकोबार, नागालैंड या फिर कर्नाटका। जल्दी से बताइए। कर्नाटका, कर्नाटका तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा कर्नाटका। दोस्तों जॉग फॉल जो है ये कौन सी रिवर पर है? सारावती रिवर पर है। किस पे दोस्तों? सारावती रिवर पर है। दोस्तों भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है वो कौन सा है? कुंचिकल। कौन सा दोस्तों? कुंचिकल जलप्रपात है। वो कौन से दोस्तों रिवर पर है? वराही रिवर पर है, ठीक है दोस्तों। ये याद रखिएगा धुआंधार, धुआंधार जो जलप्रपात है कौन सा दोस्तों? धुआंधार, वो कौन सी नदी पर है? वो दोस्तों नर्मदा नदी पर है। क्या दोस्तों? नर्मदा नदी पर। एक है दोस्तों दूध सागर बांध, क्या दोस्तों? सॉरी दूध सागर जलप्रपात, वो कौन सी है दोस्तों? मांडोवी नदी पर है, गोवा में। कहां पर दोस्तों? मांडोवी नदी पर, गोवा में, ठीक है। आगे बढ़े, वेरी गुड गोट, चांदनी, रजनी, नेहा, बहुत बढ़िया। अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए रहा, the drainage pattern formed when the river discharge their waters from all direction in a lake और डिप्रेशन is known as. दोस्तों यहां पर जब नदियां अपने जल को किसी झील या फिर अवसाद में सभी दिशाओं में बहाती हैं तो बनने वाले जल निकासी स्वरूप को डैश के रूप में जाना जाता है। डेंड्रिटिक, रेडियल, ट्रेलिस या फिर सेंट्रीपिटल। यहां पे डेंड्रिटिक कह रहे हैं, ओके, कुछ लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं रेडियल। दोस्तों यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे सेंट्रीपिटल हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? सेंट्रीपिटल यहाँ पे सही जवाब होगा।
ठीक है, अगले सवाल पे बहुत बढ़िया डीप। अगला सवाल आपके लिए वेरी गुड दिव्या। अगला question, dash is a deep red soil found in a tropical region and often developed on mafic igneous bedrock. दोस्तों डैश उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली एक गहरी लाल मिट्टी है और अक्सर ये दोस्तों माफिक अग्नेय आधारशिला पर विकसित होती है। सेलाइन, एरिड सॉइल, लेटराइट या फिर पेडोकॉल। जल्दी से बताइए। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन। तो दोस्तों यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, लेटराइट सॉइल। अच्छा दोस्तों लेटराइट सॉइल देखने को कहां मिलती है? ये दोस्तों कर्नाटका वाले पार्ट में, आंध्र प्रदेश वाले पार्ट में, तेलंगाना वाले पार्ट में, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला सवाल आपके लिए, in which of the following state is the Sambhar lake located? ये भी दोस्तों खारे पानी की झील है। सांबर झील जो है निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? मिजोरम, राजस्थान, गुजरात और पंजाब। राजस्थान, ओके, बहुत बढ़िया, राजस्थान, राजस्थान जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने बात की थी चिल्का जो है वो सबसे बड़े खारे पानी सॉरी खारे पानी की झील है, इसी को बैरकिश लेक भी कहते हैं। वो कहां पर है? उड़ीसा में है। इसी के जैसा दोस्तों एक और लेक है, पुलिकट लेक है, ठीक है, पुलिकट भी दोस्तों खारे पानी की झील है, लेकिन सबसे बड़ी नहीं है, ये याद रखिएगा। कहां पर है? आंध्र प्रदेश बॉर्डर पर है, ठीक है दोस्तों। इडली डोसा सांबर कहां पर है? राजस्थान में। अरे सर नहीं नहीं, इडली डोसा तो नहीं है, सांबर ही है बस, ठीक है। कहा क्या है दोस्तों? सांबर। ये भी कैसे दोस्तों? खारे पानी की झील है, ठीक है। हंसी मजाक एक तरफ, लेकिन सांबर लेक जो है दोस्तों वो राजस्थान में, ये याद रखेगा। आगे बढ़े अगले सवाल पे, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों which is the highest layer of the atmosphere in which meteors burn up after the entering the earth atmosphere. दोस्तों यहां पर पूछा गया वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत कौन सी है जिसे दोस्तों पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करने के बाद यहां पे उल्कापिंड जो है जल जाते हैं। ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मीजोस्फीयर और थर्मोस्फीयर। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर थर्मोस्फीयर, थर्मोस्फीयर। क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी मोहम्मद जी। यहाँ पे आपको टेलीग्राम पे अगर आप नहीं जुड़े तो जुड़ जाइए। आपको टेलीग्राम पे सिर्फ सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook. क्या करना है? गौरव सर testbook करना है। या फिर आप दोस्तों इसमें नहीं जुड़ पा रहे हैं तो आप दोस्तों डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं Gaurav Maurya sir testbook. क्या कर सकते हैं? गौरव मौर्य सर testbook आप सर्च करोगे तो आप वहां पर भी जुड़ सकते हो। और मैं आपको दोस्तों लिंक भी दे देता हूं लाइव चैट पे, ठीक है, जिससे आप वहां पे भी जुड़ पाओगे। तो ये रहा आप लोगों के लिए दोस्तों, जस्ट अ मिनट मैं आपको लिंक दे देता हूं, आप उसमें भी जुड़ पाएंगे। तो ये रही आप लोगों के लिए लिंक, लाइव चैट पे मैंने आपको दे दी है, ब्लू कलर के नेम से बहुत सारे जा रहे हैं दोस्तों, ठीक है, इससे भी आप जुड़ पाओगे, ठीक है। और मैं आपको दोस्तों क्लास के एंड में कमेंट बॉक्स में भी दोस्तों एक लिंक मेंशन करवा दूंगा, तो वहां से भी आप जुड़ के पीडीएफ कलेक्ट कर पाओगे, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे मीजोस्फीयर होना चाहिए या थर्मोस्फीयर होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे होना चाहिए थर्मोस्फीयर। क्या होना चाहिए? थर्मोस्फीयर होना चाहिए। क्यों? चलिए देखते हैं। थर्मोस्फीयर होगा। यहाँ पे दोस्तों अर्थ है, ठीक है, सबसे नीचे क्या है? ट्रोपोस्फीयर है, फिर क्या है? स्ट्रेटोस्फीयर है, फिर क्या है दोस्तों? मीजोस्फीयर है, फिर क्या है दोस्तों? थर्मोस्फीयर है, फिर क्या है? एक्सोस्फीयर है, फिर क्या है? अरे बस करो, बस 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 इतने ही दोस्तों, ठीक है।
सबसे दोस्तों ठंडा कोल्ड जो होता है दोस्तों वो क्या होता है? मीजोस्फीयर। थर्मोस्फीयर दोस्तों सबसे ज्यादा हॉट होता है, जिसकी वजह से दोस्तों इसके बीच में एक लेयर बनती है जिसको हम कहते हैं आइनोस्फीयर। क्या कहते हैं दोस्तों? आइनोस्फीयर बनती है, जहां से रेडियो वेव जो है वो टकरा के जाती है, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम बात करें थर्मोस्फीयर में जैसे ही एंटर करेगी यहां पर क्या हो जाएगी दोस्तों, उसमें घर्षण इतनी ज्यादा होगी और एक तो गर्म है थर्मोस्फीयर, जिसकी वजह से दोस्तों ये जल जाएगी और यहाँ पर दोस्तों आपको क्या दिखेगा, एक जलने का टाइप का दिखेगा, मिट्योर्स बर्न होता हुआ दिखेगा, जिसको हम कह लेते हैं टूटा तारा, है ना। चलिए चल अगला क्वेश्चन दोस्तों, Palk Strait is a strait separating which of the following countries. दोस्तों यहां पर पाक स्ट्रेट निम्न में से कौन से देशों को विभाजित कर रहा है? India Bhutan, India Sri Lanka, India Maldives या फिर Australia and New Zealand. India Sri Lanka, India Sri Lanka. तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया और श्रीलंका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? इंडिया और श्रीलंका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए सवाल उठता है कि स्ट्रेट होता क्या है? स्ट्रेट होता है दोस्तों यहाँ पे, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों, जल डमरू मध्य कहते हैं। क्या दोस्तों? फटाफट से जल डमरू मध्य। अब देखिए दोस्तों ये क्या करता है, दो वाटर बॉडी को जोड़ता है, ठीक है, दो वाटर बॉडी को जोड़ता है, उसको हम कहते हैं स्ट्रेट। सर इस्थमस, इस्थमस भी दोस्तों एक सवाल पूछा जाता है, इस्थमस जो दो लैंड मासेस को जोड़ता है उसको हम क्या कहते हैं, इस्थमस कहते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे की तरफ, वेरी गुड, अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहाँ पे Laurasia and the Gondwana land were separated by. दोस्तों लॉरेशिया और गोंडवाना भूमि डैश के द्वारा अलग होती है, Black Sea, Red Sea, Tethys Sea या फिर पैसिफिक ओशियन। जल्दी से बताइए किससे होती है। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन सब कह रहे हैं, खिलाड़ी, Ritika, Neha, Vijay, goat, very good दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा तैतीस सी, ठीक है, तैतीस सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, which river is known as Swarna river? किस नदी को स्वर्ण नदी के नाम से भी जाना जाता है? क्या वो चंबल रिवर है, शिप्रा रिवर है, सोन रिवर है या फिर तवा रिवर है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए sea river, Son river, okay, Son Son Son. तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सोन रिवर। अब ये कहां से निकलती है? ये भी दोस्तों अमरकंटक से निकलती है। कहां से दोस्तों? अमरकंटक से। सर ये भी क्यों बोल रहे हो आप? ये भी इसलिए बोल रहे हो दोस्तों क्योंकि हमने यहां से पढ़ा था नर्मदा नदी भी निकलती है। कौन सी दोस्तों? नर्मदा नदी भी निकलती है। तो अमरकंटक कहां पर है? एम पी में है, ठीक है, याद रखिएगा। कौन सा जिले में है? अनूपपुर। कौन सा दोस्तों? अनूपपुर जिला है दोस्तों, वहां पर है आपके दोस्तों क्या अमरकंटक, और वहां से निकलती है ये नदियां। सोन नदी किसकी सहायक नदी है, ये सवाल पूछा जाता है। तो दोस्तों बताइए, मैं आपको ऑप्शन देता हूं, यमुना, गंगा, चंबल या इनमें से कोई भी नहीं, मतलब NOTA, none of the above. बताइए किसकी है सहायक नदी?
क्या बात है, गंगा नदी, गंगा नदी। तो दोस्तों ये आपसे सवाल पूछा गया था एग्जाम में कि दिए हुए दोस्तों नदियों में से कौन सी नदी जो है वो यमुना की सहायक नदी नहीं है। तो दोस्तों वहां पे सोन नदी दी हुई थी, सोन नदी जो है दोस्तों वो किसकी है? गंगा नदी की है। तो दोस्तों गलत जवाब हो जाएगा, बाकी सब, बाकी यहाँ पे करेक्ट होगा, गंगा नदी की सहायक नदी है, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, which pass connects Arunachal Pradesh with Myanmar. दोस्तों अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कौन सा दर्रा जोड़ता है? दिहांग पास, बोमडिला पास, डिफर पास या फिर योंगिया पास? जल्दी से बताइए, सभी लोग बताएंगे। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर करेंगे और लाइक करेंगे जल्दी जल्दी से। यहाँ पे कह रहे sir D option, D option, D option. तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दिहांग पास। क्या दोस्तों दिहांग पास आ रहा है? हाँ, यहाँ पे दिव्या ने करेक्ट आंसर दिया है, और किसने दिया था? किसी और ने भी एक करेक्ट आंसर दिया था। तो दिहांग पास यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। रितिका ने दिया है शायद, आदर्श ने भी दिया है, ओके, बुशरा ने भी दिया है, प्रीति ने भी दिया है, क्या बात है, वेरी गुड। दिहांग पास यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों म्यांमार की कैपिटल क्या है? नाइपीताओ। क्या दोस्तों? नाइपीताओ। इसकी दोस्तों करेंसी कौन सी है? क्यात। क्या दोस्तों? क्यात। यहाँ पे एक फेमस सिटी है दोस्तों रंगून। दोस्तों पहले रंगून कहा जाता था, अभी लेकिन क्या कहा जाता है? यंगून। म्यांमार को भी दोस्तों पुरा, सब पुराने समय में क्या कहते थे? बर्मा। क्या दोस्तों? बर्मा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर एक फेमस नदी है जिसका नाम है कलादान। क्या दोस्तों? कलादान नदी है, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। वेरी गुड गोविंद, प्रीति, आकांक्षा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों name the highest airport in India. दोस्तों भारत के सबसे ऊंचे हवाई अड्डे का नाम बताइए। क्या वो कुशोक बकालू रिम्पोची एयरपोर्ट है लद्दाख का, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, चेन्नई है, या फिर शेख उल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट यहाँ पे श्रीनगर? फटाफट बताइए। यहाँ पे डी ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं। तो दिव्या, रितिका, बुशरा, डेक्स्टर, दीप, जोकर, बहुत बढ़िया, राजेश। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन। दोस्तों कुशोक बकुला रिम्पोची एयरपोर्ट जो है लद्दाख का, वो सबसे हाईएस्ट एयरपोर्ट है भारत का, ये याद रखेगा, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों यहां पर ये रहा, the plateau richest in mineral in India is. दोस्तों भारत में खनिजों में सबसे समृद्ध पठार कौन सा है? ये तो दोस्तों इसमें गलती आप कर ही नहीं सकते हो, थ्योरी बहुत अच्छे से पढ़ी। Chota Nagpur plateau, Mysore plateau, Deccan plateau या फिर मालवा प्लेट्यू। जल्दी से बताइए। यहाँ पे ए अगेन ए अगेन कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो दोस्तों हो जाएगा छोटा नागपुर प्लेट्यू। अच्छा दोस्तों एक बात बताइए मुझे, मालवा प्लेट्यू दोस्तों किसका पार्ट था? जल्दी से, सेंट्रल हाईलैंड का या फिर डेक्कन प्लेट्यू का? फटाफट से बताएंगे, सेंट्रल हाईलैंड का या डेक्कन प्लेट्यू का? सभी लोग बताएंगे दोस्तों। यहाँ पे अभी तक आंसर नहीं आया किसी का। Very good, central central central, तो बहुत बढ़िया, सेंट्रल हाईलैंड का पार्ट था, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, the cyclones are caused due to. दोस्तों चक्रवात डैश के कारण होते हैं। क्या वो लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से होते हैं, हाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से होते हैं, लो एटमॉस्फेरिक फोर्स की वजह से होते हैं, या फिर हाई एटमॉस्फेरिक फोर्स की वजह से होते हैं? जल्दी से बताइए।
यहां पे कह रहे सर होना चाहिए ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, कुछ लोग कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए। दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा A option, low atmospheric pressure की वजह से होता है। किसकी वजह से दोस्तों? Low atmospheric pressure. अब ऑब्वियस ही बात है दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पे लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है, यहाँ पे हाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया एनर्जी जो है वो हमेशा हाई टू लो ट्रांसफर करती है। तो यहां से फटाफट से एयर भाग कर आएगी इस तरफ। अब जैसे ही आएगी एयर दोस्तों तो चारों तरफ से आती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, एक भवंडर टाइप का बनता है। क्या बनता है दोस्तों? भवंडर टाइप का, इस तरीके से बनता है, ठीक है, साइक्लोन में। और जो बीच वाला पार्ट होता है दोस्तों हम उसको क्या कहते हैं? आई कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? आई, ई वाई ई। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों ये रहा, which of the following continents is also known by the name of the dark continent? निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को the dark continent के नाम से भी जाना जाता है? ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, यूरोप और एशिया। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए अफ्रीका, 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 अफ्रीका। तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा दोस्तों अफ्रीका। क्या होगा? अफ्रीका यहां पे करेक्ट आंसर होगा, डार्क कॉन्टिनेंट। और अफ्रीका दोस्तों ऐसा कॉन्टिनेंट है जहां से Tropic of Cancer, Tropic of sorry Capricorn और ट्रॉपिक ऑफ सॉरी इक्वेटर, क्या दोस्तों इक्वेटर, कैंसर, कर्क रेखा, मकर रेखा और जो यहाँ पे दोस्तों आपकी इक्वेटर है वो तीनों की तीनों यहाँ से पास होती है, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़े, अगला सवाल आपके लिए, which is the smallest continent? दोस्तों सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? North America, Europe, Antarctica, Australia. जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर कह रहे सर डी होना चाहिए, खिलाड़ी कह रहे सर ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, बहुत बढ़िया दोस्तों। कुछ लोग ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया जितने लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों अगर आपसे पूछ लेगा स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सी है, फटाफट बताइए स्मॉलेस्ट कंट्री, सभी लोग बताएंगे दोस्तों स्मॉलेस्ट कंट्री कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रेलिया तो दोस्तों स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है, कंट्री जो है दोस्तों वो है वेटिकन सिटी। क्या दोस्तों? वेटिकन सिटी है, ठीक है, ये याद रखिएगा, वेटिकन सिटी है। चलिए अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा, how many layer sun have? दोस्तों सूर्य की कितनी परतें होती हैं? पांच, छह, सात, आठ। दोस्तों मैंने आपको बताया था कोरोना, फोटोस्फीयर, ये सब थर्मोस्फीयर, इसके दोस्तों क्या होते हैं? लेयर्स होते हैं। कितने लेयर होते हैं बताइए सन में? छह लेयर, पांच लेयर, सात लेयर। तो दोस्तों यहाँ पे राजेश, डेक्स्टर, तो भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सात लेयर। बहुत बढ़िया राजेश और डेक्स्टर, वेरी गुड, सात लेयर दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलें आगे, वेरी गुड ऐश्वर्या। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which one of the following union territories of India is the smallest in geographical area? दोस्तों यहां पर भारत के निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र में सबसे छोटा है? चंडीगढ़, पुडुचेरी, दादर नागर या फिर लक्षद्वीप। जल्दी से बताइए, इसमें भी गलती नहीं होनी चाहिए दोस्तों, थ्योरी में हमने बहुत अच्छे से किया है इसको, ठीक है।
पुडुचेरी कह रहे हैं, नहीं नहीं नहीं, मतलब आपने थ्योरी की क्लास नहीं, जिन्होंने पुडुचेरी कहा है उनका दोस्तों गलत हो जाएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा लक्षद्वीप। क्या होगा? अच्छा यहाँ पे टिक लगे नहीं, चलिए कोई नहीं, लक्षद्वीप यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें इसकी दोस्तों कितना है, थर्टी टू किलोमीटर स्क्वायर है, राइट। चले आगे, चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा। As per the दो हज़ार ग्यारह census which of the following is the least populated state in India. दोस्तों दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में निम्न में से सबसे कम आबादी वाला राज्य कौन सा है? मिजोरम, सिक्किम, त्रिपुरा और उत्तराखंड। मिजोरम कह रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग सिक्किम कह रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जितने लोग सिक्किम कह रहे हैं उनका यहाँ पर भाई कलर, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सिक्किम होगा। क्या होगा दोस्तों? सिक्किम। सबसे कम पॉपुलेशन बोला है ना, तो लीस्ट पॉपुलेशन दोस्तों आपको सिक्किम में मिलेगी, ये याद रहे। करेक्ट आंसर होगा सिक्किम। आगे बढ़े, चलिए अगला सवाल दोस्तों, लेकिन उससे पहले दोस्तों यहां पर सभी लोग जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से क्या करेंगे, लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा, which river of India is called Vriddha Ganga. दोस्तों भारत की किस नदी को दोस्तों वृद्ध गंगा कहा जाता है? कृष्णा, गोदावरी, कावेरी और नर्मदा। जल्दी से बताइए। यहाँ पे गोदावरी गोदावरी कह रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा दोस्तों गोदावरी। गोदावरी कहां से निकली थी दोस्तों? त्रिंबकेश्वर से। कहां से दोस्तों? त्रिंबकेश्वर से निकलती है। दोस्तों गोदावरी नदी के किनारे एक फेमस सिटी है जिसका नाम है नासिक। क्या दोस्तों? नासिक है। ठीक है, अगर हम बात करें गोदावरी पे एक फेमस दोस्तों क्या है, जलप्रपात है, सॉरी जलप्रपात कह रहा हूँ, बांध है, पोलावरम बांध। क्या दोस्तों? पोलावरम बांध है। ठीक है, इसकी लेंथ कितनी दोस्तों? चौदह सौ छियानवे किलोमीटर है, कई जगह चौदह सौ छप्पन भी मिलती है लिखी हुई, तो याद रखिएगा। इसको दोस्तों दक्षिण भारत की गंगा भी कहते हैं। क्यों कहते हैं दोस्तों? क्योंकि ये सबसे लंबी नदी है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर प्योरिटी के फॉर्म में दोस्तों अगर पूछा जाए कि सबसे दोस्तों आ, किसको कहा जाता है दक्षिण भारत की गंगा, तो सभी लोग बताइए, सभी लोग फटाफट से बताएंगे। प्योरिटी के फॉर्म में कह रहे हैं, लेंथ के फॉर्म में नहीं। यस कावेरी, बहुत बढ़िया। अगर आपको दोस्तों यहाँ पे शुद्धता या प्योरिटी के फॉर्म में अगर बात की जाए तो दोस्तों फिर उसको कहेंगे कावेरी नदी। किसको दोस्तों? कावेरी नदी को कहा जाता है। आगे बढ़े अगले सवाल पे। अच्छा दोस्तों अभी हाल ही में, हाल ही में क्या, कल ही यहाँ पर दोस्तों स्वच्छता सर्वेक्षण का रिजल्ट आया। ठीक है, इस बार फर्स्ट पोजीशन किसको मिली है आप लोग फटाफट से बताएंगे, जल्दी जल्दी से फटाफट बताइए। वेरी गुड हेमा, बहुत बढ़िया। मंजीत देव बोले याद करने की सर ज्यादा जरूरत है नहीं, ये कंटिन्यू आता चला जा रहा है। इंदौर फिर से दोस्तों कौन निकल कर आया? इंदौर सिटी जो है वो सबसे निकल कर आई, सबसे स्वच्छ सिटी कहां पर है? एम पी में है। ठीक है, इसको दोस्तों I T park भी कहा जाता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क कहा जाता है। कहां पे? मध्य प्रदेश में। बड़े अगले क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following is not a kharif crop. निम्नलिखित में से कौन सी दोस्तों खरीफ की फसल नहीं है? मस्टर्ड, ज्वार, पैडी और सोयाबीन। जल्दी से बताइए, यहां पे फटाफट से सभी लोग बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा।
पैडी कह रहे हैं, ओके, कुछ लोग कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये रबी क्रॉप का एग्जाम्पल है। किसका दोस्तों? रबी क्रॉप का है, ठीक है। यहाँ पे बाकी जो है ये खरीफ क्रॉप के एग्जाम्पल है। अब देखिए दोस्तों खरीफ कब लगाई जाती है दोस्तों? इसको लगाया जाता है दोस्तों जून जुलाई में। कब दोस्तों? जून जुलाई में। कटिंग कब करते हैं दोस्तों? इसको कटिंग हो जाती है, हार्वेस्टिंग जो होती है वो अक्टूबर में हो जाती है। अगर हम बात करें रबी क्रॉप की, रबी क्रॉप को दोस्तों कब लगाया जाता है? ये नवंबर में लगा लिया जाता है और अप्रैल में कट कर दिया जाता है। एक होती है दोस्तों जायद क्रॉप। क्या होती है दोस्तों? जायद क्रॉप होती है। और जायद क्रॉप को कब लगाया जाता है दोस्तों? इसको लगाते हैं दोस्तों मार्च में लगाया जाता है इस फसल को, और दोस्तों मई में कट कर लिया जाता है। मैंने दोस्तों आपको एक स्टोरी बताई थी, याद है स्टोरी एग्रीकल्चर वाली? राजा, एक घमंडी राजा की, घमंडी राजा था और किसानों को परेशान करता था। तो वहां पे दोस्तों क्या होता था, जमींदार जो उसका था वो उससे भी ज्यादा घमंडी था, वो किसान को परेशान करने के लिए करता था। तो किसान के बच्चे ने बोला कि इस बार हम बताएंगे इनको, ठीक है, कुछ सबक सिखा के रहेंगे, ठीक है। तो उस समय क्या हुआ, तो वहां पे जो जमींदार था उसने कहा कि एक काम करो, ऊपर वाली फसल तुम रख लो, नीचे वाली मैं रखूंगा। तो उसने गेहूं बो दिया, गेहूं क्या बो दिया? वीट, वीट बो दिया। तो वीट दोस्तों ऊपर वाली फसल जो है काट के कौन ले लिया भैया? किसान ले लिया, और नीचे वाली कौन ले लिया? जमींदार। अब जमींदार बोला यार ये तो दिमाग लगा रहा है। उसने फिर बोला कि भैया अब मैं नीचे वाली फसल लूंगा, तुम ऊपर वाली फसल ले लेना। उसने बोला ठीक है। उस साल उसने क्या किया, आलू लगा दिए, पोटैटो जमीन के नीचे, ऊपर वाली सिर्फ पत्ती पत्ती कौन लेके जाएगा? वो लेके गया कौन? वो लेके गया जमींदार, और नीचे वाले आलू लेके गया ये। फिर जमींदार दिमाग लगाया, बोला कि इस बार ऊपर की फसल और नीचे की फसल मैं लूंगा, तुम्हें बीच की लेनी है। तो किसान के बेटे ने फिर से दिमाग लगाया और इस बार फसल लगाई किसकी भैया? गन्ने की खेती कर ली। किसकी दोस्तों? शुगर केन की। शुगर केन में जड़ नीचे, ऊपर पत्ती, बीच में दोस्तों गन्ना ले गया कौन? किसान गन्ना ले गया, किसान का बेटा, और जमींदार के पास रह गई सिर्फ जड़ और पत्ती। तो इसलिए कहते हैं दोस्तों ज्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे ज्यादा घमंडी नहीं बनना चाहिए, जितना आता है उतना सामने वाले के साथ शेयर करें, ठीक है। पढ़ाई कर रहे हैं, किसी से जेलस फील मत करें, घृणा मत रखें। पड़ोसी वड़ोसी बोलते रहते हैं, रिश्तेदार बोलते रहते हैं, पढ़ाई में ध्यान लगाना है और सिलेक्शन लेना है, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। अच्छा अच्छा, यहाँ पे कह रहे सर ये तो रात में मम्मा सोने के समय सुनाते थे। ओके अच्छी बात है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे हो गया मस्टर्ड करेक्ट आंसर। अगला सवाल दोस्तों, extrusive rock are type of. दोस्तों यहाँ पे बहिर्जात चट्टाने एक प्रकार की डैश होती हैं, सेडिमेंट्री रॉक होती है, फॉसिल रॉक होती है, मेटामॉर्फिक या फिर इग्नियस। जल्दी से बताइए कौन सी होती है दोस्तों, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। यहाँ पे डी ऑप्शन डी ऑप्शन कह रहे हैं, तो दोस्तों जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि देखिए दोस्तों एक तो एक्सट्रूसिव और दोस्तों एक इसका दूसरा क्या होता है इंट्रूसिव। जो दोस्तों जमीन के अंदर दोस्तों ठंडी होके बन जाए वो इंट्रूसिव, जो बाहर की तरफ हो जाए वो एक्सट्रूसिव, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, which of the following word is called brown coal. निम्नलिखित में से किस शब्द को भूरा कोयला भी कहा जाता है? बिटुमिनस, कोक, एंथ्रासाइट और लिग्नाइट। जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे।
डी ऑप्शन कह रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर डी ऑप्शन, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों हमने बात की थी कोयला जो है वो भारत में सबसे ज्यादा आपको झारखंड में मिलेगा, ठीक है, कहाँ पे दोस्तों? झारखंड में, ठीक है। वो दोस्तों मैंने आपको बताया था एम पी में भी मिलेगा, एम पी में कहाँ पे? सिंगरौली में, कहाँ पे दोस्तों? सिंगरौली में। छत्तीसगढ़ में भी मिलेगा, सी जी में, कहाँ पे? कोरबा में। और दोस्तों पश्चिम बंगाल में भी मिलेगा, कहाँ पे दोस्तों? रानीगंज में, ठीक है, रानीगंज में। कोयले को दोस्तों क्या कहा जाता है? ब्लैक डायमंड कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? ब्लैक डायमंड कहा जाता है। सबसे ज्यादा भारत में दोस्तों कौन सा दोस्तों मिलेगा आपको? बिटुमिनस मिलेगा सबसे ज्यादा, ठीक है। अगर हम बात करें दोस्तों सबसे अच्छा कौन सा होता है दोस्तों, तो सबसे बेस्ट जो होता है वो एंथ्रासाइट होता है। और सबसे खराब वर्स्ट जो होता है दोस्तों वो कौन सा होता है? वो होता है दोस्तों पीट, ठीक है। चले आगे, बहुत बढ़िया, सभी का आंसर आ गया। चांदनी, ऐश्वर्या, प्रीति, प्रताप, बहुत बढ़िया। मंजीत, बहुत बढ़िया। अगला सवाल दोस्तों, अविनाश वेरी गुड। अगला सवाल आपके लिए, the eastern most point in India is, Bharat में सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट, इंदिरा कोल, कन्याकुमारी और किबिथू। जल्दी से बताइए दोस्तों, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। इंदिरा, इंदिरा, अरे इंदिरा तो दो है दोस्तों, इंदिरा पॉइंट या इंदिरा कोल, क्या कह रहे हैं आप? D option. चलिए तो दोस्तों यहाँ पे डी ऑप्शन होगा, क्योंकि दोस्तों हमने पढ़ा था किबिथू जो, और मैंने आपको एक होमवर्क भी दिया है वेस्टर्न पॉइंट, अभी तक आप लोगों ने उसका आंसर दोस्तों कमेंट में करना है क्लास के बाद, ठीक है, वेस्टर्न पॉइंट वाला, ठीक है। हमने दोस्तों नॉर्थ का पॉइंट पढ़ लिया था इंदिरा कोल, पश्चिम सॉरी दोस्तों दक्षिण भारत का पढ़ लिया था इंदिरा पॉइंट, पूरब का पढ़ लिया था दोस्तों किबिथू, और आपको बताना है दोस्तों कौन सा कौन सा वेस्टर्न पार्ट। चलें आगे, चलिए अगला सवाल आपके लिए रहा दोस्तों, India shares its land boundaries with dash country, Bharat dash देशों के साथ अपनी भूमि सीमा साझा करता है। सात, आठ, छह और नौ, जल्दी से बताइए। मंजीत कह रहे सर सात, खिलाड़ी कह रहे सर नौ, नेहा कह रहे सर नौ, यहाँ पे अशफाक कह रहे सर छह, रणवीर कह रहे सर आठ। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सात। आठ कौन कौन सी है दोस्तों? एक चलिए काउंट कर लेते हैं, एक बार काउंट करने की कोशिश करते हैं। अफगानिस्तान से चलते हैं, अफगानिस्तान के साथ शेयर करती है एक सौ छह किलोमीटर, ठीक है। फिर पाकिस्तान के साथ शेयर करती है, चाइना के साथ शेयर करती है, भूटान के साथ शेयर करती है, ठीक है, म्यांमार के साथ शेयर करती है, बांग्लादेश के साथ शेयर करती है, नेपाल के साथ शेयर करती है। एक दो तीन चार पांच छह सात नौ कैसे हो गए दोस्तों? नौ कैसे हो गए? हाँ बहुत बढ़िया, सात जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और सबसे ज्यादा सीमा साझा करता है बांग्लादेश के साथ चार हजार छियानवे किलोमीटर, और सबसे कम करता है अफगानिस्तान के साथ एक सौ छह किलोमीटर। चलें अगले सवाल पे। चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, the Ganges is approximately dash kilometre long. Ganga लगभग दोस्तों डैश किलोमीटर लंबी नदी है। पांच हजार, पच्चीस सौ, हजार और दो हजार। फटाफट बताइए कितनी लंबी नदी है भाई?
यस, पच्चीस सौ पच्चीस सौ, वैसे तो पच्चीस पच्चीस करेक्ट आंसर है, लेकिन यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली बोला है तो भाई पच्चीस पच्चीस के आसपास कौन है, यहाँ पे पच्चीस सौ है, ठीक है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे पच्चीस सौ होगा। अगला सवाल, dash is the most abundant element in the earth crust. पृथ्वी की भूपर्पटी में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व है? कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, सिलिकॉन और ऑक्सीजन। फटाफट बताएंगे फटाफट से दोस्तों, जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया है शेयर करेंगे और लाइक करेंगे जल्दी जल्दी से। और दोस्तों पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगी? आपको टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे अगर आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, at the rate Gaurav sir testbook search करना है, क्या करना है, at the rate Gaurav sir testbook, वहां पे दोस्तों आपको एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लेंगे, वहां पे मिल जाएगी। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन सबसे ज्यादा होता है, सेकंड नंबर पे सिलिकॉन होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। फिर थर्ड नंबर पे कौन होता है? एल्यूमिनियम होता है क्या दोस्तों, एल्यूमिनियम, फिर उसके बाद आयरन, ठीक है, मैंने आपको बताया था सबसे ऊपर ऑक्सीजन, फिर सिलिकॉन, फिर एल्यूमिनियम और फिर आयरन, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों, which of the following river does not flow into the Arabian Sea. दोस्तों निम्नलिखित में से नदी कौन सी जो है अरब सागर में नहीं गिरती है? नर्मदा, साबरमती, तुंगभद्रा और मांडोवी। जल्दी से बताइए। हाँ, सियाल, सीमा और निफे, बिल्कुल सही बता रहे हैं यहाँ पे सिजुका। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा तुंगभद्रा, ठीक है, ये याद रखेगा क्योंकि ये कहाँ पे जाके गिरती है, ये गिरती है दोस्तों किसमें, बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। तुंगभद्रा दोस्तों सबसे बड़ी सहायक नदी किसकी है, कृष्णा नदी की है क्या? जल्दी से बताइए, यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो आप बताएंगे। चलिए अगला सवाल, यस यस आ गया है, तो अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा। और दोस्तों यहाँ पे आपके लिए क्या रहेगा, ये रहेगा होमवर्क। क्या रहेगा दोस्तों, होमवर्क रहेगा। सभी को क्या करना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करना है। क्या दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप इसको आंसर करोगे, ठीक है। चले आगे। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने दोस्तों ज्योग्राफी का एक पार्ट उठाया था दोस्तों, physical geography में एक part physiographical division of India, और दोस्तों उसको हमने थ्योरी के बेस पे और दोस्तों हमने यहाँ पर एम सी क्यू फॉर्म में भी किया है। इसी तरीके से दोस्तों और भी क्लासेस होंगी, लेकिन दोस्तों हम डेमोक्रेसी कंट्री में, डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, तो आपके पास पावर है, आपको कमेंट करके बताना है कि भाई कौन सी क्लास आपको दोस्तों यहाँ पे चाहिए है, इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों यहाँ पर अगर आपको लगता है कि मेजोरिटी ऑफ पीपल जो रहेंगे उसके हिसाब से दोस्तों क्लासेस की जाएंगी, तो आपके पास पावर है। अच्छा दोस्तों इस क्लास की पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, कहाँ पे मिलेगी, जस्ट अ मिनट, ठीक है, तो वो क्लास की पीडीएफ दोस्तों आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे आपको कैसे मिलेगी, आपको सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook, या फिर आप इसको स्कैन कर सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर testbook, ठीक है। और दोस्तों मैं आपके लिए यहां पर क्या करता हूं, लिंक भी शेयर कर देता हूं, ठीक है, जिससे आप वहां से भी जुड़ पाओगे। तो दोस्तों ये रही आप लोगों के लिए लिंक, ठीक है, लिंक रही, इससे भी आप वहां पे दोस्तों जुड़ सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा। और दोस्तों जितने लोग तैयारी कर रहे हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया, यहाँ पर अभी दोस्तों आपके लिए चल रहा है सेल, ठीक है, testbook सुपर कोचिंग पे, जहां पर आप दोस्तों तैयारी कर सकते हैं क्लासेस के साथ साथ मॉक टेस्ट, और दोस्तों वहां पे पी डी एफ भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, जिससे आपकी पूरी तैयारी हो सकेगी, गाइडलाइन मिलेगा। उसको कैसे अवेल करना है बहुत से लोग पूछ रहे थे, तो अवेल करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, आपको चले जाना है दोस्तों ब्राउजर पे। ब्राउजर पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या टाइप करना है, testbook. testbook आप जैसे ही सर्च करोगे दोस्तों आपको पहला दोस्तों जो लिंक है उसी को क्लिक कर देंगे, ठीक है। आप दोस्तों यहां पर आ जाओगे, सुपर कोचिंग आपको यहां पे दिख रहा है, उसमें दोस्तों एरो को क्लिक करना है। किसको दोस्तों, एरो को जैसे अपन क्लिक करेंगे यहां पर एस एस सी, अगर आप एस एस सी की तैयारी कर रहे हैं तो एस एस सी, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो रेलवे, यू पी एस सी कर रहे हैं तो यू पी एस सी पे, है ना। तो एस एस सी पे अपन क्लिक करेंगे और ज्वाइन एस एस सी super coaching है दोस्तों, इसको हम जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे ट्वेंटी फोर मंथ्स का, ट्वेल्व मंथ्स का, सिक्स मंथ का सभी देख रहा है दोस्तों। यहाँ पे अप्लाई करना है कूपन कोड। कूपन कोड क्या है दोस्तों, G A U R A V M, Gaurav M. जैसे ही अप्लाई करोगे दोस्तों आप देख पाओगे यहाँ पे सारे में डिस्काउंट हो गया, ठीक है। जो चार हजार तीन सौ निन्यानवे था वो अट्ठाईस हजार, सॉरी अट्ठाईस हजार बोल रहा हूँ, अट्ठाईस सौ उनसठ में हो गया दोस्तों। जो यहाँ पे सभी सारे क्या हो गए दोस्तों, डिस्काउंटेड रेट पर आ गए हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे डिस्काउंट रेट लगा सकते हैं, सिर्फ कूपन कोड यूज करना है गौरव एम। क्या करना है दोस्तों, गौरव एम यहाँ पर आपको अप्लाई करना है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो क्या करना है, सभी को कमेंट करना है, ठीक है। और दोस्तों होमवर्क जरूर कर लेना और ये जरूर बताना कि आपको कौन सी क्लास की जरूरत है, ठीक है। मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तब तक के लिए आपको क्या करना है, अपना ख्याल रखना है, अपनों का ख्याल रखना है, पढ़ाई करते रहना है। आपका दोस्त गौरव फिर से मिलेगा। दीजिए विदा। जय हिंद, जय भारत।